गुड मॉर्निंग फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल edushala में। इस वीडियो में हम लोग घटना चक्र जीका से इकॉनमी कंप्लीट करेंगे। तो पूरी इकॉनमी इस वीडियो में कंप्लीट की गई है, ठीक है। इससे पहले आपको बता दें कि जीका से आपके सारे सब्जेक्ट कंप्लीट किया जा चुका है। भारतीय संविधान, भारतीय इतिहास, विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल और अन्य जितने भी सामान्य विज्ञान, ये सारे सब्जेक्ट आपके कंप्लीट किए जा चुके हैं। अब इकोनॉमी के साथ आपका पूरा जीका कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग इकोनॉमी देखते हैं।
इस वीडियो में हम देख रहे हैं अर्थशास्त्र और gk की जो घटना चक्र की प्रकाशन की बुक है उसमें ये जो अर्थशास्त्र के सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण तथ्य हैं पिछले कई सालों में पूछे गए हैं, उनका संकलन है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं हम अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र वस्तुओं एवं सेवाओं के उत्पादन, उपभोग तथा वितरण जैसी गतिविधियों का अध्ययन करने वाला विषय है। सीमित संसाधनों से अधिकतम कल्याण प्राप्ति की युक्ति का अध्ययन इस विषय की प्रमुख विषय वस्तु है। प्राचीन भारत में चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक की रचना की, परंतु इस पुस्तक का विषय वस्तु राजनीतिक है। अरस्तु ने अपने ग्रंथ इकोनॉमिक्स, मूल रूप से लैटिन शब्द ओइकोनोमिया या इकोनॉमिक्स में अर्थशास्त्र को गृह प्रबंधन, होम मैनेजमेंट से जोड़कर परिभाषित किया गया। एडम स्मिथ को अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। एडम स्मिथ की आर्थिक विचारों को क्रमबद्ध रूप में प्रस्तुत करने वाले प्रथम व्यक्ति थे। एडम स्मिथ ने अपनी पुस्तक an inquiry in into the nature and cause of the wealth of nation 1776 में अर्थशास्त्र को परिभाषित करते हुए धन का विज्ञान कहा है। एडम स्मिथ के अनुसार राष्ट्रों के धन के स्वरूप और कारणों की जांच करना ही अर्थशास्त्र है। अर्थशास्त्र की परिभाषाएं यहाँ तीन प्रकार से तीन हैं। धन संबंधी परिभाषाएं, दुर्लभता या सीमित साधन संबंधी परिभाषाएं, आवश्यकता विहीनता संबंधी परिभाषाएं। धन संबंधी परिभाषा एडम स्मिथ और जे एस मिल द्वारा दी गई है, जबकि दुर्लभता सीमित साधन संबंधी एल रॉबिन्स द्वारा और आवश्यकता विहीन संबंधी परिभाषाएं जे के मेहता के द्वारा दी गई है। कल्याण संबंधी परिभाषाएं मार्शल और कैनन और पीगू द्वारा दी गई। आधुनिक या के विकास केंद्रित परिभाषा सैमुअल्सन, बेनहम और फर्गूसन द्वारा दी गई है। अर्थशास्त्र की प्र-, प्र-, प्रमुख पुस्तकें और उनके लेखक, तो यहाँ देखते हैं। दास कैपिटल कार्ल मार्क्स द्वारा लिखा गया है। Wealth of nation Adam Smith द्वारा लिखा गया है। Foundation of economics analytics Paul Samuelson द्वारा लिखा गया है। General theory of employment interest and money J J M Keynes द्वारा लिखी गई है। Nature and significance of economic science L Robbins के द्वारा लिखी गई। How to pay for the war J M Keynes द्वारा लिखी गई है। Principle of economy economics Alfred Marshall द्वारा लिखा गया है।
बाजार, बाजार क्या है? अर्थशास्त्र बाजार के चार रूप बताता है: पूर्ण प्रतियोगिता वाले, एकाधिकार वाले, एकाधिकार प्रतियोगिता वाले और अल्पाधिकार व द्वयाधिकार वाले बाजार। पहले देखते हैं परफेक्ट कंपटीशन वाले जो मार्केट हैं, यानी कि पूर्ण प्रतियोगिता वाले। पूर्ण प्रतियोगिता बाजार की वह स्थिति है जहां क्रेता या विक्रेता की बहुत बड़ी संख्या होती है तथा क्रेता या विक्रेता कुल उत्पादन का बहुत छोटा भाग क्रय या विक्रय करता है। इसमें उत्पादित वस्तुएं पूर्ण सहजातीय होती हैं। बाजार में एक, एक समान वस्तु का एक ही मूल्य प्रचलित रहता है, जबकि एकाधिकार बाजार में क्या है? मोनोपोली में एकाधिकार बाजार की वह स्थिति है जिसमें वस्तु का केवल एक विक्रेता और अनेक क्रेता होते हैं। बाजार में वस्तु की कोई भी स्थापन्न वस्तु नहीं होती। इस बाजार में पूर्ण परिवर्तन के करके कीमत को प्रभावित किया जा सकता है। एकाधिकार प्रतियोगिता, एकाधिकार प्रतियोगिता बाजार की वह स्थिति है जिसमें एकाधिकार एवं पूर्ण प्रतियोगिता दोनों के गुण विद्यमान होते हैं। बाजार के इस रूप में उत्पादित वस्तुओं के विक्रेता को अनेक हो, अनेक होते हैं, परंतु, आ, परंतु प्रत्येक विक्रेता के उत्पाद में कुछ विशेषता होती है जो उसे एकाधिकार विक्रेता बनाते हैं। इस बाजार में कुछ सीमा तक, कुछ सीमा तक कीमत पर प्रभाव डाला जा सकता है, लेकिन इस बात पर निर्भर करता है कि उपभोक्ता उस वस्तु को किस सीमा तक विशिष्ट मानते हैं तथा उस वस्तु की स्थापन्य वस्तुओं से किस सीमा तक प्रतिस्पर्धा है। महत्वपूर्ण आर्थिक शब्दावलियां कुछ हैं, देखते हैं। कीमत, प्राइस क्या होती है? बाजार में किसी वस्तु की कीमत का निर्धारण मांग और पूर्ति की शक्तियों की पारस्परिक क्रिया द्वारा होता है। मार्केट, बाजार, बाजार से आशय उस समस्त क्षेत्र से है जिसमें वस्तु की खरीद एवं बिक्री हेतु क्रेता विक्रेता एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं। इस दृष्टि से वस्तु का स्थानीय, क्षेत्रीय, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय बाजार होता है। वस्तु से आशय ऐसी वस्तु से है जिसका उत्पादन विक्रय हेतु किया जाता है। उपभोक्ता द्वारा स्वयं के उपभोग के हेतु लगाई गई सब्जी वस्तु नहीं है, परंतु किसान द्वारा बाजार में बेची गई सब्जी वस्तु की श्रेणी में आती है। मांग, डिमांड क्या है? मांग किसी वस्तु की वह मात्रा है जिसे खरीदार एक विशेष समय में एक विशेष कीमत पर क्रय करने के लिए तैयार हो। पूर्ति, पूर्ति किसी वस्तु की वह मात्रा है जिससे विक्रेता एक विशेष समय में एक विशेष कीमत पर विक्रय करने के लिए तैयार हो। मांग का नियम, किसी वस्तु की कीमत तथा उसकी मांग की गई मात्रा के मध्य विपरीत संबंध होता है। यदि अन्य बातें समान रहें तो जब कीमत में वृद्धि होगी तो मांग में कमी होगी, यदि कीमत में कमी होगी तो मांग में वृद्धि होगी। गिफिन वस्तुएं, गिफिन वस्तुओं की वस्तुओं की कीमत और उसकी मांगी गई मात्रा से सीधा संबंध होता है, अर्थात मूल्य बढ़ने के साथ गिफिन, गिफिन वस्तुओं की मांग बढ़ती है और मूल्य घटने पर गिफिन वस्तुओं की मांग भी घटती है। गिफिन वस्तुएं निम्न कोटि की वस्तुएं होती हैं। गिफिन वस्तुओं का मांग नियम, मांग का नियम लागू नहीं होता इन पर, जैसे मांग का नियम अभी आपने पीछे सुना।
मांग की लो, कीमत लोचता, लोच। कीमत में परिवर्तन परिणाम स्वरूप वस्तु की मांग, मांगी गई मात्रा में परिवर्तन मांग की कीमत लोच कहलाती है। कीमत में परिवर्तन के परिणाम स्वरूप वस्तु की मांग, वस्तु की मांगी गई मात्रा में परिवर्तन की कीमत कीमत लोच कहलाती है। आरामदायक वस्तुओं की मांग लोचदार है और विलासिता वाली वस्तुओं की मांग अत्यधिक लोचदार होती है, जबकि आवश्यक वस्तुओं की मांग बेलोचदार होती है, यानी कि लोच, लोचता उसमें नहीं होती, फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होती। किसी वस्तु के वैकल्पिक प्रयोग की स्थिति में मांग लोचदार होती है। पूर्ति का सिद्धांत, वस्तु की कीमत वस्तु उस वस्तु की पूर्ति मात्रा के मध्यम समानुपाती होता है, अर्थात यदि वस्तु की कीमत बढ़ जाए तो वस्तु की पूर्ति बढ़ जाती है, जब इसकी जबकि इसके विपरीत वस्तु की कीमत घटने पर वस्तु की पूर्ति भी कम हो जाती है। संतुलन कीमत, किसी वस्तु की संतुलन कीमत वह कीमत है जिस पर मांग और पूर्ति आपस में बराबर होती है, यानी इस कीमत पर उतनी ही मात्रा की मांग होती है जितनी पूर्ति की जाती है। अल्पाधिकार, अल्पाधिकार एकाधिकार और एकाधिकार प्रतियोगिता के मध्य की स्थिति है। बाजार की इस स्थिति में कुछ गिने चुने विक्रेता ही होते हैं तथा वे आपस में प्रतिस्पर्धा भी करते हैं। यदि विक्रेताओं की संख्या केवल दो हो तो इसे द्वयाधिकार कहा जाता है। भारतीय अर्थव्यवस्था, अर्थव्यवस्था उत्पादन, उपभोग, वितरण, आवंटन आदि गतिविधियों का एक समुच्चय है। आर्थिक विकास की दृष्टि अर्थव्यवस्था को तीन भागों में बांटा जा सकता है: विकासशील अर्थव्यवस्था, अल्प विकसित अर्थव्यवस्था तथा विकास सॉरी पहला विकसित अर्थव्यवस्था, दूसरा अल्प विकसित और तीसरा विकासशील। विकसित अर्थव्यवस्था क्या है? वे देश जिनमें प्रति व्यक्ति आय अधिक होती है, देश के सकल घरेलू उत्पाद का स्तर, तकनीकी तथा लोगों का जीवन स्तर उच्च होने के साथ साथ संरचनात्मक विकास बहुत अच्छा होता है, लेकिन जनसंख्या और बेरोजगारी का स्तर कम होता है। कुछ विशेषताएं हैं इनमें: सामाजिक एवं आर्थिक दृष्टि से उन्नत, उत्पादन उपभोग का उच्च स्तर, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय का उच्च स्तर, बचत और विनियोग का उच्च स्तर, पूंजी निर्माण की उच्च दर, निम्न जनसंख्या वृद्धि दर, ये सभी विशेषताएं हैं। और अभी जैसे America, Japan, Britain, Germany, France आदि ये विकसित अर्थव्यवस्था वाले देश हैं। अल्प विकसित क्या है? अल्प विकसित अर्थ वे देश हैं जिनमें निवास करने वाली जनता का जीवन स्तर, उत्पादन स्तर तथा प्रति व्यक्ति आय बहुत कम होती है, जबकि जनसंख्या का स्तर उच्च होता है। अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषताएं: सामाजिक आर्थिक दृष्टि पिछड़ापन, उत्पादन एवं भोग का निम्न स्तर, राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय का निम्न स्तर, पूंजी निर्माण की निम्न दर, उच्च जनसंख्या वृद्धि दर, कृषि पर निर्भरता, अशिक्षा, बेरोजगारी आदि। जैसे युगांडा, बुरुंडी, नामीबिया, मतलब ज़्यादातर अफ्रीकन देश। विकासशील अर्थव्यवस्थाएं, कुछ अर्थव्यवस्थाएं ऐसी भी होती हैं जहां अल्प विकसित अर्थव्यवस्था की विशेषताएं तो पाई जाती हैं, लेकिन इनमें विकसित होने की अपार संभावनाएं भी मौजूद रहती हैं। ऐसी अर्थव्यवस्थाओं को विकासशील अर्थव्यवस्था कहते हैं। जैसे अपना देश, चीन, ब्राजील आदि। विश्व बैंक अर्थव्यवस्थाओं का वर्गीकरण प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय के आधार पर करता है। कौन करता है? विश्व बैंक। उत्पादन पर नियंत्रण के आधार पर अर्थव्यवस्थाओं को तीन श्रेणियों में बांटा गया है। वो कौन कौन सी तीन श्रेणियां हैं? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था क्या है? पूंजीवादी अर्थव्यवस्था वह अर्थव्यवस्था है जिसके अंतर्गत लाभ का, जिसका पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंतर्गत लाभ का उद्देश्य प्रधान होता है तथा उत्पादन निजी स्वामित्व के अधीन होता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था उत्पादित वस्तु, उत्पादन की मात्रा, वस्तु के मूल्य का निर्धारण बाजार करता है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को बाजार अर्थव्यवस्था या अनियोजित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में सरकार की कोई आर्थिक भूमिका नहीं होती, जैसे America, USA, Switzerland, Hong Kong, Singapore आदि। जबकि समाजवादी अर्थव्यवस्था क्या है? समाजवादी अर्थव्यवस्था में मांग, पूर्ति, कीमत, उत्पादन आदि पर सरकार का नियंत्रण होता है। समाजवादी अर्थव्यवस्था को नियोजित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन के साधनों का स्वामित्व समूह सामूहिक होता है। ठीक है, बड़े उद्योग राजकीय स्वामित्व में, कृषि, व्यापार, छोटे उद्योग सहकारी स्वामित्व में होते हैं। समाजवादी अर्थव्यवस्था की अवधारणा रूस के तात्कालिक सोवियत संघ में 1917 की बोल्शेविक क्रांति के बाद नजर आई। समाजवादी अर्थव्यवस्था की अवधारणा का प्रतिपादन जर्मनी दार्शनिक, जर्मन दार्शनिक कार्ल मार्क्स द्वारा की गई थी। मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है? मिश्रित अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक एवं निजी क्षेत्र का स्वामित्व साथ साथ विद्यमान होता है। मिश्रित अर्थव्यवस्था में पूंजी, पूंजीवादी राज्य और अर्थव्यवस्था का सम्मिलित रूप है। मिश्रित अर्थव्यवस्था का सुझाव अर्थशास्त्री जॉन मेनार्ड कीन्स ने दी थी। भारतीय अर्थव्यवस्था मिश्रित अर्थव्यवस्था का ही उदाहरण है। अर्थव्यवस्था के क्षेत्र, आर्थिक गतिविधियों के आधार पर अर्थव्यवस्था तीन क्षेत्रों में बांटा जाता है, प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक। प्राथमिक क्षेत्र क्या होते हैं? प्राथमिक क्षेत्र में उन उत्पादक इकाइयों को शामिल किया जाता है जो प्राकृतिक संसाधनों के दोहन से प्राप्त होती हैं, जैसे कृषि, पशुपालन, मछली पालन, खनन, वानिकी आदि। इस क्षेत्र द्वारा द्वितीयक क्षेत्र के लिए कच्चे माल की उपलब्धता सुनिश्चित की जाती है। द्वितीयक क्षेत्र अर्थव्यवस्था का वह क्षेत्र जो प्राथमिक क्षेत्र के उत्पादों को अपनी गतिविधियों में कच्चे माल के रूप में उपयोग करता है, द्वितीयक क्षेत्र कहलाता है। कारखाने, निर्माण, बिजली उत्पादन, जलापूर्ति आदि द्वितीयक क्षेत्र के उदाहरण हैं। द्वितीयक क्षेत्र को औद्योगिक क्षेत्र भी कहा जाता है। तृतीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र को सेवा क्षेत्र भी कहते हैं। तृतीयक क्षेत्र में विभिन्न सेवाएं प्रदान करने वाली इकाइयां शामिल होती हैं, जैसे परिवहन, शिक्षा, बैंकिंग, बीमा, होटल, चिकित्सा, पर्यटन आदि।
आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास क्या है? ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। आर्थिक समृद्धि देखते हैं पहले। आर्थिक समृद्धि का संबंध देश की प्रति व्यक्ति आय या उत्पादन में मात्रात्मक निरंतर वृद्धि से है। मात्रात्मक और निरंतर वृद्धि से है। उसकी श्रम शक्ति, उपभोग, पूंजी मात्रा, पूंजी तथा व्यापार की मात्रा में प्रसार हो, साथ ही होती है। यदि राष्ट्रीय उत्पाद सकल घरेलू उत्पाद प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि हो रही है तो यह आर्थिक समृद्धि कहलाती है। अब आर्थिक विकास क्या है? विकास की अवधारणा, आर्थिक विकास की अवधारणा समृद्धि की अवधारणा से अधिक व्यापक है। आर्थिक समृद्धि वस्तुनिष्ठ है, जबकि आर्थिक विकास व्यक्तिनिष्ठ है। आर्थिक विकास सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक आदि चरों के गुणात्मक, परिणात्मक दोनों परिवर्तनों से संबंधित है। जहां आर्थिक समृद्धि केवल परिणात्मक परिवर्तन से संबंधित है, वहीं आर्थिक विकास का संबंध परिणात्मक, गुणात्मक दोनों परिवर्तनों से है। आर्थिक विकास आर्थिक विकास तभी किया जा सकता है जब जीवन की गुणवत्ता में सुधार हो। आर्थिक विकास एक व्यापक अवधारणा है। इसमें आर्थिक समृद्धि, सामाजिक क्षेत्र विकास, समावेशी विकास आदि सम्मिलित होते हैं। पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक ने आर्थिक विकास को परिभाषित करते हुए कहा, गरीबी चाहे जिस रूप की हो, आर्थिक विकास गरीबी को विरुद्ध लड़ाई है। नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन ने अधिकारिता तथा क्षमता को आर्थिक विकास कहा है। अमर्त्य सेन के अनुसार आर्थिक विकास का तात्पर्य जीवन, पोषण, आत्मसम्मान तथा स्वतंत्रता से है। आर्थिक विकास की माप ये क्या है? आर्थिक विकास की माप और आर्थिक विकास की तुलनात्मक स्थिति ज्ञात करने के लिए प्रमुख विधियां हैं। पहला, आधारभूत आवश्यकता प्रत्यागम, जिसका प्रतिपादन 1970 में विश्व बैंक द्वारा किया गया। दूसरा, जीवन को भौतिक गुणवत्ता निर्देशांक प्रत्यागमन मॉरिस डी द्वारा किया गया था, इसका प्रतिपादन मॉरिस डी मॉरिस द्वारा। इस विधि में किसी देश के आर्थिक विकास के मापन के लिए उस देश की शिशु मृत्यु दर, वयस्क साक्षरता दर, जीवन प्रत्याशा सूचकांक के औसत मान का प्रयोग किया जाता है। क्रय शक्ति क्षमता विधि जिसका प्रतिपादन गुस्ताव कैसल ने किया था। इस, इस विधि का पहले प्रयोग अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी। विभिन्न देशों में रहन सहन के स्तर की तुलना के लिए वर्तमान में विश्व बैंक द्वारा पीपीपी विधि का प्रयोग किया जा रहा है। विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2019 में सकल राष्ट्रीय आय क्रय शक्ति क्षमता के आधार पर भारत विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, परचेजिंग पावर पैरिटी के आधार पर। प्रथम और द्वितीय स्थान पर क्रमशः चीन और अमेरिका हैं।
विश्व बैंक के आंकड़ों के अनुसार नॉमिनल जीडीपी के आधार पर वर्ष 2019 में विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था संयुक्त राज्य अमेरिका है। भारत का स्थान क्रमशः पाँचवें स्थान पर है। हालाँकि ये लेटेस्ट अपडेट के अनुसार फिर छठा हो गया था। मानव विकास सूचकांक। मानव विकास सूचकांक की अवधारणा प्रतिपादन 1990 में महबूब उल हक उनके सहयोगी द्वारा किया गया था। मानव विकास सूचकांक के अंतर्गत तीन चरों को शामिल किया गया था, यानी कि तीन ऐसे मानक थे जिनके आधार पर मापा जाता था। पहला जीवन प्रत्याशा सूचकांक, दूसरा शिक्षा सूचकांक, तीसरा आय सूचकांक। बहुत सारी परीक्षाओं में बहुत बार पूछा जा चुका है। जीवन प्रत्याशा सूचकांक। सूचकांक किसी देश की जनसंख्या का जन्म के समय जीवन प्रत्याशा मापता है, यानी कि कब तक वो ज़िंदा है। शिक्षा सूचकांक शिक्षा सूचकांक के अंतर्गत दो आंकड़ों सम्मिलित है, स्कूल की औसत अवधि और स्कूल अवधि के अनुमानित वर्ष अवधि। आय सूचकांक जीवन निर्वाह स्तर का मापन क्रय शक्ति के क्षमता के आधार पर प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय से किया जाता है। मानव विकास सूचकांक का मान जीरो से एक के बीच होता है, जिसमें शून्य की तरफ़ बढ़ना बदतर जबकि एक की तरफ़ बढ़ना अच्छा प्रदर्शन कहलाता है। जिस देश का मान जितना अधिक होगा एक के करीब, वह देश मानव विकास सूचकांक की श्रेणी में उतना ही अच्छा माना जाता है। अत्यधिक उच्च का उच्च मानव विकास देश वाले जीरो दशमलव आठ जीरो और उससे अधिक उच्च मानव विकास वाले देश इस श्रेणी में, मध्यम वाले जीरो से पचपन से जीरो पॉइंट उनहत्तर, निम्न वाले जीरो पॉइंट जीरो से जीरो पॉइंट फाइव फाइव के बीच। मानव विकास सूचकांक रिपोर्ट के अंतर्गत वर्ष 1990 में प्रत्येक वर्ष यूएनडीपी द्वारा जारी किया जाता है। मानव विकास रिपोर्ट 2020 मानव विकास सूचकांक में शामिल कुल एक सौ नवासी देशों की सूची में भारत का स्थान एक सौ इकतीसवां था। current अपडेट अलग है। मानव विकास रिपोर्ट 2020 में मानव विकास सूचकांक वाला देश नॉर्वे, सबसे निम्न देश नाइजर है। प्रसन्नता क्या है? प्रसन्नता मनुष्य मात्र की आकांक्षा है, जिसे सामाजिक प्रगति का पैमाना बनाया जा सकता है। विश्व की कुल जनसंख्या का प्रसन्न की, कि नहीं, इसकी माप सही माप कुंजी प्रसन्नता शब्द का अर्थ में नहीं निहित है, अर्थ में ही निहित है। प्रसन्नता की माप के लिए संयुक्त राष्ट्र निर्वहन निर्वहनी विकास समाधान नेटवर्क द्वारा वर्ष 2012 में विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट शुरू किया गया। कब शुरू किया गया? 2012 में। रिपोर्ट में विश्व के विभिन्न राष्ट्रों की प्रसन्नता की माप की जाती है। इसका मुख्य उद्देश्य राष्ट्रों की लोक नीति का प्रदर्शन करना है। प्रसन्नता का मापन छह कारकों के आधार पर किया जाता है। प्रति व्यक्ति क्रय जो पीपीपी मॉडल है, triple P, purchasing power parity, स्वस्थ जीवन प्रत्याशा, उदारता, सामाजिक सहयोग, भ्रष्टाचार का बोध, भ्रष्टाचार का बोध, जीवन विकल्पों के चयन की स्वतंत्रता।
विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 2021। विश्व प्रसन्नता रिपोर्ट 21 का प्रकाशन 20 मार्च उन्नीस सौ दो हज़ार इक्कीस को किया गया। और एक सौ उनचास देशों संरक्षण फिनलैंड सबसे प्रसन्न देश, जबकि अफगानिस्तान सबसे दुखी देश। मैंने बताया सब current की चीज़ें हैं, आप इसको जरूर देख लीजिएगा current अपडेट के हिसाब से, क्योंकि ये पुराना डेटा है। राष्ट्रीय आय, राष्ट्र आय मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति का महत्वपूर्ण साधन है, जिसे व्यक्ति उत्पादन प्रक्रिया में अपने सहयोग योगदान के प्रतिफल स्वरूप प्राप्त करता है। किसी राष्ट्र के नागरिकों द्वारा एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित अंतिम वस्तुओं सेवाओं के कुल मूल्य का योग उस देश की राष्ट्रीय आय कहलाती है। राष्ट्रीय आय लेखांकन के जन्मदाता साइमन कुजनेट्स माना जाता है, इन्हें नोबेल मिला था। भारत में सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने राष्ट्रीय आय प्रति व्यक्ति आय की गणना की थी। नौरोजी द्वारा सोलह सौ अड़सठ में भारत की प्रति व्यक्ति आय बीस रुपये बताई गई थी। राष्ट्रीय आय गणना के लिए उन्नीस सौ उनचास में भारत सरकार द्वारा पीसी महालनोबिस की अध्यक्षता में राष्ट्रीय आय समिति का गठन किया गया था। इस समिति के दो सदस्य वी के आर वी राव और आर गाडगिल थे। मई 2019 से पूर्व राष्ट्रीय आय की गणना का कार्य मई उन्नीस सौ इक्यावन में स्थापित केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सीएसओ द्वारा किया जाता था। वर्तमान में यह कार्य राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ द्वारा किया जा रहा है। भारत की राष्ट्रीय आय की गणना हेतु वित्त वर्ष एक अप्रैल से 31 मार्च है। राष्ट्रीय आय की गणना तीन विधियों से की जाती है: साधन लागत या आय विधि, उत्पादन विधि और व्यय विधि। साधन लागत या आय विधि क्या है? राष्ट्र के नागरिकों द्वारा एक वित्तीय वर्ष में लागत, मजदूरी, ब्याज, कच्चा माल, किराया, लाभ के रूप में अर्जित आय के योग द्वारा जब राष्ट्रीय गणना आय की गणना की जाती है तो इस विधि को साधन लागत या आय विधि कहते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना साधन लागत पर की जाती है, परंतु जनवरी 2015 राष्ट्रीय आय की जनगणना बाजार कीमत पर की जाने लगी। उत्पादन विधि, एक देश द्वारा एक वित्तीय वर्ष में उत्पादित समस्त अंतिम वस्तुओं एवं सेवाओं के शुद्ध शुद्ध मौद्रिक मूल्य के योग द्वारा जब राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है तो इसे विधि का उत्पादन विधि कहा जाता है। व्यय विधि, एक राष्ट्र के नागरिकों द्वारा एक वर्ष में किए गए सभी अंतिम व्ययों के योग द्वारा जब राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है, इस विधि को व्यय विधि कहते हैं। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना हेतु आय विधि, उत्पादन विधि दोनों प्रयोग किए जाते हैं। राष्ट्रीय आय गणना सामान्यतः प्रचलित स्थिर कीमतों पर की जाती है। प्रचलित और स्थिर। स्थिर कीमत पर राष्ट्रीय आय, किसी देश की वास्तविक प्रगति का अध्ययन करने हेतु स्थिर कीमतों पर राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है और विभिन्न वर्षों को राष्ट्रीय आय की गणना एक विशेष आधार वर्ष के सापेक्ष की जाती है। आधार वर्ष वह वर्ष होता है जिसके सापेक्ष आगामी वर्षों की स्थिति की तुलना की जाती है। भारत में वर्तमान राष्ट्रीय आय का आधार वर्ष 2011-12 है।
चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय। जब राष्ट्रीय आय को बाजार कीमतों के प्रचलित कीमतों पर मापा जाता है तो इसे चालू कीमतों का राष्ट्रीय आय कहते हैं। चालू कीमतों पर राष्ट्रीय आय को मौद्रिक आय भी कहते हैं। किसी भी देश के राष्ट्रीय आय की गणना में निम्न पदों को शामिल नहीं किया जाता। मध्यवर्ती वस्तुओं का मूल्य, पुरानी वस्तुओं का मूल्य, घरेलू मूल्य, घरेलू सेवाएं, वित्तीय संपत्ति, अंश पत्र, ऋण पत्र, हस्तांतरण, पेंशन, वजीफा, विदेश से प्राप्त उपहार आदि। राष्ट्रीय आय की प्रमुख अवधारणा। राष्ट्रीय आय एक व्यापक अवधारणा है जिसकी गणना हेतु सामान्यतः निम्नलिखित अवधारणाओं का प्रयोग किया जाता है। घरेलू उत्पाद और राष्ट्रीय उत्पाद। घरेलू उत्पाद क्या है, जिसे जीडीपी कहा जाता है? सकल घरेलू उत्पाद किसी एक वित्तीय वर्ष में किसी देश में निवास करने वाले सभी व्यक्तियों, जिसमें विदेशी भी शामिल होंगे, द्वारा अंतिम रूप से उत्पादित वस्तुओं एवं सेवाओं के अर्जित कुल आय को, सेवाओं के से अर्जित कुल आय यानी कि उनका कुल वाणिज्यिक मूल्य, वो सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद क्या है? सकल घरेलू उत्पाद में देश की जनसंख्या का भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे प्रति व्यक्ति सकल घरेलू उत्पाद कहा जाता है। निवल सकल घरेलू उत्पाद एनडीपी क्या है? सकल घरेलू उत्पाद में से पूंजी वस्तुओं के, पूंजीगत वस्तुओं के मूल्य ह्रास को घटाने पर जो प्रतिफल प्राप्त होता है उसे निवल विशुद्ध घरेलू उत्पाद कहा जाता है। ये फार्मूला दिया है इसका, निवल घरेलू उत्पाद बराबर सकल घरेलू उत्पाद माइनस मूल्य ह्रास। सकल राष्ट्रीय उत्पाद, जब वस्तुओं सेवाओं का उत्पादन देश के निवासियों द्वारा, चाहे यह देश की सीमा के बाहर हो या देश की सीमा के भीतर हो, उसे सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहते हैं। सकल राष्ट्रीय उत्पाद में विदेशों से अर्जित विशुद्ध आय, विदेशों में निवासित भारतीय नागरिकों द्वारा अर्जित आय, भारत में निवासित विदेशी नागरिकों द्वारा अर्जित आय सकल घरेलू उत्पाद में जुड़ जाती है। भारत में जीएनपी राष्ट्रीय आय की सभी अवधारणाओं में व्यापक अवधारणा है। जीएनपी बराबर जीडीपी प्लस विदेशों से अर्जित शुद्ध आय। निवल राष्ट्रीय उत्पाद, सकल राष्ट्रीय उत्पाद में से पूंजीगत वस्तुओं के मूल्यह्रास को घटा देने पर जो प्रतिफल प्राप्त होता है उसे निवल राष्ट्रीय उत्पाद कहा जाता है। एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस मूल्यह्रास। निजी आय, निजी आय वह आय है जिसमें उद्यमों, निजी उद्यमों, घरेलू क्षेत्र द्वारा अर्जित कुल आय तथा सकल एवं शेष विश्व से प्राप्त शुद्ध हस्तांतरण भुगतान आकस्मिक लाभ शामिल होते हैं। राष्ट्रीय आय में सार्वजनिक व निजी निजी क्षेत्रों द्वारा अर्जित आय को शामिल किया जाता है, जबकि निजी आय में मात्र निजी क्षेत्र द्वारा अर्जित आय को भी शामिल किया जाता है। इस प्रकार राष्ट्रीय आय निजी आय से अधिक है। ये फॉर्मूला दिया हुआ है। व्यक्तिगत आय, एक वित्तीय वर्ष में प्रत्यक्ष करों के भुगतान से पूर्व व्यक्तियों, पारिवारिक इकाइयों द्वारा समस्त स्रोतों से प्राप्त आय व्यक्तिगत आय कहलाती है। इसकी गणना के लिए निजी आय में से उद्यमों के अवितरित लाभ और निगम करों को घटाना होता है। व्यक्तिगत आय निजी आय से कम होती है।
व्यय योग्य आय या प्रयोज्य आय। प्रयोज्य आय व्यक्तिगत आय का वह भाग होती है जो व्यक्तियों के पास उपभोग हेतु उपलब्ध होती है। दूसरे शब्दों में व्यक्तिगत आय में से प्रत्यक्ष करों को घटाने के पश्चात प्राप्त राशि प्रयोज्य आय होती है। यह आय व्यक्तिगत आय से कम होती है। प्रति व्यक्ति आय किसी देश की राष्ट्रीय आय को उसकी जनसंख्या से भाग देने पर जो भागफल प्राप्त होता है उसे प्रति व्यक्ति आय कहा जाता है। प्रति व्यक्ति आय व्यक्तिगत प्रयोज्य आय से कम होती है। प्रति व्यक्ति आय में भाग आय में होने वाली वृद्धि एक देश के आर्थिक विकास या लोगों के रहन सहन स्तर में वृद्धि का सबसे बेहतर सूचक माना जाता है। देखिए थोड़ा सा ब्लर आ गया है, इसको आप लोग जो है समझ लीजिएगा, थोड़ा सा कुछ गड़बड़ी की वजह से हो जाता है कभी कभी। ये फर्म जो है संकेत दिए गए हैं, जीडीपी को क्या कहा जाता है, जीडीपी को, एनएनपी को, एनडीपी को। आप वीडियो पॉज करके इसको पढ़ लीजिए। विविध तथ्य सीईओ के सीएसओ के अनुसार सीएसओ के अनुसार घोषणा की गई कि जीडीपी की गणना के लिए क्षेत्रवार सकल मूल्यवर्धन सकल मूल्यवर्धन के अनुमान के लिए साधन लागत के बजाय मूल्य कीमतों का प्रयोग किया जा रहा है। विदेशों से शुद्ध आय संबंधी आंकड़े रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा प्रकाशित और तैयार और प्रकाशित किए जाते हैं। भारत में नियोजन, आर्थिक नियोजन वह प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत पूर्व निर्धारित उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु सीमित प्राकृतिक संसाधनों का कुशलतम उपयोग किया जाता है। भारत में पंचवर्षीय योजनाओं की शुरुआत पूर्व सोवियत संघ के नियोजन पद्धति से प्रेरित है। भारत में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे से अब तक बारह पंचवर्षीय योजनाओं, छह वार्षिक योजनाओं की विकास यात्रा तय कर चुका है। भारत के नियोजन के लक्ष्य तथा सामाजिक उद्देश्यों के स्रोत संविधान में उल्लिखित राज्य नीति निर्देशक तत्वों द्वारा निर्धारित होते हैं। नियोजन भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची की समवर्ती सूची में भी उद्धृत है। भारत में आर्थिक नियोजन का सर्वप्रथम चर्चा 1934 से प्रारंभ हुई, जब एम विश्वेश्वरैया ने प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया नामक पुस्तक लिखी। इसलिए विश्वेश्वरैया को भारत का आधुनिक नियोजन का प्रणेता भी कहा जाता है। इसके पश्चात 1938 में कांग्रेस अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस ने पंडित जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में राष्ट्रीय नियोजन समिति की स्थापना की। वर्ष उन्नीस सौ चौवालीस में श्रीमन नारायण अग्रवाल ने गांधीवादी सिद्धांतों पर आधारित गांधीवादी योजना तैयार किया। उन्नीस सौ चौवालीस पैंतालीस में आठ उद्योगपतियों ने, जिसमें जेआरडी रतन टाटा भी, जेआरडी टाटा भी थे और बिड़ला जी भी थे, इन्होंने एक पंद्रह वर्षीय योजना प्रस्तुत की आर्थिक विकास हेतु, जिसे बॉम्बे प्लान या टाटा बिड़ला प्लांट के नाम, प्लान के नाम से जाना जाता है। ब्रिटिश सरकार ने 1944 में नियोजन एवं विकास विभाग की स्थापना की, जिसके अध्यक्ष आरदेसिर दलाल थे। एम एन राय और भारतीय श्रमिक संघ की ओर से रूसी योजना से अभिप्रेरित जन योजना नामक योजना प्रस्तुत की।
1950 में जयप्रकाश नारायण द्वारा शोषित विहीन समाज की स्थापना हेतु तो सर्वोदय योजना प्रस्तुत की। स्वतंत्रता प्राप्ति के उपरांत अखिल भारतीय कांग्रेस समिति ने उन्नीस सौ सैंतालीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में आर्थिक कार्यक्रम समिति का गठन किया। इस समिति ने 25 जनवरी 1948 को अपने एक प्रस्ताव सिफारिश की कि देश में एक स्थायी योजना आयोग स्थापित होना चाहिए। सिफारिश के फलस्वरूप 15 मार्च 1950 को मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव द्वारा योजना आयोग का गठन किया गया, जिसकी अनुशंसा पर प्रथम पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन से लागू की गई। अब यहाँ पे हम विभिन्न पंचवर्षीय योजनाएँ देखेंगे, उनके बारे में उनमें क्या-क्या खासियत है, क्या-क्या विशेषताएँ दी गई हैं। अब देखते हैं हम पंचवर्षीय योजनाएँ। तो पंचवर्षीय योजनाओं के बारे में देखते हैं कौन-कौन सी हैं और उनका उद्देश्य क्या है, वृद्धि दर कितना, लक्ष्य कितना रखा गया है और वृद्धि दर कितनी प्राप्ति हुई, और उसमें कुछ खास खास तथ्य देख लेते हैं। पहले देखते हैं आपकी प्रथम पंचवर्षीय योजना। तो इसमें शरणार्थियों का पुनर्वास, कृषि क्षेत्र के विकास तथा राष्ट्रीय प्रसार सेवा का प्रारंभ, संतुलित विकास नीति उद्देश्य था। लक्ष्य इसका दो दशमलव एक प्रतिशत रखा गया था, प्राप्त हुआ तीन दशमलव छः प्रतिशत। यह हैरड डोमर समृद्धि मॉडल पर आधारित था। सामुदायिक विकास योजना का सर्वोच्च प्राथमिकता, न्यूनतम समय में खाद्यान्न में आत्मनिर्भर, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, लघु एवं कुटीर उद्योगों का पुनरुद्धार आदि। द्वितीय पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ तक चली थी। आधारभूत और भारी उद्योगों के विकास के साथ तीव्र औद्योगिकरण पर बल, राष्ट्रीय आय में पच्चीस प्रतिशत की वृद्धि, बड़े पैमाने पर रोजगार का सृजन, चार दशमलव पाँच प्रतिशत इसका लक्ष्य रखा गया था और प्राप्ति हुई चार दशमलव तीन प्रतिशत। पीसी महालनोबिस की चार क्षेत्रीय मॉडल पर आधारित यह, यह थी। राउरकेला, भिलाई, दुर्गापुर और के, जो है दुर्गापुर के इस्पात संयंत्रों की स्थापना इसमें की गई थी। तृतीय पंचवर्षीय योजना देखते हैं, उन्नीस सौ इकसठ से छाछठ तक चली। अर्थव्यवस्था को आत्मनिर्भर, स्वतः स्फूर्त बनाने पर बल, कृषि पर पुनः सर्वाधिक बल, राष्ट्रीय आय में प्रतिवर्ष पाँच प्रतिशत की वृद्धि आदि। पाँच दशमलव छः प्रतिशत का लक्ष्य रखा गया, प्राप्ति हुई दो दशमलव आठ प्रतिशत की। महालनोबिस के चार क्षेत्रीय मॉडल, जे सैंडी के डिमॉन्स्ट्रेशन मॉडल, सुखमय चक्रवर्ती के आगत निर्गत मॉडल पर आधारित, खाद्यान्नों के क्षेत्र में आत्मनिर्भरता हासिल करना। विफलता का कारण इसका था भारत चीन युद्ध और भारत पाक युद्ध और जो है पैंसठ से छाछठ के बीच सूखा का आना। वर्ष उन्नीस सौ छाछठ उनहत्तर के बीच, छाछठ उनहत्तर के बीच तीन वार्षिक योजनाएँ बनाई गई थी। इस अवधि को योजना अवकाश कहा जाता है। पंचवर्षीय योजना का अर्थ हुआ पाँच वर्षीय, और जो इसमें वार्षिक योजना बनाई गई एक वर्ष के लिए बनाई गई थी।
चतुर्थ पंचवर्षीय योजना बात करते हैं, उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर के बीच चली। स्थिरता के साथ आर्थिक विकास तथा आत्मनिर्भरता की प्राप्ति एवं आय संपत्ति का वितरण, आय संपत्ति का वितरण, क्षेत्रीय असमानता में कमी, संतुलित विकास पर जोर, औद्योगिकरण को बढ़ावा, आधारभूत एवं भारी उद्योगों पर विशेष बल दिया गया। लक्ष्य पाँच दशमलव सात प्रतिशत रखा गया था, प्राप्ति हुई तीन दशमलव तीन प्रतिशत की। गाडगिल योजना तथा लियोन्तिफ, लियोन्तिफ के आगत निर्गत मॉडल पर आधारित था। चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया, एमआरटीपी अधिनियम लागू किया गया और उन्नीस सौ उनहत्तर को प्रभावित तथा बफर स्टॉक की धारणा लागू हुई। अब देखते हैं पांचवी पंचवर्षीय योजना, यह उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्यासी के बीच चली, 1974 से 79 तक। निर्धनता उन्मूलन व उन्मूलन व आर्थिक आत्मनिर्भरता की प्राप्ति इसका उद्देश्य था। चार दशमलव चार प्रतिशत लक्ष्य रखा गया था, प्राप्ति हुई चार दशमलव आठ प्रतिशत की। इसमें क्या क्या निर्धारित किया गया था? गरीबी हटाओ का नारा दिया गया, न्यूनतम आवश्यकता कार्यक्रम लागू किया गया, काम के बदले अनाज कार्यक्रम लागू किया गया। इसके अलावा एक खास चीज थी, पंचवर्षीय योजनाओं को एक वर्ष पहले अर्थात उन्नीस सौ अठहत्तर में ही समाप्त कर दिया गया था इस पंचवर्षीय योजना को। अब छठवीं पंचवर्षीय योजना देख लेते हैं, 1980 से 85 के बीच चली। आधुनिकीकरण तथा अर्थव्यवस्था के विस्तार द्वारा गरीबी निवारण पर प्रत्यक्ष आक्रमण इसका उद्देश्य था। आत्मनिर्भरता तथा सामाजिक न्याय आदि। पाँच दशमलव दो प्रतिशत विकास का लक्ष्य रखा गया था, पाँच दशमलव सात प्रतिशत की प्राप्ति हुई। आगत निर्गत मॉडल पर आधारित गरीबी निवारण तथा रोजगार सृजन पर विशेष बल, ग्रामीण बेरोजगारी के उन्मूलन संबंधित अनेक योजनाओं कार्यक्रम जैसे आपका इसमें I R D P, N R E P जो है ट्राइसेम और D W A R ये सी आर ए, इन सबको लागू। छठी योजना को पंद्रह वर्षों की दीर्घावधि को ध्यान में रखकर बनाया गया था, इस कारण इसे पर्सपेक्टिव प्लानिंग भी कहा जाता है। इस योजना में पहली बार अर्थव्यवस्था के आधुनिकीकरण के लक्ष्य को शामिल किया गया। नोट में कुछ खास है, छठी पंचवर्षीय योजना दो बार लागू की गई थी। दो, पहली बार जनता पार्टी सरकार द्वारा उन्नीस सौ अठहत्तर से तिरासी के लिए, जबकि दूसरी बार कांग्रेस सरकार द्वारा अस्सी से पचासी के लिए। वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर से तिरासी की योजना को अनवरत योजना नाम दिया गया और अनवरत योजना का श्रेय गुन्नार मिर्डल को दिया जाता है। सातवीं पंचवर्षीय योजना की बात करें अगर, तो इसमें क्या है, पचासी से नब्बे के बीच चला। आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता एवं सामाजिक न्याय इसका लक्ष्य उद्देश्य रखा गया। पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत विकास का लक्ष्य रखा गया, प्राप्ति हुई छह प्रतिशत की। दीर्घकालीन विकास विधि एवं उदारीकरण मॉडल, इंदिरा आवास योजना, जवाहर स्वराज, जवाहर रोजगार योजना, नेहरू योजना का प्रारंभ किया गया। ऊर्जा संरक्षण एवं गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोतों के विकास पर बल दिया गया। एक अप्रैल उन्नीस सौ नब्बे से इकतीस मार्च उन्नीस सौ बानवे तक दो वार्षिक योजनाएँ भी चलाई गई।
आठवीं पंचवर्षीय योजना बानवे से सत्तानवे के बीच मानव संसाधन विकास, शताब्दी के अंत तक पूर्ण रोजगार सृजित करना, जनसंख्या वृद्धि पर नियंत्रण, पेयजल तथा स्वास्थ्य का सार्वभौमिकरण। पाँच दशमलव छः प्रतिशत लक्ष्य रखा गया विकास का, प्राप्ति हुई छः दशमलव आठ प्रतिशत की। जॉन डब्ल्यू मूलर माध्यम पर आधारित थी आठवीं पंचवर्षीय योजना। प्राथमिक शिक्षा का सार्वभौमिकरण, पंद्रह से पैंतीस वर्ष आयु समूह में निरक्षरता उन्मूलन आदि उद्देश्य थे। नौवीं पंचवर्षीय योजना सत्तानवे से 2000 के बीच चली। सार्वभौमिक न्याय एवं समता के आर्थिक विकास साथ आर्थिक विकास इसका लक्ष्य रखा गया। छः दशमलव पाँच टारगेट किया गया था वृद्धि को, पाँच दशमलव चार की प्राप्ति हुई। योजना में सात बुनियादी न्यूनतम सेवाओं, जिनमें घर, सभी के लिए घर, प्राथमिक शिक्षा, बेघरों के लिए घर, बच्चों के लिए पोषक आहार, सभी गाँव तथा बस्तियों के लिए सड़क, गरीबों के लिए सार्वजनिक वितरण व्यवस्था को बेहतर बनाना आदि पर बल दिया गया। राजकोषीय समेकन की नीति लागू की गई। नवी योजना से सार्वजनिक क्षेत्र पर बल देने की प्रवृत्ति में कमी आई तथा निर्देशात्मक योजना की शुरुआत होती है। दसवीं पंचवर्षीय योजना। दसवीं पंचवर्षीय योजना में क्या क्या प्रावधान था? दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 7 के बीच चली। दसवीं पंचवर्षीय योजना 1 अप्रैल 2002 से 31 मार्च 2007 तक ऐसे समय लागू की गई जब अर्थव्यवस्था में आर्थिक सुधारों का दौर अपने चरम पर था। दसवीं पंचवर्षीय योजना अधिक व्यापक आगत निर्गत मॉडल पर आधारित थी। दसवीं पंचवर्षीय योजना की कूटनीति दो आधारित तत्वों पर, दो तत्वों पर आधारित थी। कौन कौन से? पहला, विगत वर्षों में, विगत वर्षों में इसको, विगत वर्षों में यहाँ पे विगत वर्षों में उपलब्धियों को अक्षुण्ण बनाए रखते हुए इन्हें आगे बढ़ने विकास करना, विगत वर्षों में अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों के विकास में आई बाधाओं को प्राथमिकता के आधार पर दूर करना। अलावा इसके दसवीं पंचवर्षीय योजना में त्रिमुखी कार्यनीति अपनाई गई। इस योजना में कृषि को महत्वपूर्ण क्षेत्र को स्वीकार किया गया क्योंकि इस क्षेत्र के में लाभ को व्यापक रूप पर फैलाने की शक्ति सर्वाधिक है। उन क्षेत्रों को तीव्र विका, तीव्र विकास सुनिश्चित किया गया जो लाभप्रद रोजगार के अवसरों का सृजन करने वाले थे। ऐसे लक्षित समूहों को जो सामान्य सामान्य समृद्धि प्रक्रिया से पर्याप्त रूप से लाभान्वित नहीं हो सके के संबंध में पूरक कार्यक्रमों पर बल दिया गया। दसवीं पंचवर्षीय योजना में वास्तविक समृद्धि सात दशमलव सात प्रतिशत थी। यद्यपि योजना अपने लक्ष्य से आठ प्रतिशत से कम रही, तथापि यह अब तक की सर्वाधिक वृद्धि दर वाली योजना थी। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 12 के बीच चली। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का प्रमुख ध्येय तीव्रतर आर्थिक विकास के साथ समावेशी विकास के लक्ष्य की प्राप्ति थी, जिससे कि विकास की मुख्य धारा के साथ सबको जोड़ा जा सके तथा आर्थिक विकास से सभी लाभान्वित हो सकें।
ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि अवधि के दौरान नौ प्रतिशत की विकास दर का लक्ष्य रखा गया था, जबकि वास्तविक लक्ष्य आठ प्रतिशत हुई। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में गरीबी, स्वास्थ्य, शिक्षा, महिलाओं और बच्चों के विकास, अधोसंरचना और पर्यावरण से संबंधित कार्य संपादन के साथ प्रदर्शन का आकलन करने के लिए करने वाले 26 सूचक बनाए गए थे। बेरोजगारी के अनुमान के संबंध में चालू दैनिक अवस्था को आधार बनाते हुए लक्ष्य रखा गया था कि ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान उच्च गुणवत्ता युक्त रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा। अब देखते हैं बारहवीं पंचवर्षीय योजना, अंतिम योजना थी, पंचवर्षीय योजना थी ये। बारहवीं दो हज़ार बारह से सत्रह के बीच चली। तीव्र अधिक समावेशी और धारणीय विकास बारहवीं पंचवर्षीय योजना का शीर्षक था। ऐसे समय में शुरू हुई जब वैश्विक अर्थव्यवस्था ऐसे दूसरे वैश्विक वित्तीय संकट का सामना कर रही थी, जो ग्यारहवीं पंच योजना के अंतिम वर्षों में यूरो जोन पर आए ऋण संकट के कारण शुरू हुई। यह वित्तीय संकट का असर भारत सहित सभी देशों पर पड़ा। बारहवीं पंचवर्षीय योजना के 25 मुख्य लक्ष्य निर्धारित किए गए थे। इनमें आर्थिक विकास में गरीबी और रोज गरीबी और रोजगार, आर्थिक विकास मुख्य मुख्य देखते हैं। सकल घरेलू उत्पाद को आठ प्रतिशत की वास्तविक वृद्धि दर, चार प्रतिशत कृषि के लिए वृद्धि दर, दस प्रतिशत विनिर्माण क्षेत्र के लिए। प्रत्येक राज्य द्वारा ग्यारहवीं पंचवर्ष की तुलना में बारहवीं योजना अधिमानत उच्चता औसत समृद्धि। गरीबी और रोजगार देख लेते हैं। इसमें क्या किया गया कि योजना के अंत तक पूर्ववर्ती आकलन की तुलना के और दस प्रतिशत तक दस प्रतिशत अंकों की कमी लाना गरीबी में। इस योजना के दौरान गैर कृषि क्षेत्रों में 50 मिलियन नए कार्य अवसरों का सृजन, इतनी ही संख्या में कौशल प्रमाण पत्र प्रदान करना था। शिक्षा में क्या किया गया, बारहवीं पंचवर्षीय योजना के अंत तक स्कूल शिक्षा के औसत वर्षों की संख्या को बढ़ाकर सात वर्ष करना। अर्थव्यवस्था में कौशल आवश्यकताओं के अनुरूप उच्चतर शिक्षा में उच्चतर शिक्षा में प्रत्येक उम्र के दो मिलियन अतिरिक्त सीटों का सृजन करना। विद्यालय की पंजीकरण में लैंगिक और सामाजिक अंतराल योजना के अंत को दूर करना। स्वास्थ्य योजना के अंत तक नवजात मृत्यु दर को घटाकर 25 प्रति हजार करना, मातृ मृत्यु दर को घटाकर एक प्रति हजार जीवित प्रसव के स्तर पर लाना एवं बाल लिंगानुपात जीरो से छः वर्ष को सुधार कर 950 तक लाना। योजना के अंतर्गत कुल प्रजनन दर को घटाकर दो दशमलव एक प्रतिशत पर लाना था। योजना के अंतर्गत जीरो से जीरो से तीन वर्ष आयु के बच्चों में अल्प पोषण को घटाकर एन एफ एच एस तीन के आधे पर लाना। ग्रामीण अवसंरचना निवेश को बढ़ाकर जीडीपी का नौ प्रतिशत करना था ग्रामीण अवसंरचना में। योजना के अंत तक सकल सिंचित क्षेत्र को 90 मिलियन हेक्टेयर के बढ़ाकर 103 मिलियन हेक्टेयर करना था। योजना के अंत तक सभी गांवों को बिजली उपलब्ध कराना। योजना के अंत तक सभी गांवों को बारहमासी सड़कों से जोड़ना। योजना के अंत तक राष्ट्रीय राजमार्गों को न्यूनतम लेन मानदंड बनाना, दो लेन मानदंड बनाना।
योजना के अंत तक पूर्वी तथा पश्चिमी समर्पित माल ढुलाई गलियारे को पूरा करना, ग्रामीण टेली डेंसिटी को बढ़ाकर बारहवीं योजना के अंत तक सत्रह प्रतिशत करना, कम से कम आधी आबादी ग्रामीण आबादी को स्वच्छता पेयजल की पूर्ति करना। पर्यावरण धारी एवं धारणीयता नवी, ये क्या हो गया भाई, देखिए इसमें कुछ दिक्कत आ गई है, वेट। पर्यावरणीय धा एवं धारणीयता को ऊर्जा क्षमता में तीस हजार मेगावाट की वृद्धि करना था। वर्ष 2022 तक उत्सर्जन सघनता 2005 के स्तर से 20 से 25 प्रतिशत तक घटाना। योजना अवधि में प्रतिवर्ष एक मिलियन हेक्टेयर हरित क्षेत्र की वृद्धि करना। सेवा प्रदायगी योजना के अंत तक 90 प्रतिशत भारतीय परिवारों तक बैंकिंग सेवा उपलब्ध कराना। बैंक खातों से जुड़े आधार प्लेटफॉर्म का उपयोग करके बारह बारहवीं योजना के अंत तक मुख्य सब्सिडी कल्याण संबंधी लाभार्थियों को प्रत्यक्ष नकद हस्तांतरण के रूप में कार्यान्वित करना। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में द्विउद्देशीय कार्यनीति का प्रस्ताव किया गया था, जिसकी शुरुआत में आर्थिक असंतुलनों को नियंत्रण में लाने तथा मंदी के दौर से उबरने की जरूरत पर ध्यान दिया गया। इसके साथ ही कई क्षेत्रों में संरचनात्मक सुधारों पर जोर दिया गया, जो मध्यम अवधि में विकास को बनाए रखने के लिए आवश्यक था। योजना आयोग, ये क्या हो रहा है भाई, पर्यावरण धारणता नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता में तीस हजार मेगावाट की वृद्धि, वर्ष 2020 तक उत्सर्जन सघनता को 20 से 25 प्रतिशत घटाना, योजना अवधि में प्रतिवर्ष एक मिलियन हेक्टेयर हरित क्षेत्र की वृद्धि करना है। सेवा प्रदायगी योजना के अंत तक 90 प्रतिशत योजना के अंत तक 90 प्रतिशत भारतीय परिवारों तक बैंकिंग सेवाएँ उपलब्ध कराना, बैंकिंग खातों से जुड़े आधार प्लेटफॉर्म का प्रयोग करके बारहवीं योजना के अंत तक मुख्य सब्सिडी कल्याण संबंधी लाभार्थियों तक प्रत्यक्ष नकद हस्तांतरण के रूप में कार्यान्वित करना है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में द्विउद्देशीय कार्यनीति का प्रस्तावित किया गया था, जिसकी शुरुआत में आर्थिक असंतुलन को नियंत्रण में लाने और मंदी के दौर से उबरने की जरूरत पर ध्यान दिया गया। इसके साथ ही कई क्षेत्रों में संरचनात्मक सुधारों पर जोर दिया गया, जो मध्यम अवधि के विकास को बनाए रखने के लिए आवश्यक था।
योजना आयोग। 15 मार्च 1950 को सरकार ने नियोगी समिति की सिफारिश पर योजना आयोग का गठन किया, जिसके प्रथम अध्यक्ष और उपाध्यक्ष क्रमशः प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और गुलजारी लाल नंदा थे। योजना आयोग का उद्देश्य साधनों के कुशलतम कुशलतम प्रयोग द्वारा उत्पादन बढ़ाकर लोगों को रोजगार के अवसर प्रदान कर उनके जीवन स्तर में तीव्र सुधार करना था। योजना आयोग को नियोजन तंत्र में सर्वोच्च स्थान प्राप्त था। इस कार्य योजना का निर्माण, उसकी प्रगति का मूल्यांकन करना। योजना आयोग का अध्यक्ष पदेन प्रधानमंत्री होता था। इसका एक उपाध्यक्ष होता था। आयोग के उपाध्यक्ष का स्तर कैबिनेट स्तर के मंत्री का होता था, जिसकी नियुक्ति प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति द्वारा पाँच वर्ष में की जाती थी। उपाध्यक्ष अपने कार्यों के लिए केंद्रीय मंत्रिमंडल और संसद के प्रति उत्तरदायी होता था। योजना आयोग का भारतीय संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। फलतः यह एक गैर संवैधानिक सलाहकारी संस्था थी जिसका मुख्यालय नई दिल्ली में था। योजना आयोग का स्थान वर्तमान में नीति आयोग द्वारा ले लिया गया है। राष्ट्रीय विकास परिषद। नियोगी समिति की संस्तुति के बाद 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य आर्थिक नियोजन हेतु राज्यों एवं योजना आयोग के मध्य सहयोग का वातावरण तैयार करना था। यह देश के, यह देश से संबंधित, यह देश के नियोजन से संबंधित नीति निर्धारण करने वाली एक उच्च स्तरीय संस्था थी, जिसका कार्य योजना आयोग द्वारा तैयार किया गया। योजना का अध्ययन करना, विचार विमर्श के बाद अंतिम स्वीकृति देना होता था। देश का प्रधानमंत्री इसका अध्यक्ष, योजना आयोग का सचिव इसका सचिव तथा सदस्यों में सभी केंद्रीय मंत्री, सभी प्रदेशों के केंद्र शासित क्षेत्रों के मुख्यमंत्री, प्रशासक, योजना आयोग के सभी सदस्य इस परिषद के पदेन सदस्य होते थे। योजना आयोग की भांति एनडीसी भी एक गैर संवैधानिक संस्था और परामर्शदात्री निकाय थी। इसे सुपर कैबिनेट भी कहा जा की संज्ञा से विभूषित किया जाता था, क्योंकि इन इसकी सदस्यता व्यापक थी और विचारों को योजना आयोग और केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा अस्वीकृत नहीं किया जा सकता था। अब देखते हैं नीति आयोग का क्या है। नीति आयोग राष्ट्रीय भारत रूपांतरण रूपांतरण संस्थान नीति आयोग की स्थापना एक सरकारी संकल्प द्वारा 1 जनवरी 2015 को की गई थी। नीति आयोग ने 15 मार्च 1950 को एक संकल्प द्वारा स्थापित योजना आयोग का स्थान ले लिया। नीति आयोग सहकारी संघवाद के सिद्धांतों का परिपालन करते हुए भारत सरकार के नीतिगत मुद्दे पर सलाह देने हेतु एक थिंक टैंक की भांति कार्य करता है। नीति आयोग अपने पूर्ववर्ती योजना आयोग की तुलना में अधिक समावेशी संस्था है। इसका गठन 1 जनवरी 2015 संकल्प तथा इसके बाद 16 फरवरी 2015 के संशोधन द्वारा नीति आयोग के गठन की व्यवस्था है।
भारत के प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष और सभी राज्यों विधानमंडलों युक्त से युक्त संघ राज्य क्षेत्रों में मुख्यमंत्री, अन्य संघ राज्य क्षेत्रों के लेफ्टिनेंट गवर्नर, नीति आयोग शासी के परिषद सदस्य हैं। विशेष आमंत्रित में संबंधित क्षेत्र का ज्ञान रखने वाले दक्ष विशेषज्ञ कार्यरत व्यक्ति। पूर्णकालिक संगठनात्मक ढांचे में अध्यक्ष के रूप में प्रधानमंत्री के अलावा उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री द्वारा नियुक्त सदस्य पूर्णकालिक, अंशकालिक सदस्य अग्रणी, मतलब ये सब इनमें होंगे। पदेन सदस्य अधिकतम चार सदस्य जिनका मनोनयन केंद्रीय मंत्रिपरिषद में से प्रधानमंत्री द्वारा किया जाएगा। आवश्यकता अनुसार सचिवालय और एक से अधिक राज्य क्षेत्र पर प्रभाव डालने वाले विशेष मुद्दों पर आकस्मिक स्थितियों से क्षेत्रीय परिषद का गठन किया जाएगा। निर्धारित अवधि के लिए गठित होंगे। प्रधानमंत्री क्षेत्रीय परिषदों के संयोजक होंगे और उस क्षेत्र के सभी राज्यों के मुख्यमंत्री तथा केंद्र शासित प्रदेश के लेफ्टिनेंट गवर्नर इसके सदस्य होंगे। नीति आयोग के अध्यक्ष उनके नामित प्रतिनिधि इसके अध्यक्ष होंगे। मुख्य कार्यकारी अधिकारी भारत के सचिव स्तर के अधिकारी, इसकी नियुक्ति एवं निश्चित कार्यकाल के लिए प्रधानमंत्री द्वारा की जाएगी। वर्तमान में नीति आयोग की संरचना, नरेंद्र मोदी जी इसके अध्यक्ष हैं, डॉक्टर राजीव कुमार उपाध्यक्ष, कार्यकारी अधिकारी अमिताभ कांत, पूर्णकालिक सदस्य ये ये हैं। योजना आयोग से तुलना, देखिए यहाँ कुछ गड़बड़ी हो गई है तो आप लोग जो है केवल इस पोर्शन को ध्यान नहीं देना है, इसे आप छोड़ दीजिएगा, केवल इधर ध्यान देना है। योजना आयोग से तुलना देख लेते हैं यहाँ। नीति आयोग की आयोग योजना आयोग से तुलना अधिक सहकारी और समावेशी माना जा रहा है। योजना आयोग योजना निर्माण हेतु ऊपर से नीचे की ओर दृष्टिकोण सिद्धांत पर कार्यरत था, जबकि नीति आयोग में नीचे से ऊपर की ओर दृष्टिकोण को अपनाया गया। योजना आयोग मूलतः केंद्र सरकार की एक संस्था है जिसमें राज्यों का प्रतिनिधित्व नहीं था। इसके विपरीत नीति आयोग सहकारी संघवाद के सिद्धांत पर आधारित है। इसमें केंद्र एवं राज्यों दोनों का प्रतिनिधित्व है। राज्यों के प्रतिनिधित्व के कारण यह राष्ट्रीय विकास परिषद के कार्यों का संपादन करने में भी असमर्थ है। नीति आयोग में विशिष्ट क्षेत्रीय मुद्दों के संदर्भ में क्षेत्रीय परिषद से संबंधित राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों के मुख्यमंत्री, उपराज्यपाल सदस्य होंगे के गठन का भी प्रावधान है, जो इस संघवाद की दृष्टि से विशिष्ट से और विशिष्ट बनाता है। योजना आयोग जहां आर्थिक वृद्धि दर लक्ष्यों और रणनीति को निश्चित करता था, वहीं नीति आयोग राज्यों की सलाह से राष्ट्रीय विकास रणनीति निर्धारित करेगा। नीति आयोग की संरचना, इसमें विशेषज्ञों का स्थान दिया गया है, इसे और दक्ष और व्यवहारिक बनाता है। नीति आयोग में योजना आयोग के सलाहकारी और पर्यवेक्षण के कार्यों को तो बनाए रखा गया है, परंतु योजना तैयार करने तथा योजना आयोग द्वारा समर्थित योजनाओं के लिए फंड आवंटन के कार्यकारी कार्यों को इससे नहीं दिया गया। अर्थात यह नीति निर्धारण सलाहकारी संस्था है, कार्यकारी संस्था नहीं है।
भारत में निर्धनता। भारतीय गरीबी और निर्धनता उस स्थिति को कहते हैं जब किसी व्यक्ति को जीवन की निम्नतम आधारभूत आवश्यकताएं, भोजन, वस्त्र और आवास भी उपलब्ध न हो, अर्थात जब मनुष्य अपनी बुनियादी आवश्यकताओं की पूर्ति कर, भी कर पाने में इस, की स्थिति में नहीं होता, तब उसे गरीब की श्रेणी में गिना जाता है। सॉरी। विकासशील देशों के संबंध में पहला वैश्विक गरीबी अनुमान वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 1990 में मिलता है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में गरीबी को परिभाषित करते हुए कहा गया है कि गरीबी निम्नतम जीवन यापन प्राप्त स्तर प्राप्त करने की असमर्थता है, अर्थात जब निम्नतम जीवन यापन स्तर भी प्राप्त नहीं किया जा सके तब उस स्थिति को गरीबी कहते हैं। सैद्धांतिक रूप से गरीबी माप करने के लिए सापेक्ष और निरपेक्ष प्रतिमानों का प्रयोग किया जाता है। सापेक्ष गरीबी सापेक्ष गरीबी सापेक्ष गरीबी स्पष्ट करती है कि विभिन्न आय वर्गों के बीच कितनी भी विषमता है। इसे मापने हेतु सामान्यतः दो विधियों का प्रयोग किया जाता है, लॉरेंज वक्र, गिनी गुणांक। लॉरेंज वक्र, गिनी गुणांक दोनों ही आय की विषमता की माप से संबंधित हैं। लॉरेंज वक्र को 1905 में मैक्स लॉरेंज ने और गिनी गुणी सूचकांक को 1912 में कोरेडो कोरेडो गिनी ने विकसित किया था। लॉरेंज वक्र व्यक्तियों की आय वितरण को रेखा चित्री प्रदर्शित करता है। इसके तहत आय प्राप्तकर्ताओं और उनके द्वारा अर्जित आय की कुल आय में संचयी प्रतिशतता के मध्य रेखाचित्र बनाया जाता है। बनाया गया लॉरेंज वक्र पूर्ण समता, जब आय वितरण समान हो, जिसके जितने पास होगी आय विषमता उतनी ही कम होगी। गिनी गुणांक गिनी गुणांक आय के वितरण की विषमता की माप की सबसे प्रचलित विधि है। लॉरेंज वक्र और पूर्ण समता की रेखा के नीचे क्षेत्रफल पूर्ण समता रेखा के नीचे कुल क्षेत्र के बीच अनुपात है। गिनी गुणांक का अधिकतम मूल्य एक रुपए के बराबर होता है। नोबेल पुरस्कार सम्मानित अर्थशास्त्री प्रोफेसर अमर्त्य सेन ने आय के स्तर तथा उसके वितरण के आयाम को जोड़कर आर्थिक कल्याण की माप के लिए विषमता समायोजित प्रतिव्यक्ति आय धारणा का विकास किया है। निरपेक्ष गरीबी। गरीबों की वास्तविक संख्या के आकलन हेतु न्यूनतम आवश्यकता मानदंड का प्रयोग किया जाता है, अर्थात न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति न कर पाने वाले व्यक्ति को गरीब की संज्ञा दी जाती है। निर्धारित किए गए न्यूनतम उपभोग मानदंड को निर्धनता रेखा कहते हैं। भारत में निर्धनता की मापक हेतु निरपेक्ष प्रतिमान का प्रयोग किया जाता है। भारत में गरीबी निर्धारण के प्रमुख प्रयास। दादा भाई नौरोजी की पुस्तक poverty in and un British rule in India में पहली बार गरीबी के मापन की अवधारणा प्रस्तुत की गई। गरीबी की माप से संबंधित प्रमुख अर्थशास्त्री B M Dandekar, N R Rath, B S Minhas, P D Ojha, Pranab Bardhan, S P Gupta, Suresh Tendulkar, C Rangarajan आदि हैं। भारत में निर्धनता की रेखा निर्धारण का पहला आधिकारिक प्रयास योजना आयोग द्वारा जुलाई उन्नीस सौ बासठ में किया गया। उन्नीस सौ सड़सठ में योजना आयोग द्वारा गठित कार्यदल ने उन्नीस सौ चौहत्तर को आधार वर्ष मानते हुए पहली बार प्रतिदिन न्यूनतम भोजन ऊर्जा के आधार पर गरीबी का निर्धारण किया। इसके अनुसार ग्रामीण क्षेत्र का वह व्यक्ति जो प्रतिदिन 2400 कैलोरी और शहरी व्यक्ति का जो है वो प्रतिदिन इक्कीस सौ कैलोरी भोजन प्राप्त करने में असमर्थ है तो वह गरीब है। योजना आयोग द्वारा देश में गरीबी के माप के लिए उन्नीस सौ नवासी में प्रोफेसर टी टी लकड़वाला की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया, जिसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ तिरानवे में प्रस्तुत की। समिति ने प्रत्येक राज्य के लिए अलग अलग गरीबी रेखा का सुझाव दिया। लकड़वाला समिति के सुझाव पर ग्रामीण शहरी क्षेत्रों के लिए अलग अलग मूल्य सूचकांक अपनाए जाने लगे। लकड़वाला समिति ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए कृषि क्षेत्रों हेतु, कृषि श्रमिकों हेतु उपभोक्ता मूल्य सूचकांक तथा शहरी क्षेत्रों के लिए औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक निर्धारित किया। आगे चलकर योजना आयोग ने भारत में गरीबी हेतु, गरीबी के आकलन हेतु वर्ष 2005 में सुरेश तेंदुलकर की अध्यक्षता में समिति गठित की, जिसने अपनी रिपोर्ट वर्ष नवंबर 2009 में सौंपी। तेंदुलकर समिति ने खाद्य शिक्षा, स्वास्थ्य सेवाओं पर पारिवारिक व्यय को गरीबी मापन का आधार माना। इस समिति ने गरीबी मापन की विधि में यूआरपी यूनिफॉर्म रेफरेंस पीरियड के अंतर्गत 30 दिनों की 30 दिनों की याददाश्त अवधि के भीतर उपभोग व्यय को लिया जाता था के स्थान पर MRP mixed referential reference period को अपनाया। ध्यातव्य है कि एमआरपी के तहत पाँच मदों, कपड़े, जूता, चप्पल, शिक्षा, टिकाऊ वस्तुएँ, संस्थागत स्वास्थ्य को तीन सौ पैंसठ दिन की याददाश्त अवधि के लिए, जबकि शेष मदों को 30 दिन की याददाश्त अवधि के लिए उपभोग व्यय के आंकड़े लिए लिए जाते हैं। इस प्रविधि के प्रयोग द्वारा वर्ष 2011-12 में भारत इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा के नीचे पाई गई। ग्रामीण क्षेत्रों में पच्चीस दशमलव सात प्रतिशत, शहरी क्षेत्रों में तेरह दशमलव सात प्रतिशत आबादी गरीबी रेखा के नीचे पाई गई। 2012 में योजना आयोग ने गरीबी निर्धारण के लिए सी रंगराजन की अध्यक्षता में समिति का गठन किया। समिति ने वर्ष 2014 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। रंगराजन समिति ने ग्रामीण क्षेत्रों के लिए नौ सौ बहत्तर रुपये प्रति व्यक्ति और शहरी क्षेत्रों के लिए चौदह सौ रुपये प्रति व्यक्ति मासिक उपभोग व्यय से कम उपभोग वाले व्यय को गरीबी रेखा के नीचे माना। मतलब अगर आप इतना कमा रहे हैं तो आप गरीब नहीं हैं। गरीबी निवारण कल्याणकारी योजनाएँ, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013। सरकार द्वारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 पारित किया गया, जिसका उद्देश्य देश के प्रत्येक नागरिक को पर्याप्त मात्रा में खाद्यान्न उपलब्ध कराना, उन्हें खाद्य पोषण सुरक्षा व गरिमापूर्ण जीवन जी सकें। इस अधिनियम के अंतर्गत 75 प्रतिशत ग्रामीण आबादी, 50 प्रतिशत शहरी आबादी अर्थात लगभग दो तिहाई आबादी को भोजन का कानूनी अधिकार प्रदान किया गया। अधिनियम के अंतर्गत पात्र परिवारों को सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से तीन रुपये, दो रुपये, एक रुपये प्रति किलोग्राम क्रमशः चावल, गेहूँ, मोटे अनाज की पाँच किलोग्राम मात्रा प्रति व्यक्ति माह सहाय की कीमत पर प्रदान की जाएगी।
अधिनियम में 18 वर्ष से इससे अधिक उम्र की महिलाओं का नाम मुखिया के तौर पर नामित करने, उन्हें नाम, उन्हीं के नाम के राशन कार्ड जारी करने का प्रावधान है। यदि ऐसा नहीं है तो परिवार के सबसे बड़े पुरुष सदस्य को मुखिया के तौर पर नामित करने का प्रावधान है। वर्तमान में यह अधिनियम सभी राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों में क्रियान्वित किया जा रहा है। इक्यासी दशमलव तीन पाँच करोड़ व्यक्ति के लक्षित कवरेज में अस्सी करोड़ व्यक्ति कवर किए जा रहे हैं। अंत्योदय योजना। इस योजना की शुरुआत 25 दिसंबर 2000 को एक करोड़ अति निर्धन परिवारों की रियायती दर पर खाद्यान्न उपलब्ध कराने के उद्देश्य से की गई थी। अंत्योदय अन्न योजना के प्रारंभ में प्रति परिवार प्रति माह 25 किलोग्राम खाद्यान्न का आवंटन किया जाता था, परंतु 1 अप्रैल 2002 से बढ़ाकर इसे प्रति परिवार प्रतिमाह 35 किलोग्राम कर दिया गया। वर्तमान में योजना के तहत भारत के ढाई करोड़ गरीब अर्थात गरीबी रेखा के 38 प्रतिशत परिवारों के प्रतिमाह 35 किलोग्राम अनाज रियायती दर, चावल एवं गेहूँ क्रमशः तीन रुपये दो रुपये पर उपलब्ध कराया जा रहा है। ध्यातव्य है, तीन जून 2009 को अंत्योदय अन्न योजना के अंतर्गत परिवारों की पहचान हेतु मानदंडों में संशोधन किया गया। वर्तमान इसके अंतर्गत सभी बीपीएल परिवारों के एचआईवी पॉजिटिव व्यक्तियों को भी इसमें शामिल किया गया है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन। राष्ट्रीय विकास परिषद ने 29 मई 2007 को आयोजित तिरपनवीं बैठक में खाद्य सुरक्षा मिशन की शुरुआत के लिए एक प्रस्ताव पारित किया, जिसके तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा मिशन अक्टूबर 2007 में प्रारंभ किया गया। योजना का मुख्य उद्देश्य राष्ट्र में खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए गेहूँ, चावल, मोटे अनाज, दालों और वाणिज्यिक फसलों के उत्पादन को बढ़ाना, निजी फार्म पर स्तर पर भूमि की उर्वरता, उत्पादकता का संवर्धन कर किसानों की आत्मविश्वास में वृद्धि, खेत स्तर पर लाभ को बढ़ाना भी इसका प्रमुख उद्देश्य था। इस मिशन के तहत बारहवीं पंचवर्षीय योजना अवधि में 25 मिलियन टन, 10 मिलियन टन चावल, 8 मिलियन टन गेहूँ, 4 मिलियन टन दालें, 3 मीट्रिक टन मोटे अनाज अतिरिक्त खाद्यान्न उत्पादन का लक्ष्य रखा गया था। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना मई 2017 में केंद्र प्रायोजित योजना है। इसमें scheme for agro marine processing and development of agro processing cluster को मंजूरी प्रदान की गई, जिसका 26 मई 2017 को पुनर्नामकरण करते हुए किसान संपदा योजना कर दिया गया। वर्तमान में यह योजना प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के रूप में जाना जा रहा है। यह स्कीम का कार्यान्वयन खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय द्वारा किया जा रहा। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना एक व्यापक पैकेज है, जिसके परिणामस्वरूप खेत से लेकर खुदरा बिक्री केंद्रों तक दक्ष आपूर्ति श्रृंखला प्रबंधन के साथ आधुनिक अवसंरचना का सृजन होगा। इससे देश के में न केवल खाद्य प्रसंस्करण क्षेत्र में वृद्धि को तीव्र गति प्राप्त होगी, बल्कि यह किसानों को बेहतर मूल्य दिलाने तथा किसानों की आय दोगुना करने, विशेष रूप से ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के और भारी अवसर को सृजित करने, कृषि उपज की बर्बादी में कमी लाने, प्रसंस्करण प्रसंस्कृत खाद्य पदार्थों के निर्यात के स्तर को बढ़ाने की दिशा में एक बड़ा कदम होगा।
प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना के अंतर्गत निम्न स्कीमों का कार्यान्वयन किया जाएगा, यथा मेगा खाद्य पार्क, कोल्ड चेन, खाद्य प्रसंस्करण परिभक्षण क्षमताओं का सृजन विस्तार, कृषि प्रसंस्करण, क्लस्टर और संरचना, बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंकेजों का सृजन, खाद्य संरचना गुणवत्ता, आश्वासन संरचना, मानव संसाधन एवं संस्थान है। ध्यातव्य कि बजट 2021-22 में इस योजना है तो 700 करोड़ current का है, इसमें आपको नहीं देखना है कुछ भी। ये कुछ योजनाएं हैं, पूछ लेता है कब लागू की गई। राष्ट्रीय ग्रामीण गारंटी योजना 2006 में, भारत निर्माण कार्यक्रम 2005, अंत्योदय अन्न योजना 2000, जनश्री बीमा योजना 2000, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना 2000, अन्नपूर्णा योजना 2000, जवाहर ग्राम समृद्धि योजना 1999, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वराज योजना उन्नीस सौ निन्यानवे, स्वर्ण जयंती शहर योजना उन्नीस सौ सत्तानवे, रोजगार आश्वासन योजना तिरानवे, प्रधानमंत्री योजना तिरानवे, इंदिरा आवास योजना पचासी, जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी, द्वकरा उन्नीस सौ बयासी, ट्राइसेम उन्नीस सौ उन्यासी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना मनरेगा राष्ट्रपति द्वारा 5 सितंबर 2005 को स्वीकृति प्रदान करने के उपरांत राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना नरेगा का शुभारंभ आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले के 2 फरवरी 2006 से देश के 200 चुनिंदा जिलों में किया गया। वर्ष 2007-8 में इसका विस्तार 130 अतिरिक्त जिलों में कर दिया गया। 1 अप्रैल 2008 को इसका विस्तार जम्मू कश्मीर को छोड़कर देश के सभी जिलों में कर दिया गया। 2 अक्टूबर 2 अक्टूबर 2009 को नरेगा का नाम बदलकर महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना कर दिया गया। मनरेगा का लक्ष्य प्रत्येक ग्रामीण परिवार के वयस्क सदस्य को न्यूनतम 100 दिन का रोजगार उपलब्ध कराना है। अधिनियम के तहत रोजगार हेतु आवेदन प्राप्त होने के दिनांक 15 दिन के भीतर दिनांक से 15 दिन के भीतर रोजगार उपलब्ध कराने की गारंटी प्रभावी हो जाती है। मांग किए जाने की तारीख से 15 दिन के भीतर रोजगार प्रदान न किए जाने की स्थिति में राज्य अधिनियम के अनुसार को उस लाभार्थी को बेरोजगारी भत्ते का भुगतान करना होगा। कार्य गांव के 5 किलोमीटर की परिधि में ही प्रदान किया जाता है। 5 किलोमीटर की अधिक दूरी पर रोजगार प्रदान किए जाने की स्थिति में अतिरिक्त परिवहन और जीवन यापन व्यय को पूरा करने के लिए 10% अधिक वेतन का भुगतान किया जाता है। इस योजना के अंतर्गत कम से कम एक तिहाई महिला लाभार्थियों को रखा जाता है। भारत सरकार की इस मंजूरी दर राज्यवार अधिसूचित करती है। यह उपभोक्ता मूल्य सूचकांक द्वारा यथा निर्धारित मुद्रास्फीति के अनुसार तय की जाती है। भारत सरकार अकुशल शारीरिक श्रम का शत प्रतिशत लागत, सामग्री का पचहत्तर प्रतिशत लागत, कुशल अर्ध कुशल कामगारों के वेतन का पचहत्तर प्रतिशत लागत, कुल प्रशासनिक व्यय का छह प्रतिशत लागत वहन करती है। शेष व्यय राज्य सरकारें वहन करती हैं।
इस अधिनियम में अधिदेश की दिया गया है कि प्रत्येक ग्राम पंचायत से किए गए कार्यों की कुल लागत में मजदूरी व्यय के सामग्री का अनुपात साठ से चाल, साठ अनुपात चालीस प्रतिशत होना चाहिए, चालीस होना चाहिए। सभी कार्यस्थलों पर शिशु गृह, पेयजल, शेड जैसी सुविधाओं की व्यवस्था की जानी चाहिए। वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में इतना करोड़ इसके लिए प्रावधान किया गया। दीनदयाल अंत्योदय योजना। देश के ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले बीपीएल परिवारों के लिए स्वरोजगार उन्मुख आयजनक गतिविधियों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से उन्नीस सौ निन्यानवे में स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना क्रियान्वित की जा रही है। स्वर्ण जयंती ग्रामीण स्वरोजगार योजना की कमियों को दूर करते हुए इसका पुनर्गठन राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के रूप में इसकी औपचारिक शुरुआत तीन जून 2011 को की गई। नवंबर 2015 को इस योजना का नया नामकरण दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीयकरण ग्रामीण आजीविका मिशन किया गया। उद्देश्य गरीबी को कम करने हेतु गरीब परिवारों को लाभकारी योजना रोजगार, कुशल मजदूरी रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना, ग्रामीण को आजीविका में सतत सुधार और कुल व्यक्तिगत लाभार्थियों में पचास प्रतिशत अनुसूचित जाति जनजाति, पंद्रह प्रतिशत अल्पसंख्यक, तीन प्रतिशत शारीरिक रूप से अक्षम लोगों को शामिल किया जाएगा। इसका केंद्र प्रायोजित योजना है। यह इसका कार्यक्रम वित्तीय केंद्र राज्यों को पचहत्तर पच्चीस के अनुपात में, सिक्किम सहित अन्य राज्यों में नब्बे दस के अनुपात में किया जाएगा। आठ जुलाई 2021 तक अद्यतन स्थिति के अनुसार यह मिशन चौंतीस राज्यों के शासित प्रदेशों के 705 जिलों में संचालित है। दीनदयाल अंत्योदय योजना शहरी। अब आगे देखते हैं शहरी का। तो हमारा अगला है दीनदयाल यो अंत्योदय योजना। दीनदयाल अंत्योदय योजना स्वरोजगार एवं कौशल विकास रणनीति के साथ 23 सितंबर 2013 को स्वर्ण जयंती शहरी यो रोजगार योजना के स्थान पर राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन का शुभारंभ किया गया। वर्तमान में वर्तमान में शहरी राष्ट्र राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन को सभी शहरी गरीबों तक विस्तारित करते हुए इसका नाम परिवर्तित कर दीन दयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन कर दिया गया है और इसका कार्यान्वयन आवास एवं शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। इसका उद्देश्य शहरों में लाभान्वित स्वरोजगार एवं कौशल आधारित रोजगार के अवसरों को बढ़ावा देकर शहरी गरीब परिवारों की गरीबी एवं उनकी सुभेद्यता को सुदूर दूर करना है, जिससे वे संपन्न और सम्मानपूर्वक जीवन व्यतीत कर सकें। बारहवीं पंचवर्षीय योजना में जो है सभी जिला मुख्यालय शहरों तथा 2011 की जनगणना के आधार पर एक लाख या अधिक आबादी के अन्य सभी शहरों में लागू किया गया था, किंतु अब इसका विस्तार सभी शहरों तक कर दिया गया है। वित्तीयन की साझेदारी केंद्र तथा राज्यों के मध्य साठ चालीस के अनुपात में होगी, पूर्वोत्तर राज्यों के लिए नब्बे दस के अनुपात में होगी।
इसी वित्तीय वर्ष 2021-22 में इस योजना में तीन हज़ार तीन सौ सत्तानवे दशमलव पाँच ज़ीरो करोड़ रुपए आवंटित किए गए। स्टार्टअप इंडिया, देश के युवाओं को स्वरोजगार हेतु प्रोत्साहन तथा नौ उद्यमों की स्थापना से रोज़गार के अवसर उपलब्ध कराने हेतु प्रधानमंत्री 15 अगस्त 2015 को स्टार्टअप इंडिया की घोषणा किए थे। इसका शुभारंभ 16 जनवरी 2016 को प्रधानमंत्री जी द्वारा किया गया था। भारत के ग्रामीण क्षेत्रों हेतु स्टार्टअप इंडिया अभियान का नाम दीनदयाल उपाध्याय स्वनियोजन योजना रखा गया है। इस योजना के दो मुख्य लक्ष्य हैं। पहला, स्टार्टअप का डिजिटल तकनीकी क्षेत्र से आगे बढ़कर बृहद क्षेत्रों में जैसे कृषि, विनिर्माण, सामाजिक क्षेत्र, स्वास्थ्य, शिक्षा आदि तक विस्तार। वर्तमान के टीयर वन, टीयर टू तथा टीयर थ्री शहरों की ओर फोकस, जिसमें उपशहरी तथा ग्रामीण क्षेत्र भी शामिल हैं। 8 जनवरी 2020 की स्थिति के अनुसार पाँच सौ इक्यावन जिलों में सत्ताईस हजार चौरासी स्टार्टअप को मान्यता दी गई। स्टैंड अप इंडिया देश की उद्यमिता को बढ़ावा देने तथा बड़े पैमाने पर रोजगार सृजन के उद्देश्य से 15 अगस्त 2015 को प्रधानमंत्री जी द्वारा ने एक युगांतकारी योजना स्टैंड अप इंडिया की घोषणा की। इसका शुभारंभ 5 अप्रैल 2016 को बाबू जगजीवन राम जी के जन्मदिवस तथा बाबा भीमराव अंबेडकर के 125वीं जयंती के अवसर पर नोएडा से किया गया। योजना के तीन प्रमुख उद्देश्य हैं। क्या है? पहला, संस्थागत साख संरचना तथा अनुसूचित जाति, जनजाति एवं महिला उद्यमियों की पहुंच को आसान बनाना, जो अब तक इसके लिए अयोग्य समझे गए थे। दूसरा, इन वर्गों को भी देश की आर्थिक समृद्धि में भागीदार बनाना। तीसरा, योजना के माध्यम से ढाई लाख ऋण इच्छुकों को पूरे देश में स्थित एक दशमलव दो पाँच लाख बैंक शाखाओं के माध्यम से लाभान्वित करना। स्टार्टअप स्टैंड अप इंडिया योजना का लक्ष्य देश के सभी वाणिज्यिक बैंकों की प्रत्येक शाखा कम से कम एक अनुसूचित जाति जनजाति वर्ग से तथा एक महिला ऋणग्राही को 10 लाख से 1 करोड़ तक का ऋण किसी नव उद्यम हेतु उपलब्ध कराना है। इस योजना के क्रियान्वयन हेतु सिडबी द्वारा पुनर्वित्त पोषण किया जाएगा। राष्ट्रीय कौशल विकास तथा उद्यमिता नीति 2015 मोदी जी द्वारा अध्यक्षता में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत की प्रथम एकीकृत राष्ट्रीय कौशल विकास तथा उद्यमिता नीति को 1 जुलाई 2015 को मंजूरी दी। 15 जुलाई 2015 को नई दिल्ली में प्रधानमंत्री ने राष्ट्रीय कौशल विकास मिशन का शुभारंभ किया। राष्ट्रीय कौशल विकास उद्यमिता नीति 2015 की जारी की और स्किल इंडिया के लोगो का अनावरण किया। प्रमुख उद्देश्य युवाओं तथा कर्मचारियों का सशक्तिकरण कर उनकी उत्पादकता में वृद्धि करना। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना अध्यक्षता वाले केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 1500 करोड़ रुपए की लागत प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना को 20 मार्च 2015 को मंजूरी प्रदान की। इसे 15 जुलाई 2015 को प्रारंभ किया गया। आगामी चार वर्षों में देश के एक करोड़ युवाओं को प्रशिक्षित करना इस योजना का प्रमुख लक्ष्य है। इस योजना का कार्यान्वयन कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय के अधीन राष्ट्रीय कौशल विकास निगम द्वारा किया जा रहा है। प्रधानमंत्री बीमा सुरक्षा सुरक्षा बीमा योजना भारत सरकार द्वारा समर्थित दुर्घटना बीमा है, जिसकी घोषणा तत्कालीन वित्त मंत्री अरुण जेटली जी ने वार्षिक बजट 2015-16 में किया था। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना का शुभारंभ नरेंद्र मोदी द्वारा 9 मई 2015 को कोलकाता के ऐसे लोगों के नाम से किया जिनके पास किसी तरह कोई जीवन बीमा नहीं है। इस योजना प्रधानमंत्री जन योजना से जोड़ दिया गया। अवधि एक वर्ष, एक जून दो एक जून से इकतीस मई तक होगी। प्रत्येक वर्ष नवीकरणीय नवीकरण हो सकता है। इसमें जो पात्र हैं अठारह सत्तर वर्ष है, समस्त बचत बैंक खाताधारी इस योजना में शामिल होने के पात्र हैं। आधार कार्ड प्राथमिक के लिए वाई के वाई सी होना जरूरी है बैंक खाते के लिए। प्रत्येक लाभार्थी को बारह रुपये प्रतिवर्ष बतौर प्रीमियम देना होगा। दुर्घटना मृत्यु अथवा पूर्ण अपंगता दो लाख रुपए, जबकि आंशिक अपंगता की स्थिति में एक लाख रुपए प्राप्त होंगे। जीवन ज्योति बीमा योजना। जीवन ज्योति बीमा योजना मूल रूप से एक जीवन बीमा पॉलिसी है। सालाना आधार पर या लंबी अवधि के लिए नवीकरण किया जा सकता है। बीमा के अंतर्गत पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर उसे जीवन बीमा कवरेज उपलब्ध कराया जाएगा। मोदी जी द्वारा 9 मई 2015 को इस योजना का शुभारंभ किया गया। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना का उद्देश्य जीवन बीमा को बढ़ावा देने के साथ साथ पॉलिसी धारक की मृत्यु होने पर उसके परिवार को आर्थिक सहायता प्रदान करना है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना 18 से 50 वर्ष आयु के व्यक्तियों को उपलब्ध कराई जाती है। योजना लाभ प्राप्त करने हेतु संबंधित व्यक्तियों का बैंक खाता होना चाहिए। किसी व्यक्ति एक से अधिक बचत खाते उसी बैंक या अन्य बैंकों में हो तो वह सिर्फ एक ही खाते से इस योजना से जुड़ सकता है। लाभार्थी बीमा योजना के तहत सालाना तीन सौ तीस रुपये का भुगतान करना होगा। यह राशि प्रतिवर्ष बीमा धारक के बैंक खाते से काट ली जाएगी। राशि की कटौती उसी बैंक से होगी जहां बीमा शुरू होगी। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में जोखिम कवरेज दो लाख रुपए का है। पॉलिसी धारक की उम्र पचपन वर्ष पूरी होने पर पॉलिसी समाप्त हो जाएगी। राष्ट्रीय जीवन बीमा योजना, स्वास्थ्य जीवन बीमा योजना एक अप्रैल 2018 से प्रारंभ श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार द्वारा गरीबी रेखा के नीचे रहने वाले परिवारों को स्वास्थ्य बीमा कवर प्रदान करने हेतु की गई थी। एक अप्रैल 2015 से इसका क्रियान्वयन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा किया जा रहा है। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना के प्रमुख उद्देश्य प्रमुख उद्देश्य क्या है इसके? स्वास्थ्य आघातों से उत्पन्न वित्तीय स्थित देयता को सुरक्षा प्रदान करना, गरीबी रेखा से नीचे परिवारों तथा असंगठित क्षेत्र के अन्य कमजोर वर्गों के अस्पताल व्यय की पूरी तथा उनकी गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल तक पहुंच सुधार करना। असंगठित क्षेत्र के कामगार जो बीपीएल श्रेणी में आते हैं वे उनके परिवार के सदस्य पांच सदस्यों का परिवार योजना के तहत लाभ के पात्र होंगे। राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना केंद्र सरकार द्वारा प्रायोजित है। सात सौ पचास रुपये रुपये के वार्षिक प्रीमियम की पचहत्तर प्रतिशत राशि का भुगतान केंद्र सरकार द्वारा, पच्चीस प्रतिशत राशि का भुगतान राज्य सरकार द्वारा किया जाता है। पूर्वोत्तर राज्यों जम्मू कश्मीर के संदर्भ में अनुपात नब्बे दस के अनुपात का है। प्रति परिवार प्रतिवर्ष पारिवारिक आधार पर कुल बीमा राशि तीस हजार रुपये है। सभी शामिल बीमारियों के नकद रहित उपचार का प्रावधान है।
अटल पेंशन योजना। अटल पेंशन योजना असंगठित क्षेत्र के कामगारों के लिए एक अति महत्वाकांक्षी सामाजिक सुरक्षा योजना है, जिसकी घोषणा वित्त मंत्री अटल जेट, अरुण जेटली ने पंद्रह सोलह में आम बजट में किया था। प्रधानमंत्री जी ने 9 मई 2015 को इस योजना की औपचारिक घोषणा कोलकाता में की थी। अटल पेंशन योजना 1 जून 2015 को लागू की गई। इसने पूर्व की स्वावलंबन योजना का स्थान ग्रहण किया। सभी बैंक खाता धारक जिनकी आयु अठारह से चालीस वर्ष अटल पेंशन योजना के पात्र हैं। किसी सांविधिक सामाजिक सुरक्षा योजना के सदस्य तथा आयकर दाता इस योजना के तहत अपात्र हैं। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन प्रारंभ होने की आयु साठ वर्ष होगी। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत लाभार्थी की मृत्यु के पश्चात उसके जीवन साथी को पेंशन मिलेगी। तदुपरांत लाभार्थी द्वारा नामित व्यक्ति एक दशमलव सात लाख से आठ दशमलव पाँच लाख तक की राशि प्रदान कर दी जाएगी। अटल पेंशन योजना का संचालन पेंशन निधि विनियामकीय तथा विकास प्राधिकरण द्वारा किया जाएगा। वित्तीय वर्ष 2021-22 में इस योजना हेतु एक सौ तिरपन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन 12 अप्रैल 2015 को प्रारंभ किया गया। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन विशेष रूप से गरीब ग्रामीण गरीबों, कमजोर वर्ग के लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएं सुनिश्चित करने से संबंधित है। राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन सेवा में लगी प्रशिक्षित आशा की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन शुरुआत 2013 में हुई। लक्ष्य सुलभ, वहनीय, गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं की व्यापक सुलभता प्रदान करना। केंद्रीय परियोजनाएं इस प्रकार हैं, इनमें इनका तिथि दी हुई है, ये जो है पूछ लिए जाते हैं परीक्षाओं में कब लागू की गई। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना 24 फरवरी 2019 को, कुसुम योजना 8 मार्च 2019, निर्वाचन बांड योजना 2 जनवरी 2015, जलमार्ग विकास परियोजना 3 जनवरी 2018, राष्ट्रीय पोषण मिशन 8 मार्च 2018। इसी प्रकार प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना 1 जनवरी 17 को, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 8 जनवरी 17, राष्ट्रीय वयस वृद्धि योजना 1 अप्रैल 2017, दरवाजा बंद अभियान 30 मई 17, प्रधानमंत्री वय वंदन योजना 21 जुलाई 2017, स्टार्टअप योजना 16 जुलाई 2017, 2016, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना 1 मई 2016, रोजगार प्रोत्साहन योजना 9 अगस्त 16, प्रधानमंत्री युवा 9 अगस्त 9 नवंबर 16, प्रधानमंत्री सुकन्या समृद्धि योजना 22 जनवरी 15 को, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना 8 अप्रैल 15 को। इस प्रकार ये योजनाएं हैं। स्वच्छ भारत मिशन, इस मिशन की शुरुआत 2 अक्टूबर 2014 को हुई। स्वच्छ भारत मिशन का लक्ष्य ग्रामीण क्षेत्र परिवार को शौचालय की सुविधा प्रदान करते हुए 2 अक्टूबर 19 को भारत में को खुले शौच से मुक्त करना था। मिशन इंद्रधनुष 25 दिसंबर 2014 को केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय ने बच्चों, गर्भवती महिलाओं के टीकाकरण हेतु मिशन इंद्रधनुष का शुभारंभ किया।
मिशन इंद्रधनुष देश भर में उच्च टीकाकरण सुनिश्चित करने के लिए राष्ट्रीय टीकाकरण कार्यक्रम है। मिशन इंद्रधनुष से उन जिलों को विशेष ध्यान दिया जाएगा जहां टीकाकरण कम हुआ है। इस प्रमुख लक्ष्य भारत के सभी बच्चों दो वर्ष तक के और गर्भवती महिलाओं को ऐसी बीमारी सुरक्षित करना जिनसे बचाव संभव है। इसके तहत लगने वाले सात टीके इस प्रकार होंगे: डिप्थीरिया, काली खांसी, टिटनेस, क्षय रोग, पोलियो, हेपेटाइटिस बी, खसरा। इसके अतिरिक्त चयनित राज्यों में जापानी encephalitis, haemophilus influenza type B के टीके भी लगाए जाएंगे। मिशन के पहले चरण कार्यान्वयन सात अप्रैल 2015 से प्रारंभ होगा। अगस्त 2017 तक चार चरणों में आयोजन किया जा चुका है। दो दशमलव पाँच तीन करोड़ से अधिक बच्चों एवं आठ छः दशमलव छः मतलब अड़सठ लाख गर्भवती महिलाओं को टीका लगाया गया। सर्वोच्च प्राथमिकता वाले छह राज्य राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड होंगे। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम बच्चों की स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं के निराकरण के लिए छह फरवरी तेरह को महाराष्ट्र के ठाणे जिले के जनजाति ब्लॉक पालघर में राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम शुरू किया गया। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम भारत के स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के तहत एक पहल के रूप में शुरू किया गया है। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम चार प्रकार की कमियों को लक्षित करता है: जन्मजात विकृति, अल्पता, रोग विकास एवं विलंब विकलांगता। इसके तहत जीरो से छह वर्ष की आयु के सभी बच्चों, ग्रामीण शहरी एक से बारहवीं कक्षा में नामांकित समस्त छात्र छात्राएं लाभान्वित होंगे। प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि योजना। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा योजना की घोषणा 21 जुलाई 15 को की गई। योजना के अंतर्गत सरकार द्वारा उच्च गुणवत्ता वाली जेनरिक दवाइयां बाजार मूल्य कम दाम पर प्रदान की जाएगी। पहल फार्मास्यूटिकल विभाग द्वारा की गई, शुरू की गई है। योजना के तहत आम नागरिक बाजार मूल्य बाजार मूल्य से 60 से 70 प्रतिशत कम कीमत पर दवाएं उपलब्ध कराने के उद्देश्य से पूरे देश में तिरसठ सौ से अधिक जन औषधि केंद्र स्थापित हैं। मलेरिया उन्मूलन राष्ट्रीय रूपरेखा 11 फरवरी 2016 को राष्ट्र केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्री जेपी नड्डा ने राष्ट्रीय मलेरिया उन्मूलन रूपरेखा जारी किया। इसके रूपरेखा में वर्ष 2030 तक मलेरिया के उन्मूलन की भारतीय रणनीति रेखांकित की गई 2030 तक। योजना के निम्न उद्देश्य हैं। निम्न तथा मध्यम श्रेणी के सभी राज्य केंद्रशासित प्रदेशों में 2022 तक मलेरिया का उन्मूलन करना। सभी राज्यों केंद्रशासित प्रदेश जिलों में प्रति एक हजार जनसंख्या पर एक मामले से के से भी कम स्तर पर लाना। इकतीस राज्यों केंद्रशासित प्रदेशों में 2024 तक मलेरिया का उन्मूलन। वर्ष 2007 तक सभी राज्यों केंद्रशासित प्रदेशों में मलेरिया के देशज संचरण को रोकना। 2030 तक देश में मलेरिया मुक्त को दर्जे बरकरार रखना। भारतीय कृषि। भारतीय कृषि एक कृषि प्रधान देश है जिसकी लगभग पचपन प्रतिशत जनसंख्या 2011 की जनगणना का कृषि एवं संबद्ध गतिविधियों से संलग्न है। आर्थिक समीक्षा इक्कीस बीस इक्कीस में चालू कीमत पर जीवीए में कृषि संबद्ध क्षेत्र का हिस्सा 2014-15 में अठारह दशमलव दो प्रतिशत से घटकर उन्नीस बीस में यह सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत हो गया।
यह दिया जा रहा है फसल राज्य और अखिल भारतीय स्तर पर उत्पादन में उनका हिस्सा। तो ये चेंज होता रहता है, ये पुराना अपडेट है, इसलिए आपको इसको जानने की आवश्यकता नहीं है, जो नया है उसमें देखना होगा। भारत में फसल प्रतिरूप, भारत में फसलों का वर्गीकरण फसलों के स्वरूप और ऋतुओं के आधार पर किया गया। फसलों के स्वरूप के आधार पर फसलों को खाद्यान्न तथा गैर खाद्यान्न विभक्त किया गया। खाद्यान्न फसलों के अंतर्गत चावल, गेहूं, बाजरा, मक्का आदि अनाजों के अतिरिक्त दलहनी फसलें उड़द, मूंग, चना आदि शामिल हैं। गैर खाद्यान्न फसलों में तिलहनी फसलें जैसे जैसे तिलहनी फसलें तिलहनी फसलें, वाणिज्यिक फसलें, गन्ना, कपास, जूट फसलें शामिल हैं। ऋतुओं के आधार पर फसलों को तीन भागों में बांटा जाता है, रबी की फसल, खरीफ की फसल और जायद की फसल। रबी की फसल की बुआई नवंबर दिसंबर में की जाती है, जबकि कटाई मार्च अप्रैल में। गेहूं, जौ, चना, मटर, सरसों, आलू रबी की प्रमुख फसलें हैं। खरीफ की फसलों की बुआई जून जुलाई में, कटाई अक्टूबर नवंबर में होती है। इनमें ज्वार, बाजरा, मक्का, चावल, तिल, मूंगफली आदि प्रमुख फसलें हैं। जायद की फसलों को ग्रीष्मकालीन फसलें भी कहा जाता है। इन फसलों को मार्च से जुलाई के मध्य पैदा किया जाता है। इनमें तरबूज, ककड़ी, खीरा आदि आती हैं। भारत में हरित क्रांति 1960 के दशक में उत्पन्न संकट ने परंपरागत कृषि के स्थान पर वैज्ञानिकों ने वैज्ञानिक कृषि अपनाने की प्रेरणा दी। कृषि उत्पाद में वृद्धि के लिए एक व्यूह रचित रचना सृजित की गई, जिसमें उन्नत बीजों, उर्वरक, कीटनाशकों के रणनीतिक उपयोग से कृषि उत्पादन में वृद्धि के लिए रणनीति अपनाई गई। फलतः उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ से कृषि क्षेत्र में एक नई तकनीकी परिवर्तन दौर शुरू हुआ। कृषिगत विकास की नई व्यूह रचना अथवा हरित क्रांति की संज्ञा उसे दी गई। हरित क्रांति से आशय हरित क्रांति से आशय देश के सिंचित असिंचित क्षेत्रों में अधिक उपज देने वाले किस्मों के बीजों द्वारा कृषि उत्पादन में तीव्रतम वृद्धि करना है। विश्व में हरित क्रांति के जन्मदाता नोबेल पुरस्कार विजेता नॉर्मन बोरलॉग थे। भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक सकारात्मक प्रभाव गेहूं, चावल के उत्पादन पर पड़ा। मोटे अनाजों, तलहन, दलहनों के उत्पादन पर इसका प्रभाव सीमित रहा। भारत में हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कृषकों को हुआ। हरित क्रांति से भारत खाद्यान्न समस्या से निजात मिली तथा भारत में खाद्यान्न में आत्मनिर्भर बना। कृषि यंत्रीकरण, जब कृषि कार्यों में पशु शक्ति, मानव शक्ति के स्थान पर बिजली, डीजल, पेट्रोल से चलने वाले यांत्रिक शक्ति का प्रयोग किया जाता तो यह कृषि का यंत्रीकरण कहलाता है। कृषि ऋण, कृषि ऋण कई उद्देश्यों की पूर्ति हेतु लिया जाता है। सामान्यतः इनमें तीन वर्गों में विभक्त किया जाता है: अल्पकालिक ऋण, मध्यकालिक ऋण और दीर्घकालिक ऋण। अल्पकालिक ऋण वे होते हैं, यह वह ऋण है जो कृषकों को मौसमी लागत पूरा करने के लिए प्रदान किए जाते हैं। इसे अल्पकालिक ऋण वे ऋण हैं जो अधिकतम पंद्रह माह की अवधि के लिए लिए जाते हैं। अल्पकालिक ऋण बीजों, उर्वरकों, कीटनाशकों आदि के क्रय हेतु लिए जाते हैं। मध्यकालिक ऋण वह ऋण है जो पंद्रह माह से पाँच वर्ष की अवधि लिए जाते हैं, मध्यकालिक ऋण कहलाते हैं। ये ऋण अस्थायी परिसंपत्तियों के परिसंपत्तियों के सृजन हेतु होता है। फार्म पर औजार की व्यवस्था, दुधारू पशु खरीदने, कुआँ गहरा करने, भूमि सुधार आदि के लिए। अब आता है दीर्घकालिक ऋण। वे क्या होते हैं? वह ऋण जो पाँच से बीस वर्ष की अवधि के लिए लिए जाते हैं, दीर्घकालिक ऋण कहलाते हैं। ये ऋण स्थायी परिसंपत्तियों के सृजन जैसे भूमि क्रय, भूमि पर स्थायी सुधार करने, ट्रैक्टर मशीनों का क्रय, फार्म पर खाद्यान्न ग्रहण, गोदाम, पशुशाला, कुआँ निर्माण आदि के लिए किए जाते हैं। भारत में कृषि ऋण के स्रोत। भारत में कृषि ऋण के दो स्रोत, संस्थागत स्रोत और गैर संस्थागत स्रोत। संस्थागत स्रोतों में सहकारी सरकार, सहकारी समितियाँ, वाणिज्यिक बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक आदि आते हैं। गैर संस्थागत में साहूकार, व्यापार, जमींदार संबंधी आदि आते हैं। सरकार द्वारा कृषकों को प्रदान किए जाने वाला ऋण तकाबी कहलाता है। तकाबी ऋण वह है जो सरकार द्वारा कृषकों को फसल बुआई के समय दिया जाता है तथा फसल कटाई के समय वापस लिया जाता है। सहकारी साख समितियाँ, वे समितियाँ भारत में कृषि ऋण उपलब्ध कराने का प्रमुख स्रोत हैं। भारत में सहकारी समितियों का विस्तार भारतीय सहकारी साख समिति अधिनियम 1904 के बाद अस्तित्व में आया। भारत में सहकारी साख समितियों की स्थापना का प्रमुख उद्देश्य किसानों को वित्तीय आवश्यकताओं का पोषण, उनका साहूकारों के ऋण जाल से संरक्षण रहा है। सहकारी समितियों द्वारा कृषकों को अल्पकालीन, मध्यकालीन, दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है। भारत में सहकारी ऋण ढांचा त्रिस्तरीय है। शीर्ष स्तर पर प्रत्येक राज्य में सहकारी बैंक, जिला स्तर पर केंद्रीय जिला सहकारी बैंक, प्राथमिक स्तर पर कृषि साख समितियाँ होती हैं। प्राथमिक कृषि साख समितियों के गठन का मुख्य उद्देश्य सदस्यों को ऋण प्रदान करने के लिए एक निधि एकत्र करना तथा सदस्यों के स्वावलंबन मितव्ययिता की भावना जागृत करना। जिला सहकारी बैंकों का कार्य निर्देशन समन्वय करने एवं ऋण सुधारों को उपलब्ध कराने के लिए राज्य सहकारी बैंक की स्थापना की जाती है, जो राज्य का शीर्ष सहकारी बैंक होता है। इनके सदस्य केवल केंद्रीय सहकारी बैंक होते हैं, आम लोगों को ऋण नहीं देता। भूमि विकास बैंक। भूमि विकास बैंक द्वारा कृषकों को दीर्घावधि के लिए ऋण प्रदान किया जाता है। भूमि विकास बैंक की स्थापना का उद्देश्य कृषकों को भूमि विकास कार्यों के लिए ऋण उपलब्ध कराना तथा पुराने ऋणों से मुक्ति दिलाना है। भूमि विकास बैंक को बंधक ऋण रखकर उपलब्ध कराता है। भूमि विकास बैंक भूमि को बंधक रखकर ऋण उपलब्ध कराता है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना वित्तीय वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में केंद्र सरकार द्वारा कृषि साख संबंधित समस्याओं के समाधान के लिए किसान क्रेडिट कार्ड योजना शुरू की गई थी। योजना का उद्देश्य किसानों के लिए अल्पकालिक, मध्यकालिक, दीर्घकालिक ऋणों आवश्यकताओं की पूर्ति करना है। योजना के अंतर्गत किसानों को वर्ष भर की कृषि वित्तीय आवश्यकताओं के अनुरूप एक साख का निर्धारण कर दिया जाता है। किसान उस साख सीमा के भीतर वर्ष भर में जितनी बार चाहे उतनी बार धन निकाल सकता है। किसानों को केवल निकाले गए धन पर ही ब्याज भुगतान करना होगा।
कृषि कीमतें, कीमतों के आशय कृषि उत्पादों पर कीमतों से है। प्रमुख कृषि कीमतें मंडी कीमत, सामान्य कीमत, अधिकतम कीमत, वायदा कीमत, वसूली कीमत, निर्गत कीमत, न्यूनतम समर्थन मूल्य, उचित कीमत आदि है। न्यूनतम समर्थन मूल्य को कृषकों के लिए काफी महत्वपूर्ण माना जाता है। किसी भी मंडी में कृषि जिन्सों की जो कीमत होती है उसे मंडी कीमत कहा जाता है। मंडी कीमतें अल्पकालीन कीमतें होती हैं। वस्तुओं के मांग के अनुसार पूर्ति के समन्वय के लिए पर्याप्त समय मिल जाने के बाद जो कीमत मंडी में प्रचलित रहती है वह उसे सामान्य कीमत कहलाती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य, न्यूनतम समर्थन मूल्य का संबंध कृषकों से होता है, जो कृषकों के किसी एक प्रकार के फसल बीमा कीमत होती है। इसके द्वारा सरकार उत्पादक कृषकों को आश्वासन देती है कि खाद्यान्न की कीमत न्यूनतम नियत मूल्य से नीचे नहीं गिरने दी जाएगी। यदि कीमतें न्यूनतम समर्थन मूल्य से नीचे गिरती हैं तो सरकार घोषित न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खाद्यान्नों को क्रय करती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करने का उद्देश्य कृषि जिन्सों की कीमतों में गिरावट से होने वाली हानि से कृषकों की रक्षा करना, कृषकों को निश्चित आय प्राप्त कराना, जिससे कृषि उत्पाद में वृद्धि की प्रेरणा बनी रहे। भारत में तेईस फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य की अनुशंसा कृषि लागत मूल्य आयोग द्वारा की जाती है, जबकि दो अन्य फसलों के साथ केंद्र सरकार कुल 25 कृषि मूल्यों का न्यूनतम समर्थन मूल्य घोषित करती है। न्यूनतम समर्थन मूल्य केंद्र सरकार द्वारा वर्ष में दो बार रबी और खरीफ हेतु घोषित की जाती है। कृषि लागत और मूल्य आयोग 1965 में केंद्र सरकार ने कृषि उत्पादों की न्यूनतम कीमत निर्धारण हेतु के संदर्भ में सुझाव के लिए कृषि कीमत आयोग का गठन किया है। कृषि कीमत आयोग का गठन किया कब किया? 1965 में। ठीक है, जनवरी 1965 में दंतेवाला समिति ने न्यूनतम समर्थन मूल्य का सुझाव दिया। किसने? दांतेवाला समिति ने। शुरू में इसका कार्यकाल तीन वर्ष निर्धारित किया गया था, परंतु बाद में इसको एक स्थायी परामर्शदात्री संस्था दर्जा प्रदान कर दिया गया। 1985 में इसका नाम बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया। कृषि नीति 2000, देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट इसलिए नहीं हुआ है कि देखिए अभी कृषि नीति में तमाम बदलाव हुए। अभी आपने सुना होगा कृषि से संबंधित तीन कानून लाए गए थे जिनको बाद में वापस कर लिया गया। तो हमें वो नहीं देखना, बस यह current से अपडेट रहना है आपको। ये current तो इतना अपडेट नहीं 2000 समय का दे रहा है, इसलिए जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है उन्हीं पे हम ज़्यादा फोकस करते चलेंगे। फिलहाल देख लेते हैं उसमें क्या था, थोड़ा बहुत से निगाह से बस। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय कृषि नीति 2000 की घोषणा की। कृषि इस नीति में कृषि की लाभदायक वृद्धि करने तथा भारतीय कृषि के वैश्वीकरण से उत्पन्न भावी चुनौतियों से निपटने हेतु तो समर्थवान बनाने की शीर्ष प्राथमिकता दी गई। कृषि नीति में क्षेत्र में प्रतिवर्ष चार प्रतिशत की वृद्धि दर प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया। राष्ट्रीय कृषि नीति में कृषि के निजीकरण को बढ़ावा देने, अधिक निवेश करने, मृदा जल जैविक संरक्षण करने आदि प्राथमिकता दी गई। राष्ट्रीय कृषि नीति में ठेके पर खेती कृषि पद्धति को अपनाना, भूमि लीज पर देने की व्यवस्था, तकनीकी हस्तांतरण, पूंजी अंतर्गमन, फसलों को नए बाजार पहुंचाने आदि की रणनीति भी अपनाई गई थी।
राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ नेफेड। नेफेड क्या है देखते हैं। राष्ट्रीय कृषि सहकारी विपणन संघ की स्थापना 2 अक्टूबर उन्नीस में की गई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और राज्यों में इसके कार्यालय हैं, सभी राज्यों में। राष्ट्रीय स्तर पर कृषि उत्पादों का संग्रहण, विपणन व्यापार करता है। कृषि जिंसों का अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भी इसी के द्वारा किया जाता है। नेफेड कृषि वस्तुओं का क्रय विपणन सहकारी समितियों के माध्यम से करता है। भारतीय उद्योग, उद्योगों को किसी प्रकार की अर्थव्यवस्था का आधार माना जाता है, किसी भी प्रकार के। भारतीय अर्थव्यवस्था में उद्योगों का महत्वपूर्ण स्थान है। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार मूल्य मूल्य वर्तमान मूल्यों पर ये बीस इक्कीस में जीवीए क्षेत्र में उद्योग क्षेत्र का योगदान, जीवीए में उद्योग क्षेत्र का योगदान पच्चीस दशमलव आठ प्रतिशत है। उन्नीस सौ इक्यानवे से पूर्व औद्योगिक नीति स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद 6 अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस में तत्कालीन उद्योग और वाणिज्य मंत्री श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने भारत की पहली औद्योगिक नीति की घोषणा की। 1948 में भारत के आर्थिक विकास हेतु मिश्रित अर्थव्यवस्था की संकल्पना को स्वीकार किया गया। 30 अप्रैल 1965 को द्वितीय औद्योगिक नीति प्रस्तुत की गई। इस नीति का प्रमुख उद्देश्य आधारभूत भारी उद्योगों हेतु सुदृढ़ तैयार करना, सुदृढ़ आधार तैयार करना, एकाधिकार प्रवृत्तियों को रोक पर रोक, विकासोन्मुख औद्योगिक सहकारी क्षेत्र का उत्तरोत्तर विकास करना था। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ छप्पन में उद्योगों को तीन समूहों में वर्गीकृत किया गया था। प्रथम वर्ग में सामाजिक महत्व, सामाजिक उपयोगिता, आधारभूत उद्योग, परिवहन, खनिज क्षेत्र में सत्रह उद्योगों को रखा गया था। द्वितीय वर्ग में तेरह उद्योगों को रखा गया था जिनके विकास में सरकार द्वारा भविष्य में उत्तरोत्तर अधिक भाग लेने की व्यवस्था थी। तृतीय वर्ग में शेष सभी उद्योगों को सम्मिलित किया गया था जो प्रथम वर्ग, द्वितीय वर्ग में सम्मिलित नहीं थे। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ पैंसठ व्यवहारिक, प्रगतिशील, विकासोन्मुख रही। इस नीति के माध्यम से न केवल देश में संतुलित और तीव्र गति से औद्योगिकरण को प्रोत्साहन मिला, बल्कि भावी औद्योगिक विकास हेतु देश में बड़े और आधारभूत उद्योगों को सुदृढ़ आधार भी प्राप्त हुआ। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ पैंसठ को भारत में सभी औद्योगिक नीतियों की आधारशिला माना गया। भारत की तीसरी औद्योगिक नीति दिसंबर दो उन्नीस सौ सतहत्तर को राष्ट्रीय उद्योग मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस द्वारा प्रस्तुत की गई। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ सतहत्तर का प्रमुख उद्देश्य औद्योगिक ढांचे में व्याप्त विकृतियों को दूर करना, रोजगार वृद्धि के लिए कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना, आवश्यक उपभोक्ता वस्तुओं के उत्पादन में वृद्धि करना था। औद्योगिक नीति 1977 में लघु कुटीर उद्योग के विस्तार की रणनीति अपनाई गई। 23 जुलाई 1980 में भारत की नई औद्योगिक नीति संसद में प्रस्तुत की गई थी। औद्योगिक नीति 1980 प्रमुख उद्देश्यों उद्देश्य उद्योगों के निवेश की सीमा में वृद्धि, लघु उद्योगों को बड़े उद्योगों की प्रतिस्पर्धा से संरक्षण, औद्योगिक रुग्णता की समस्या का समाधान, वित्तीय प्रबंधन की दक्षता में वृद्धि आदि थे।
नई आर्थिक नीति तीन प्रमुख आयाम है इसमें, निजीकरण, उदारीकरण, वैश्वीकरण। यह उन्नीस सौ इक्यानवे में आई थी। मुख्य क्षेत्र इसके कौन कौन से हैं वो देखते हैं। राजकोषीय नीति, मौद्रिक नीति, मूल्य निर्धारण नीति, विदेश व्यापार नीति, औद्योगिक नीति, विनियोग नीति, सार्वजनिक क्षेत्र की नीति। राजकोषीय नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में मुख्यतः चार कदम उठाए गए। सार्वजनिक व्यय को शक्ति से नियंत्रित करना, कर एवं कर विभिन्न राजस्व को बढ़ाना, केंद्र और राज्य सरकारों पर राजकोषीय अनुशासन लागू करना, अनुदान राशि में कटौती करना। मौद्रिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे के तहत स्फीतिकारी दबावों के लिए प्रतिबंधात्मक उपाय किए गए। सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित क्रियाओं द्वारा दायरा सीमित कर क्रियाओं का दायरा सीमित कर दिया गया। उक्त क्षेत्र में निजी क्षेत्र को अनुमति दी गई। 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने नई औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की घोषणा की। नई औद्योगिक नीति के माध्यम से औद्योगिक लाइसेंसिंग प्रणाली का न्यूनीकरण, औद्योगिक नियंत्रण और नौकरशाही के अनावश्यक हस्तक्षेप को समाप्त करने की रणनीति अपनाई। नई औद्योगिक नीति के प्रमुख उद्देश्य उत्पादन में निरंतर वृद्धि को बनाए रखना, रोजगार के अधिक अवसर सृजित करना, भारतीय उद्योगों की प्रतिस्पर्धात्मक क्षमता में वृद्धि करना तथा भारतीय उद्योगों उत्पादों को अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा के लिए सक्षम बनाना, निजी क्षेत्र को अधिक स्वायत्तता प्रदान करना। सार्वजनिक निजी सहकारी क्षेत्र के सभी उद्योगों को अपने कार्य निष्पादन में सुधार लाने तथा उसके वृद्धि के लिए प्रोत्साहित करना। उप-, उपरोक्त उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में चार प्रमुख नीतिगत कदम उठाए गए। पहला, सार्वजनिक क्षेत्र का संकुचन, लाइसेंसिंग प्रणाली का उदारीकरण, विदेशी निवेश को प्रोत्साहन और एमआरटीपी एक्ट उन्नीस सौ उनहत्तर की समाप्ति। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे में सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित उद्योगों की संख्या को घटाकर मात्र आठ तक कर दिया गया। वर्तमान में केवल दो उद्योग, परमाणु ऊर्जा, रेलवे परिवहन ही सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित हैं। इस नीति में उद्योगों की लाइसेंसिंग व्यवस्था को भी उदार बनाया गया। मात्र अठारह उद्योगों को छोड़कर शेष को लाइसेंस की अनिवार्यता से मुक्त कर दिया गया। वर्तमान में केवल चार उद्योग अल्कोहल युक्त पेय पदार्थ, तंबाकू, उसके उत्पाद, इलेक्ट्रॉनिक्स, एरोस्पेस, रक्षा उपकरण, औद्योगिक विस्फोटक और जोखिम वाले रसायन के लिए ही लाइसेंस अनिवार्य है। नई औद्योगिक नीति के हेतु एकाधिकार प्रतिबंधात्मक व्यापार अधिनियम एमआरटीपी एक्ट के तहत निर्धारित अधिकतम सीमा समाप्त कर दी गई, जिससे उद्योगों का अधिग्रहण, विलय, आधुनिकीकरण किया जा सके। वर्तमान में प्रतिस्पर्धा अधिनियम द्वारा एमआरटीपी एक्ट को प्रतिस्थापित कर दिया गया है। नई औद्योगिक नीति में विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करने हेतु अनेक नीतिगत कदम उठाए गए हैं। ये कोर उद्योग हैं आठ इंपॉर्टेंट होते हैं, इनका जान लेना जरूरी है कौन कौन से, इनमें उतार चढ़ाव आता रहता है समय के साथ, तो इनको अपडेट हमें देखना पड़ता है। बस आप जान लीजिए कि आठ कौन कौन से हैं। तो इनमें कौन कौन से आठ हैं? आपका कोयला है, एक और उद्योग में आता है, कच्चा तेल, प्राकृतिक गैस, रिफाइनरी उत्पाद, उर्वरक, इस्पात, सीमेंट, इलेक्ट्रिसिटी, और एक है हाँ इलेक्ट्रिसिटी, ये जो है इलेक्ट्रिसिटी सबसे लास्ट में जोड़ा गया है। ये प्रमुख आठ कोर उद्योग कहे जाते हैं। निर्यात संवर्धन से आशय ऐसे सभी सरकारी और गैर सरकारी प्रयासों से है जो देश के निर्यात में वृद्धि किए के लिए किए जाते हैं। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत सरकार ने विदेशी विनिमय की समस्या के समाधान के लिए निर्यात संवर्धन पर सुझाव देने हेतु उन्नीस सौ उनचास में गोरवाला समिति का गठन किया था। गोरवाला समिति गोरवाला समिति ने अपनी रिपोर्ट निर्यात संवर्धन के लिए विशिष्ट संगठनों की स्थापना, आयात प्रतिस्थापना की नीति अपनाने की अनुशंसा की। निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र। भारत निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र की स्थापना करने वाला एशिया का प्रथम देश है। भारत में सर्वप्रथम उन्नीस सौ पैंसठ में कांगला में प्रथम ईपीजेड निर्मित हुआ। एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन इसे कहा गया। निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र की स्थापना का मूल उद्देश्य विनिर्मित वस्तुओं को निर्यात को बढ़ावा देना। निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र में माध्यम से चयनित वस्तुओं के विशिष्ट स्तरीय उत्पादन एवं निर्यात हेतु सहायक वातावरण का सृजन करना। विशेष आर्थिक क्षेत्र, स्पेशल ECONOMY जोन, विशेष आर्थिक क्षेत्र घोषणा अप्रैल 2000 में की गई। इसका प्रमुख उद्देश्य देश में उत्पाद और निर्यात में आ रहे अवरोधों को दूर करना, भारत में विदेशी निवेश को प्रोत्साहित करना। वर्ष 2005 में सेज अधिनियम 2005 जो 10 फरवरी 2006 से प्रभावी हुआ। सेज वे क्षेत्र आर्थिक क्षेत्र होते हैं जहां उत्पादन एवं निर्यात को प्रोत्साहन देने हेतु शुल्क, श्रम, मानद कोटा आदि प्रावधानों उदार रुख अपनाया जाता है। भारत का पहला सेज कांडला में विकसित किया गया। 31 अक्टूबर 2020 तक स्थिति के अनुसार भारत में कुल तीन सौ अंठावन विशेष आर्थिक क्षेत्र अधिसूचित किए जा चुके हैं, जिनमें सर्वाधिक छप्पन विशेष आर्थिक क्षेत्र तेलंगाना राज्य में हैं। आयात निर्यात बैंक एक जनवरी उन्नीस सौ बयासी को स्थापित भारतीय आयात निर्यात बैंक का उद्देश्य निर्यातकों आयातकों की वित्तीय आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु सहायता उपलब्ध कराना है। इसकी स्थापना भारतीय निर्यात आयात बैंक उन्नीस सौ इक्यासी के अंतर्गत की गई। विदेशी ऋण। विदेशी ऋण वह ऋण होता है जो विदेशी दाताओं, व्यक्ति, बैंक, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान से लिया जाता है। अवधि के आधार पर विदेशी ऋण को सामान्यतः अल्पकालिक, दीर्घकालिक में विभाजित किया जाता है। अवधि के अतिरिक्त विदेशी ऋण को स्वरूप के आधार पर बहुपक्षीय, द्विपक्षीय, निर्यात ऋण, वाणिज्यिक उधार आदि में विभक्त किया जाता है। विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, एशियाई विकास बैंक आदि संस्थाओं से प्रदत्त ऋण को बहुपक्षीय ऋण कहा जाता है। द्विपक्षीय ऋण सामान्यतः दो सरकारों के मध्य लिया जाता है। जापान द्वारा भारत को दिया गया ऋण। विदेशी सरकार द्वारा किसी अन्य देश के सार्वजनिक उपक्रमों को दिए गए ऋण को इस श्रेणी में शामिल कर दिया जाता है। किसमें? द्विपक्षीय में। वाणिज्यिक उधार के अंतर्गत वाणिज्यिक बैंकों के ऋण, भारत विकास बांड, विदेशी मुद्रा परिवर्तन बांड, विदेशी निवेशक संस्थाओं, ऋण पत्र आदि आते हैं।
वाणिज्यिक ऋण द्विपक्षीय बहुपक्षीय दोनों स्वरूप के होते हैं। खरीदारों आपूर्तिकर्ताओं को प्राप्त ऋण निर्यातक ऋण की श्रेणी में आते हैं। भारत सरकार द्वारा विदेशी निवेश एवं व्यापार को सुगम बनाने से पहले चले आ रहे फेरा उन्नीस सौ तिहत्तर, फेरा क्या है? फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेटरी एक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर के स्थान पे फेमा उन्नीस सौ निन्यानवे, फेमा क्या है? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट उन्नीस सौ निन्यानवे अधिनियमित किया गया। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, भारत में विदेशी निवेश, भारत में विदेशी निवेश प्रत्यक्ष विदेशी निवेश विदेश पोर्टफोलियो के निवेश के रूप में आता है। विदेशी पोर्टफोलियो निवेश क्या है? विदेशी पोर्टफोलियो निवेश स्टॉक एक्सचेंज के माध्यम से किया जाता है। इस निवेश की प्रबंधन में कोई भूमिका नहीं होती, निवेशक की प्रबंधन में कोई भूमिका नहीं होती। पोर्टफोलियो निवेश अस्थिर प्रकृति के होता है, अस्थिरता की स्थिति में पूंजी पलायन का भय बना रहता है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश किसी कंपनी इकाई द्वारा किसी दूसरे देश में स्थित कंपनी या इकाई में किया जाने वाला प्रत्यक्ष निवेश है, जिसके तहत आधुनिक प्रौद्योगिकी, उन्नत प्रबंधन, उत्पाद प्रविधि के नए तरीके प्राप्त होते हैं। एफडीआई दो परिभाषित मार्ग हैं, स्वचलित मार्ग, सरकारी मार्ग। स्वचलित मार्ग को मुंबई मार्ग के नाम से जाना जाता है। स्वचलित मार्ग के अंतर्गत किसी भी प्रकार की पूर्वानुमति की आवश्यकता नहीं होती, परंतु निवेश को आरबीआई के साथ, निवेशक को आरबीआई के साथ पंजीकरण कराना अनिवार्य है। सरकारी मार्ग, सरकारी मार्ग के अंतर्गत निवेशक को आवेदन करना पड़ता है। इस आवेदन पर आर्थिक मामलों का मंत्रिमंडल समिति विचार करता है। 15 दिसंबर 2020 तक आंकड़ों के अनुसार 18-19 में कुल इतना इतना, ये पुराना डाटा है, इसलिए आपको ये जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लेटेस्ट अपडेट डाटा हमें जानना है। सब 19-20 का है, इसमें 22 का हमें देखना है, तो ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है। ठीक है, ये भी 2021 का ही रैंकिंग दिया गया है, 20 का ही कुल मिला के हमें लेटेस्ट देखना है, इसलिए इनके पीछे नहीं पड़ना है। प्रत्यक्ष विदेशी निवेश निषिद्ध क्षेत्र, इनमें भी काफ़ी परिवर्तन अब आ चुका है। लॉटरी, ऑनलाइन लॉटरी, जुआ, कैसीनो, चिट फंड, निधि कंपनी, परिवर्तनीय विकास अधिकारक व्यापार, रियल एस्टेट व्यापार, फार्म हाउस का निर्माण, सिंगा, सिगार, सिगारिलो और सिगरेट, तंबाकू निर्माण, ये सब में निवेश संभव है। प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को आधुनिक भारत के मंदिर की संज्ञा दी। देखिए, ये स्कैन करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, मैंने पूरी कोशिश की साफ है पिक, लेकिन इसमें ब्लर आ रहा है, दो तीन बार किया था। मैं पढ़ते जा रहा हूँ, आप लोगों को स्पष्ट होता जाएगा उम्मीद करता हूँ। अगर सुविधा होगी तो आप लोग बताया कि कमेंट में कि हाँ ये दिक्कत आ रही है, तो उसको हम सुधार करेंगे। भारत में कई सार्वजनिक उद्यमों को वित्तीय स्वायत्तता प्रदान करने हेतु रत्न का दर्जा दिया जाता है। वर्तमान में कंपनियों को तीन प्रकार के रत्नों में बांटा जाता है, महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न। भारत में सार्वजनिक उद्यम कौन कौन है?
भारत कंपनियों को नवरत्न का दर्जा केंद्रीय लोक उद्यम विभाग द्वारा दिया जाता है। तो पहले महारत्न देख लेते हैं। दिसंबर 2009 में केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों के महारत्न दर्जे का सृजन किया गया। महारत्न कंपनी दर्जा उन्हीं कंपनियों को मिलता है। क्या है इसका क्राइटेरिया? तीन वर्षों में, पिछले तीन वर्षों में पाँच हजार करोड़ से अधिक शुद्ध मुनाफा अर्जित किया हो। तीन वर्षों में इनका औसत सालाना कारोबार कम से कम पच्चीस हजार करोड़ रुपए रहा हो। तीन वर्ष की अवधि में इन कंपनियों का नेटवर्थ भी सॉरी औसत पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक रहा हो। कंपनी के पास नवरत्न का दर्जा हो और कंपनी का विदेश में कारोबार हो। महारत्न कंपनियों को पाँच हजार करोड़ रुपए तक के निवेश प्रस्तावों की स्वायत्तता प्राप्त होती है। सेबी के नियमों के तहत न्यूनतम निर्धारित सार्वजनिक शेयरधारिता के साथ भारतीय स्टॉक एक्सचेंज में सूचीबद्ध हो। उपरोक्त आधारों पर 15 दिसंबर 2020 तक 10 सार्वजनिक उपक्रमों को महारत्न का दर्जा दिया जा चुका है। महारत्न कंपनियां कौन-कौन सी? NTPC, ONGC, SAIL, IOC, CIL, भेल, गेल, बीपीसीएल, पीजीसीआईएल, एचपीसीएल। ये पूछे जाते हैं, इसलिए आपको याद रखने की जरूरत है। आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं महारत्न कंपनियों का, तो ये देख लीजिए एक बार, आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद इधर का, तो ये आपके लिए फायदेमंद रहेगा। नवरत्न कंपनियां कौन-कौन है? उन्नीस सौ सत्तानवे में नवरत्न का दर्जा मूलतः नौ कंपनियों के लिए ही सृजित किया गया था। पंद्रह दिसंबर 2020 तक चौदह नवरत्न कंपनियां हो चुकी हैं। नवरत्न का दर्जा प्राप्त करने वाले अपने निवेल मूल्य का तीस प्रतिशत या एक हजार करोड़ रुपए जो कम हो तक निवेश प्रस्तावों पर केंद्र सरकार के पूर्वानुमति के बिना ही निर्णय ले सकते हैं। तो ये क्या कहे जाते हैं? ऐसे महारत्न नवरत्न कंपनियां कही जाएंगी। अब मिनी रत्न देख लेते हैं। मिनी रत्न क्या होते हैं? मिनी रत्न की परिभाषा है, मिनी रत्न योजना का शुभारंभ अक्टूबर 1977 में किया गया था। ठीक है, 15 दिसंबर 2020 तक मिनी रत्न कंपनियों की संख्या चौहत्तर है। मिनी रत्न श्रेणी में बासठ कंपनियों को, जबकि मिनी रत्न दो में बारह कंपनियां हैं। औद्योगिक विकास एवं वित्तीय संस्थाएं। भारत में कृषि के बाद दूसरा सबसे बड़ा रोजगार प्रदान करने वाला उद्योग कपड़ा उद्योग है। मुंबई भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग है। सेंट्रल सिल्क बोर्ड बंगलोर द्वारा जारी आंकड़े के अनुसार वर्ष उन्नीस अठारह उन्नीस में कच्चा सहतूत रेशम उत्पादन में कर्नाटक पहले स्थान, आंध्र दूसरा। पुराना डाटा है, पहले ही बता चुका हूं, इसलिए यहाँ नहीं हमें देखना। आबिद हुसैन समिति लघु उद्योगों में सुधार से संबद्ध है। लघु उद्योग विकास संगठन केंद्रीय औद्योगिक मंत्रालय के अधीन लघु विकास संगठन की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। लघु विकास उद्योग संगठन उद्योगों के संबंध में नीति निर्धारक निर्धारक समन्वय एजेंसी के रूप में कार्य करती है।
राष्ट्रीय लघु उद्योग निगम स्थापना 1955 में हुई थी। मुख्य कार्य किराया क्रम पद्धति पर छोटे उद्योगों को मशीनरी उपलब्ध कराना। भारतीय उद्यमशीलता संस्थान गुवाहाटी में है। राष्ट्रीय उद्यमशीलता लघु व्यवसाय संस्थान नोएडा उत्तर प्रदेश में है। राष्ट्रीय लघु उद्योग विस्तार प्रशिक्षण संस्थान हैदराबाद में है। भारतीय लघु उद्योग विकास संस्थान सिडबी, भारतीय लघु उद्योग विकास bank, small industry development bank of India अपना कार्य 2 अप्रैल 1990 से इसने शुरू किया। भारतीय उद्योग लघु उद्योग विकास बैंक मुख्यालय इसका दिल्ली में है। सभी संस्थाओं के कार्यों में समन्वय स्थापित करने करती है जो लघु उद्योगों के प्रवर्तन से जुटे हैं। भारतीय औद्योगिक वित्त निगम, industrial finance corporation of India स्थापना संविधान के विशेष अधिनियम 1 जुलाई 1948 में की गई। आईएफसीआई का उद्देश्य निजी सहकारी क्षेत्र के उद्यमों को दीर्घकालिक और मध्यकालीन साख उपलब्ध कराना है। भारतीय औद्योगिक साख और निवेश निगम लिमिटेड आईसीआईसीआई स्थापना वर्ष 1955 भारतीय कंपनी अधिनियम के अंतर्गत की गई थी। आईसीआईसीआई कार्य निजी क्षेत्र में स्थापित होने वाले उद्यमों की स्थापना, विकास, आधुनिकीकरण में वित्तीय सहायता प्रदान करना है। औद्योगिक वित्त के क्षेत्र में भारतीय औद्योगिक विकास बैंक भी महत्वपूर्ण भूमिका मह, काफी महत्वपूर्ण है। स्थापना वर्ष उन्नीस में की गई थी। जीर्ण उद्योगों के पुनरुत्थान हेतु वर्ष उन्नीस सौ सत्तासी में औद्योगिक एवं वित्तीय पुनर्निर्माण का बोर्ड का गठन किया गया है। विनिवेश का अर्थ उद्यमों में सरकारी भागीदारी घटाना है। उन्नीस सौ छियानवे में विनिवेश मुद्दे पर समीक्षा सुझाव विनिमय के लिए विनिवेश कमीशन का गठन किया गया। इसकी अध्यक्षता किसने किया था? जी वी रामकृष्ण थे इसके अध्यक्ष। रुग्ण औद्योगिक इकाइयों के विस्थापित श्रमिकों की सहायता तथा पुनर्स्थापन के लिए वर्ष उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय नवीकरण निधि की स्थापना की गई। मेक इन इंडिया कार्यक्रम देश के विश्व देश में विश्व को विश्व का पसंदीदा मैन्युफैक्चरिंग हब बनाकर औद्योगिक विकास की गति तेज करने के लिए मेक इन इंडिया कार्यक्रम 25 सितंबर 2014 को शुरू किया गया। मेक इन इंडिया का लक्ष्य 2022 तक सकल घरेलू उत्पाद में विनिर्माण क्षेत्र की हिस्सेदारी बढ़ाकर 25 प्रतिशत करना है। 2022 तक 100 मिलियन अतिरिक्त रोजगार सृजन करने का भी लक्ष्य रखा गया है। मेक इन इंडिया का प्रतीक उपकरणों से निर्मित शेर है। भारत में बैंकिंग आधुनिक बैंकिंग प्रणाली का शुभारंभ 1770 में बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना से हुई। बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना अलेक्जेंडर एंड कंपनी द्वारा विदेशी पूंजी के सहयोग से हुआ। निवेश क्रम में 1800 निवेश क्रम में 1806 ईस्वी में bank of Bengal bank of Bengal 1840 ईस्वी में बैंक ऑफ बॉम्बे 1843 में बैंक ऑफ मद्रास की स्थापना हुई। इन बैंकों को पेडेसी बैंक कहा गया।
प्रेसिडेंसी बैंक कहा गया, सॉरी। सीमित देयता के आधार पर अवध कमर्शियल बैंक अठारह सौ इक्यासी में भारतीय द्वारा संचालित पहला बैंक था, परंतु पूर्ण रूप से किसी भारतीय का पहला बैंक पंजाब नेशनल बैंक है, जिसकी स्थापना अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। भारतीय रिजर्व बैंक केंद्रीय बैंक के रूप में भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हिल्टन यंग आयोग की अनुशंसा पर 1 अप्रैल 1935 को हुई। 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को इसका राष्ट्रीयकरण किया गया। भारतीय रिजर्व बैंक का प्रधान कार्यालय मुंबई में है। इसके अतिरिक्त भारतीय रिजर्व बैंक के 31 स्थानों पर क्षेत्रीय कार्यालय भी हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के प्रथम गवर्नर और ऑसबॉर्न स्मिथ थे 35 से 37 तक। रिजर्व बैंक के प्रथम भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख थे 11 अगस्त तिरालीस से 30 जून उन्नीस सौ उनचास तक। इन्हीं के कार्यकाल में भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण हुआ। भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्य कार्य देश में मुद्रा एवं साख के प्रसार को नियंत्रित और नियमित करना है। प्रारंभ में भारतीय रिजर्व बैंक आनुपातिक आरक्षित प्रणाली के आधार पर नोटों का निर्गमन करता था, परंतु 1956 में आनुपातिक आरक्षित प्रणाली का परित्याग कर उसके स्थान पर न्यूनतम आरक्षण प्रणाली को अपनाया गया। भारतीय रिजर्व बैंक सभी वाणिज्यिक बैंकों का नियमन और नियंत्रण करता है। भारतीय रिजर्व बैंक में से जमा स्वीकार करना और उनको ऋण देता है बैंकों से। भारतीय रिजर्व बैंक आपातकालीन परिस्थितियों में वाणिज्यिक बैंकों को ऋण और वित्तीय सहायता प्रदान करता है। भारतीय रिजर्व बैंक बैंक की साख सृजन क्षमता का भी प्रबंधन करता है। यह नकद आरक्षण अनुपात को घटा बढ़ाकर बैंकों की तरलता, उनकी साख सृजन क्षमता को प्रभावित करता है। भारतीय रिजर्व बैंक बैंकों की शाखाओं स्थानांतरण बंद करने का भी नियमन करता है। भारत की सभी करेंसी नोटों पाँच, दो, पाँच, दस, बीस, पचास का निगमन भारतीय रिजर्व बैंक करता है। एक रुपए के नोट सिक्के का निगमन वित्त मंत्रालय करता है, भारत सरकार। जुलाई 2011 में देश में 25 पैसे व इससे कम मूल्य के सभी सिक्के प्रचलन में औपचारिक रूप से अमान्य हैं। एक अप्रैल उन्नीस सौ सत्तावन के भारत में दशमलव प्रणाली मुद्रा प्रचलन में है। उभरती अर्थव्यवस्थाओं में भारत का खुदरा साख बाजार चौथे स्थान पर है। 2014 से एक सौ इक्यासी बिलियन से बढ़कर 17 में दो सौ इक्यासी बिलियन डॉलर हो गया। ये बैंक है, उनके प्रकार दिया है: केंद्रीय बैंक, वाणिज्यिक बैंक, सहकारी बैंक। केंद्रीय बैंक आरबीआई है एक। वाणिज्यिक बैंक तीन भागों में बांटे गए पहले, राष्ट्रीय बैंक, सार्वजनिक क्षेत्र बैंक, निजी क्षेत्र के बैंक, विदेशी बैंक और क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। जबकि सहकारी बैंक भी तीन भाग बांटे गए, प्राथमिक सहकारी बैंक, जिला केंद्रीय सहकारी, राज्य सहकारी।
भारतीय मुद्रा का इतिहास। भारत में अठारह सौ इकसठ ईस्वी पूर्व द बैंक ऑफ हिंदुस्तान और the general bank of Bengal Bihar, the bank of Bengal आदि निजी क्षेत्र के बैंकों द्वारा कागज की मुद्रा का निर्गत निर्गत की जाती थी। अठारह सौ इकसठ के बाद पत्र मुद्रा का निगमन भारत सरकार के अधीन किया जाने लगा। आगे चलकर भारत सरकार द्वारा द्वारा पत्र मुद्रा के निगमन का अधिकार भारतीय रिजर्व बैंक को दे दिया गया। भारत की स्वतंत्रता के पश्चात वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीय पत्र मुद्राओं का जॉर्ज षष्ठम के स्थान पर अशोक स्तंभ का चित्र अंकित किया जाने लगा। उन्नीस सौ छियानवे में सभी भारतीय पत्र मुद्रा पर महात्मा गांधी का चित्र अंकित किया जाने लगा। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा निर्मित सभी पत्र मुद्राओं के पैनल पर पंद्रह भाषाओं में मुद्रा का मूल्य लिखा होता, परंतु पैनल के पंद्रह भाषाओं के अलावा इस पर हिंदी एवं अंग्रेजी में भी मुद्रा का मूल्य लिखा होता है। भारत की मुद्रा के प्रतीक रुपया की रचना आईआईटी मुंबई के परास्नातक डॉक्टर उदय कुमार ने की है। 8 नवंबर 2016 को भारत सरकार द्वारा भारतीय मुद्रा के लगभग छियासी प्रतिशत की हिस्सेदारी रखने वाले एक हजार पाँच सौ नोटों का विमुद्रीकरण कर दिया। इन नोटों के बदले 2500 के नए नोट जारी कर दिए गए। विदेशी मुद्रा उनकी मुद्रा उनके नाम दिया है यहाँ पे, जानना जरूरी है, पूछा जाता है क्योंकि बांग्लादेश का टंका, नेपाल में रुपया, इराक में दिनार, इटली में लीरा, थाईलैंड में बहत, वियतनाम में डोंग, ईरान में रियाल। चीन में रेनमिनबी पहले युआन था, जापान में येन, भारत में रुपया, तुर्की में टर्किश लीरा और दक्षिण कोरिया में वान। वान एक झील भी है। भारत में बैंकिंग। भारतीय कंपनी अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन के अंतर्गत पंजीकृत बैंकों को वाणिज्यिक बैंक की संज्ञा दी गई। वाणिज्यिक बैंकों का नियमन संचालन भारतीय बैंक विनिमय अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के अंतर्गत किया जाता है। भारत में वाणिज्यिक बैंकों का वर्गीकरण स्वामित्व एवं संवैधानिकता के आधार पर किया जाता है। संवैधानिक आधार पर वाणिज्यिक बैंकों को अनुसूचित एवं गैर अनुसूचित बैंकों में विभाजित किया जाता है। ऐसे बैंकों को अनुसूचित बैंक की संज्ञा दी जाती है जिसको भारतीय रिजर्व बैंक की दूसरी अनुसूची में रखा गया है। जिन बैंकों को दूसरी अनुसूची में नहीं रखा गया उनको गैर अनुसूचित बैंक कहा जाता है। स्वामित्व के आधार पर बैंकों के सार्वजनिक क्षेत्र, निजी क्षेत्र में विभाजित किया जाता है। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक भारत सरकार के उपक्रम है, जबकि मात्र निजी शेयर धारक बैंक निजी क्षेत्र के बैंक होते हैं। भारतीय स्टेट बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का पहला बैंक 1955 में भारतीय स्टेट बैंक के रूप में आया। सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक में भारत स्टेट बैंक सबसे बड़ा है। जीवन बीमा क्षेत्र में प्रवेश करने वाला देश का पहला वाणिज्यिक बैंक भारतीय स्टेट बैंक है। 15 दिसंबर 2020 तक की स्थिति के अनुसार भारत में 46 विदेशी बैंक हैं। स्वैच्छिक सेवानिवृत्ति योजना को लागू करने वाला सार्वजनिक क्षेत्र का पहला बैंक पंजाब नेशनल बैंक था। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया द्वारा देश का पहला तैरता एटीएम कोच्चि में 9 फरवरी 2004 को लॉन्च किया गया। गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी से एक एक बैंक के रूप में रूपांतरित होने वाला पहला bank Kotak Mahindra bank limited है, जो कोटक महिंद्रा फाइनेंस के रूप में कार्य करता था। बैंकिंग प्रणाली की पुनर्संरचना के संबंध में सुझाव देने हेतु वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में नरसिम्हन कमेटी का गठन किया गया। भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण, बैंक का सामाजिक नियंत्रण भी नीति विफल हो जाने के बाद भारत सरकार ने बैंकों के राष्ट्रीयकरण का निर्णय लिया। पहला चरण 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया, जिनका प्रदत्त पूंजी 50 करोड़ या इससे अधिक थी। वे ये बैंक थे: Central Bank of India, Bank of Baroda, Bank of India, United Commercial Bank. पूछे नहीं जाते, बस जानिए संख्या की 14 थे। दूसरे चरण में 15 अप्रैल उन्नीस सौ अस्सी में छह वाणिज्यिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया। दूसरे चरण के अंतर्गत वे उपरोक्त हैं। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, भारत में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में आर जी सरैया की अध्यक्षता में गठित बैंकिंग आयोग, जून पचहत्तर में गठित नरसिम्हन समिति की अनुशंसा पर की गई। भारतीय क्षेत्र क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना क्रम 2 अक्टूबर 1975 को प्रारंभ हुई। 2 अक्टूबर 1975 को पाँच क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद, गोरखपुर, हरियाणा के भिवानी, राजस्थान के जयपुर, पश्चिम बंगाल के मालदा में की गई। ग्रामीण क्षेत्र बैंक 50 प्रतिशत पूंजी केंद्र सरकार, 15 प्रतिशत पूंजी राज्य सरकार और 35 प्रतिशत पूंजी प्रबंधन बैंक द्वारा लगाया जाता है। वर्तमान में भारत में कुल तिरालीस क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक कार्यरत हैं। विजया बैंक और देना बैंक का विलय बैंक ऑफ बड़ौदा में एक अप्रैल उन्नीस से प्रभावी है। देना बैंक और विजया बैंक। अगस्त उन्नीस में वित्त मंत्री रमन द्वारा दस सार्वजनिक क्षेत्र के आपस में विलय की घोषणा की गई। उनके अनुसार बैंक ऑफ कॉमर्स और United Bank of India, Oriental Bank of Commerce, United Bank of India का पंजाब नेशनल में किया गया। सिंडिकेट बैंक का विलय केनरा बैंक में, आंध्रा कॉर्पोरेशन बैंक का विलय Union Bank of India, Allahabad Bank का विलय इंडिया बैंक में, इंडियन बैंक में किया गया। एक अप्रैल 2020 से विलय प्रभावी हो जाने के बाद भारतीय स्टेट बैंक अतिरिक्त राष्ट्रीय बैंकों की संख्या घटकर ग्यारह हो गई है। नाबार्ड 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को केंद्र सरकार ने कृषि ग्रामीण विकास के लिए अलग से एक पृथक बैंक के रूप में राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना की। National Bank for Agriculture and Rural Development NABARD bank की स्थापना बी शिवरामन समिति की अनुशंसा के आधार पर की गई। राष्ट्रीय कृषि विकास बैंक नाबार्ड देश में कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु वित्त उपलब्ध कराने की शीर्ष संस्था है। नाबार्ड का मुख्यालय कहाँ है? मुंबई में। किसान क्रेडिट कार्ड का आरंभ स्वयं सहायता समूहों को बैंकों से जोड़ने में नाबार्ड की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। किसान क्रेडिट कार्ड योजना की शुरुआत उन्नीस में तत्कालीन वित्त मंत्री यशवंत सिन्हा द्वारा की गई।
बैंकिंग लोकपाल योजना 14 जून उन्नीस सौ पंचानवे संपूर्ण देश में बैंकिंग लोकपाल योजना का शुभारंभ किया गया। बैंकिंग लोकपाल योजना का उद्देश्य बैंकिंग सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार हेतु विरुद्ध शिकायतों के त्वरित और कम व्यय पर समाधान करना है। विदेशी ब्याज दर योजना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में बैंकों के राष्ट्रीयकरण के पश्चात उन्नीस सौ बहत्तर में देश में विभेदी ब्याज दर परियोजना शुरू की गई। विभेदी ब्याज दर परियोजना के अंतर्गत सरकारी क्षेत्र के बैंकों को अपने समग्र जमा पूर्व वर्ष में प्रदत्त ऋणों का एक निश्चित प्रतिशत समाज के कमजोर वर्गों को चार प्रतिशत की ब्याज दर पर देना अनिवार्य कर दिया गया। अन्य प्रमुख संस्थान भारतीय जीवन बीमा निगम की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन में की गई। भारतीय जीवन बीमा निगम मुख्यालय मुंबई में है और भारतीय साधारण बीमा निगम की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में की गई। भारतीय बीमा नियामक विकास प्राधिकरण का मुख्यालय हैदराबाद में है। भारतीय यूनिट ट्रस्ट की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ चौंसठ में लघु बचतों को म्यूचुअल फंड में निवेश को प्रोत्साहित करने के लिए की गई। मुख्यालय मुंबई में है। राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना जुलाई उन्नीस सौ अट्ठासी में की गई। मुख्यालय नई दिल्ली में है। मौद्रिक नीति से अभिप्राय केंद्रीय बैंक के नियंत्रणाधीन उपकरणों के प्रयोग से है, जिससे कि मुद्रा के ऋण की उपलब्धता, लागत तथा उपयोग को नियंत्रित कर मुद्रास्फीति को स्थिर रखते हुए विकास को बढ़ावा दिया जा सके। अन्य शब्दों में किसी केंद्रीय देश की केंद्रीय बैंक द्वारा उस देश में स्थिरता तथा विकास के लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु किए गए मौद्रिक उपायों को मौद्रिक नीति कहते हैं। मौद्रिक नीति के प्रमुख लक्ष्य हैं क्या? तीन, कम और स्थिर मुद्रास्फीति, वित्तीय स्थिरता, समावेशी विकास की प्राप्ति। 20 फरवरी 15 को भारत सरकार आरबीआई के मध्य समझौता हुआ। मुद्रास्फीति के संदर्भ में दो लक्ष्य निर्धारित किए गए। जनवरी 16 तक मुद्रास्फीति की दर 6 प्रतिशत से नीचे लाना और 16-17 तथा आगामी वर्षों मुद्रास्फीति की दर चार प्लस माइनस दो प्रतिशत के स्तर पर बनाए रखना, यानी कि अधिकतम दो जा सके, नीचे भी आए तो दो ही आए। भारतीय रिजर्व बैंक प्रत्येक वित्तीय वर्ष में छह बार प्रत्येक दो माह पर अपनी मौद्रिक और ऋण नीति की घोषणा करता है। कौन करता है? आरबीआई। मौद्रिक नीति के उपकरण। मौद्रिक नीति क्रियान्वयन में प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। प्रत्यक्ष उपकरण वे उपकरण हैं जो मुद्रा की मात्रा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं। C S, C R R, S L R पुनर्वित्त सुविधाएं आती हैं। वे उपकरण जो मुद्रा की मात्रा को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं मौद्रिक नीति के अप्रत्यक्ष उपकरण कहलाते हैं। अप्रत्यक्ष उपकरण कहलाते हैं। इसके माध्यम से साख सृजन प्रभावित किया जाता है। इसमें खुले बाजार की क्रियाएं, रेपो दर, रिवर्स रेपो आदि आते हैं। नगद आरक्षी निधि अनुपात अपनी संपूर्ण जमा देयता, निवल मांग और समय देयताओं की हिस्सेदारी, वह हिस्सेदारी जो अनुसूचित बैंकों को रिजर्व बैंक में नकदी शेष के रूप में रखनी होती है, सीआरआर कहलाता है।
नकद आरक्षित अनुपात के अधिक होने पर साख सृजन क्षमता कम होती है। जब भारतीय रिजर्व बैंक मुद्रा प्रसार करना चाहता है तो सीआरआर में कमी कर देता है। इसके विपरीत मुद्रा संकुचन हेतु नकद आरक्षित अनुपात यानी सीआरआर में वृद्धि कर देता है। सांविधिक तरल अनुपात निवल मांग सम, समय देयता की वह हिस्सेदारी जो बैंकों को सरकारी प्रतिभूतियों, नकदी, स्वर्ण जैसी सुरक्षित और चल आस्तियों में रखना होता है, एसएलआर कहलाता है। एसएलआर बैंकों की तरलता के मध्य विपरीत संबंध पाया जाता है। एसएलआर वृद्धि से तरलता में कमी आती है। रेपो रेट वह नीति दर है जिस पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को अल्पकालिक ऋण उपलब्ध कराता है। यह पुनर्क्रय विकल्प का संक्षिप्त रूप है। रेपो दर के तहत आरबीआई अनुसूचित बैंकों की साख सृजन क्षमता को प्रभावित करता है। रेपो दर के बढ़ने से बैंकों के साख सृजन की क्षमता प्रतिकूल रूप से प्रभावित होगी एवं इसके विपरीत कम रेपो रेट पर साख सृजन की क्षमता में वृद्धि करेगा। रिवर्स रेपो दर। रिवर्स रेपो दर वह दर होती है जो आरबीआई द्वारा वाणिज्य बैंकों को उनके अल्पकालिक जमाओं पर दिया जाता है। यह सदैव रेपो दर से कम होती है। सीआरआर एसएलआर का प्रयोग अर्थव्यवस्था में तरलता की मात्रा को नियंत्रित करने, जबकि रिवर्स रेपो रेपो का प्रयोग साख नियंत्रण हेतु किया जाता है। सीमांत स्थायी सुविधा दर। अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक अपनी अति अल्पकालीन तरलता आवश्यकता की पूर्ति हेतु एसएलआर के बदले एमएसएफआर पर आरबीआई से एक निश्चित सीमा बैंकों की निवल मांग सावध जमाओं का दो प्रतिशत तक ऋण ले सकते हैं। सीमा सीमांत स्थायी सुविधा दर बैंकिंग प्रणाली को प्रत्याश अप्रत्याशित तरलता आघातों से सुरक्षा प्रदान करती है। बैंक दर। बैंक दर वह दर है जिस पर रिजर्व बैंक विनिमय बिलों या अन्य वाणिज्यिक पत्रों खरीदने, पुनर्बट्टा करने को तैयार रहता है। व्यवहारिक रूप से रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंकों को दीर्घकालिक वित्त की उपलब्धता बैंक दर पर करवाता है। बैंक दर एमएसएफ की दर होती है। इस दर के द्वारा रिजर्व बैंक वाणिज्यिक बैंक की साख उपलब्धता साख की लागत को प्रभावित करता है। साख नियंत्रण क्या है? साख नियंत्रण की दो विधियां हैं। पहला परिमाणात्मक साख नियंत्रण, क्वांटिटिव मेजर। परिमाणात्मक साख नियंत्रण विधि के अंतर्गत साख सृजन की मात्रा को प्रभावित किया जाता है। इसका प्रभाव अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों पर पड़ता है, जैसे निम्न उपकरणों का प्रयोग किया जाता है। बैंक दर का, सीमांत स्थायी सुविधा के खुले बाजार की क्रिया, रिवर्स रेपो, रेपो, नकद आरक्षित अनुपात, सांविधिक तरलता आदि। उपरोक्त दरों एवं साख सृजन में ऋणात्मक संबंध होता है।
गुणात्मक साख नियंत्रण क्या है? क्वालिटेटिव मेजर रेशियो। गुणात्मक साख नियंत्रण को चयनात्मक विधि कहा जाता है। इसके अंतर्गत साख के प्रवाह को नियंत्रित किया जाता है। इस विधि के आरबीआई के व्यापारिक बैंकों के आधार के द्वारा अवांछित आर्थिक क्रियाओं हेतु दिए गए ऋण को हतोत्साहित करती है, जबकि वांछित गतिविधियों की ओर साख के प्रवाह को प्रोत्साहित करती है। इसके अंतर्गत निम्नलिखित तरीके प्रयुक्त होते हैं: न्यूनतम सीमा या मार्जिन निर्धारण, नैतिक दबाव, साख मानदंड का निर्धारण। अब देखते हैं खुले बाजार की क्रियाएं वे क्या हैं। टॉपिक है साख नियंत्रण। तो साख नियंत्रण के बारे में देखते हैं कैसे। साख नियंत्रण की दो विधियां हैं। पहला परिमाणात्मक विधियां, इसको देखिए अभी आ, मैंने बता दिया था, फिर से रिपीट हो रहा है, तो पहले यहाँ से देखते हैं। खुले बाजार की प्रक्रिया, खुले बाजार की प्रक्रिया देखते हैं। खुले बाजार की प्रक्रिया क्या है? ओपन मार्केट ऑपरेशंस। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जब मुद्रा बाजार में सरकारी हुंडियों के क्रय विक्रय के द्वारा देश में मुद्रा बाजार तथा वाणिज्यिक बैंकों पर नियंत्रण किया जाता है तो इसे खुले बाजार की प्रक्रियाएं या क्रियाएं कहा जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक को जब बाजार में व्याप्त मुद्रा को निकालना होता है, यानी कि ज़्यादा लगती है, या कम करना होता है, ज़्यादा अगर लगती है, तो खुले बाजार का प्रयोग करती है। वर्तमान में ये प्रमुख रेपो, रिवर्स रेपो, बैंक दर ये सारी हैं। ये current में हमें अपडेट रहना पड़ता है क्योंकि हर जो है तिमाही पे आरबीआई द्वारा जारी की जाती है। तो ये अक्टूबर 2021 का है जो हमारे किसी काम का नहीं है। आगे देखते हैं यहाँ पे मुद्रास्फीति और मुद्रा संकुचन। जब मुद्रास्फीति क्या है? जब मुद्रा के मूल्य में कमी के सामान्य मूल्य स्तर बढ़ जाता है, जब मुद्रा के मूल्य में कमी होने से सामान्य मूल्य स्तर मूल्य स्तर बढ़ जाता है तो इसे मुद्रास्फीति कहा जाता है। मुद्रास्फीति को मुद्रा प्रसार भी कहा जाता है। मुद्रा प्रसार की स्थिति में मुद्रा की मात्रा आवश्यकता से अधिक नोट निगमन के कारण मुद्रा प्रसार बढ़ जाती है, जबकि वस्तुओं और सेवाओं की मात्रा उसकी तुलना में कम रहती है। मुद्रास्फीति में सामान्य मूल्य स्तर बढ़ जाता है। कीमत स्तर में प्रत्येक वृद्धि मुद्रास्फीति नहीं होती है। मुद्रास्फीति उत्पन्न होने के दो कारण हैं: मांग, मौद्रिक आय में वृद्धि, पूर्ति, उत्पादन में कमी। मौद्रिक आय में वृद्धि सरकार की मौद्रिक नीति, घाटे की अर्थव्यवस्था, गैर विकासात्मक व्ययों में वृद्धि, मुद्रा के चलन वेग में वृद्धि तथा व्यापारिक बैंकों की साख नीति में परिवर्तन, करों में छूट, ऋण वसूली में ढील, पुराने ऋणों का भुगतान, विदेशी पूंजी का आयात, वित्तीय अव्यवस्था आदि कारणों से होता है। जबकि उत्पादन में कमी के प्रमुख कारण औद्योगिक अशांति, सरकार की अदक्ष व्यापार नीति, कच्चे माल का अभाव, संग्रहण की प्रवृत्ति, अदक्ष उत्पादन ढांचा आदि।
मुद्रा संकुचन या अवस्फीति क्या है? मुद्रा संकुचन मुद्रा संकुचन या अवस्फीति, मुद्रा संकुचन अथवा अवस्फीति मुद्रास्फीति की विपरीत स्थिति है। अवस्फीति की स्थिति में मुद्रा के मूल्य में वृद्धि होती है और वस्तुओं सेवाओं की कीमतों में गिरावट आती है। इसका कारण मौद्रिक आय उत्पादन मात्रा में असंतुलन होना है। जब जब मौद्रिक आय उत्पादन की मात्रा से कम होती है और इसके कारण मूल्य नीचे गिरने लगता है तो इसे अवस्फीति कहा जाता है। मुद्रा स्फीति तथा मुद्रा संकुचन का विभिन्न वर्गों क्षेत्रों पर पड़ने वाला प्रभाव। इधर वर्ग क्षेत्र एक तरफ दिया गया है, मुद्रा स्फीति, मुद्रा संकुचन का प्रभाव। तो देख लेते हैं इसको थोड़ा सा। उपभोक्ता पर मुद्रा स्फीति का प्रभाव हानि होती है। मुद्रा संकुचन का प्रभाव क्या पड़ता है? उससे लाभ होता है। ऋणी को मुद्रा स्फीति में लाभ होता है जबकि मुद्रा संकुचन में हानि होती है। ऋणदाता को लाभ होता है जबकि मुद्रा संकुचन में हानि होती है। स्थिर आय वर्ग में हानि होती मुद्रा स्फीति में, संकुचन में लाभ होता है। परिवर्तित परिवर्तनशील आय वर्ग में मुद्रा स्फीति में लाभ होता है, मुद्रा संकुचन में हानि होती है। सार्वजनिक बचत में मुद्रा स्फीति में कमी होती है, संकुचन में वृद्धि होती है। सार्वजनिक व्यय में मुद्रा स्फीति में वृद्धि और संकुचन में कमी। आयात में वृद्धि और कमी, निर्यात में कमी और संकुचन में वृद्धि। रोजगार में मुद्रा स्फीति में वृद्धि जबकि संकुचन में कमी। तो यह एक चार्ट है, आप इसे देखते जाइए। करारोपण में मुद्रास्फीति में वृद्धि होती है, मुद्रा संकुचन में कमी आती है। उत्पादन, व्यापारी, किसान आदि को मुद्रास्फीति से लाभ होती है, मुद्रा संकुचन से हानि होती है। पेंशन भोगी को मुद्रास्फीति से हानि होती है जबकि मुद्रा संकुचन से लाभ होता है। तो यहाँ पर अब देखते हैं मुद्रा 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 संस्फीति देखते हैं। संस्फीति जब अत्यधिक मुद्रा संकुचन के कारण अर्थव्यवस्था में जड़ता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है तो अर्थव्यवस्था को इन दुष्परिणामों से बचाने के लिए कृत्रिम मुद्रास्फीति का सहारा लिया जाता है। इसी को मुद्रा संस्फीति कहते हैं। मुद्रा संस्फीति के अंतर्गत रणनीतिक कदम के तहत अर्थव्यवस्था में मुद्रा तथा साख की मात्रा धीरे धीरे बढ़ाई जाती है, जिससे सामान्य कीमत स्तर में वृद्धि की जा सके। मुद्रा अपस्फीति, जब मुद्रास्फीति के दुष्परिणामों को दूर करने के लिए जानबूझकर मुद्रा की मात्रा कम की जाती है तो मुद्रा अपस्फीति कहते हैं। मुद्रा अपस्फीति में मुद्रा की मात्रा को जानबूझकर धीरे धीरे कम किया जाता है, जिससे कीमत स्तर में कमी होने लगती है।
स्टैगफ्लेशन। स्टैगफ्लेशन मुद्रास्फीति की वह स्थिति है जिसमें मूल्य वृद्धि के साथ आर्थिक निष्क्रियता तथा बेरोजगारी की स्थिति विद्यमान रहती है। अवमूल्यन। अवमूल्यन क्या है? अवमूल्यन से आशय किसी देश द्वारा अपनी मुद्रा के बाह्य मूल्य को किसी अन्य देश की मुद्रा के सापेक्ष जानबूझकर कम करने से होता है। मुद्रा अवमूल्यन के उद्देश्य क्या है? उद्देश्य प्रतिकूल भुगतान शेष की स्थिति में सुधार लाना, निर्यात को प्रोत्साहित, आयात को हतोत्साहित करना, विदेशी पूंजी आकर्षित करना, विदेशी मुद्राओं की कालाबाजारी को रोकना आदि। अवमूल्यन के कारण देश की मुद्रा का बाह्य मूल्य कम हो जाता है, जिससे विदेशियों के लिए उस देश की वस्तुएँ सस्ती हो जाती हैं। वस्तुओं के सस्ती होने के कारण पहले की तुलना में उतनी ही राशि में अधिक वस्तुएँ खरीदी जाती हैं। इस प्रकार अवमूल्यन करने से देश का निर्यात प्रोत्साहित होता है। अवमूल्यन से अवमूल्यन से अवमूल्यन करने वाले देश के लिए आयात महँगा हो जाता है, क्योंकि उसकी मुद्रा के बाह्य मूल्य में कमी हो गई है। इससे आयात हतोत्साहित होता है। अवमूल्यन का आंतरिक मूल्य स्तर अथवा मुद्रास्फीति पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अवमूल्यन की सफलता के लिए आवश्यक है जिस देश की मुद्रा सापेक्ष अवमूल्यन किया गया है उस देश द्वारा अपनी मुद्रा का अवमूल्यन नहीं किया जाए, अन्यथा अवमूल्यन का कोई लाभ नहीं मिलेगा। अवमूल्यन की सफलता के लिए आवश्यक है कि आयातों तथा निर्यातों की मांग लोचदार होनी चाहिए। देश में वस्तुओं के उत्पादन एवं वितरण पर कोई प्रतिबंध नहीं होना चाहिए। भारत में अब तक तीन बार उन्नीस सौ उनचास में, उन्नीस सौ छाछठ में, उन्नीस सौ इक्यानवे में मुद्रा अवमूल्यन किया जा चुका है। जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में भारतीय मुद्रा के अवमूल्यन के कारण प्रतिकूल भुगतान शेष, विदेशी विनिमय कोष की समाप्ति, रुपए की गिरती कीमत, निर्यात प्रोत्साहन आदि थे। वर्ष उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में उदारीकृत विनिमय प्रबंधन प्रणाली लम्स लागू किया गया, जिसके अंतर्गत रुपए को व्यापार खाते में आंशिक परिवर्तनीय बनाया गया। उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे में रुपयों को खा, व्यापार खाते में पूर्णतया परिवर्तनीय बना दिया गया। उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में रुपये को चालू खाते में पूर्ण परिवर्तनीय बना दिया गया। पूर्ण परिवर्तन रुपये पूंजी खाते का परिवर्तनीयता पर सुझाव देने के लिए तारापोर समिति का गठन किया गया, जिसने वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। रिपोर्ट में पूंजी खाते पर रुपए की परिवर्तनीयता क्रमिक ढंग से लागू करने का सुझाव दिया। भारतीय वित्तीय प्रणाली। भारतीय वित्तीय प्रणाली के दो अंग हैं, मुद्रा बाजार और पूंजी बाजार। मुद्रा बाजार देखते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के अनुसार मुद्रा बाजार वह बाजार होता है जिसमें अल्पकालीन एक वर्ष से कम मौद्रिक संपत्तियों का क्रय विक्रय किया जाता है। मुद्रा बाजार में मुद्रा का नकदी लेन देन नहीं, बल्कि विनिमय पत्रों, प्रतिज्ञा पत्रों, अल्पकालिक सरकारी प्रतिभूतियों का व्यवसाय किया जाता है। इन अल्पकालिक बिलों को समीप मुद्रा कहा जाता है, नियर मनी की संज्ञा दी जाती है।
भारतीय मुद्रा बाजार संगठित असंगठित दोनों प्रकार का है। संगठित मुद्रा बाजार के अंतर्गत भारतीय रिजर्व बैंक, भारतीय स्टेट बैंक, वाणिज्य बैंक, विदेशी बैंक, बीमा कंपनियां, अर्ध सरकारी संस्थाएं, मिश्रित पूंजी कंपनियां आती हैं। संगठित मुद्रा बाजार पर भारतीय रिजर्व बैंक का प्रभावपूर्ण नियंत्रण रहता है, जबकि असंगठित भाग पर भारतीय रिजर्व बैंक के नियंत्रण से मुक्त है। भारतीय मुद्रा बाजार के संगठित क्षेत्र में मांग मुद्रा बाजार, राजकोषीय बिल, वाणिज्य बिल, व्यापार मुद्रा बाजार, म्यूचुअल फंड आदि आते हैं। असंगठित मुद्रा बाजार में देसी बैंकर, सूदखोर, व्यापारी आदि आते हैं, जो अल्पकालीन आवश्यकताओं हेतु वित्त प्रपत्र प्रदान करते हैं। असंगठित क्षेत्र का सर्वाधिक प्रचलित प्रपत्र हुंडी है। Treasury bill, ad hoc treasury bill, वाणिज्यिक पत्र, जमा प्रमाण पत्र आदि मुद्रा बाजार के उपकरण हैं। भारतीय मुद्रा बाजार का नियमन आरबीआई द्वारा किया जाता है। अब देखते हैं पूंजी बाजार। पूंजी बाजार में मध्यम अवधि, दीर्घावधि अवधि निधियां एकत्र की जाती हैं। भारतीय पूंजी बाजार का नियमन सेबी द्वारा किया जाता है। पूंजी बाजार दो स्वरूप होते हैं, प्राथमिक बाजार, द्वितीयक बाजार। जब कोई व्यक्ति सीधे कंपनी से उसके शेयर ऋण पत्र खरीदता है अथवा कोई कंपनी जब सीधे जनता से धन प्राप्त करती है तो इसे प्राथमिक बाजार कहा जाता है। द्वितीयक बाजार शेयर बाजार या स्टॉक एक्सचेंज होता है, जहां पहले से दर्ज विभिन्न कंपनियों के अंश पत्रों प्रपत्रों का क्रय विक्रय किया जाता है। स्टॉक एक्सचेंज वह संगठन है जहां पर विभिन्न प्रकार की प्रतिभूतियों और ऋण पत्रों का क्रय विक्रय किया होता है। भारत का सबसे पुराना stock exchange Bombay stock exchange है। इसकी स्थापना 1875 में की गई थी। बीएसई द्वारा 30 कंपनियों के शेयर पर आधारित सेंसेक्स सूचकांक है, जिसका पूरा नाम बीएसई सेंसिटिव इंडेक्स है। ये है, ठीक है। इसके पश्चात फेरवानी समिति की अनुशंसा पर उन्नीस सौ बानवे में राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना की गई। किसके पे? फेरवानी समिति की अनुशंसा पे। राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज द्वारा अप्रैल उन्नीस सौ छियानवे में निफ्टी सूचकांक की शुरुआत की गई, जिसमें 50 प्रतिभूतियां शामिल हैं, लिस्टेड हैं 50 कंपनियां। राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज का मुख्यालय दिल्ली में है। भारतीय प्रतिभूति एवं नियमन विनियमन बोर्ड यानी कि सेबी, भारतीय प्रतिभूति विनिमय board, security and exchange board of India की स्थापना भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के द्वारा 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई। सेबी को म्यूचुअल फंडों एवं स्टॉक मार्केट के नियंत्रण और विनिमय का अधिकार है। सेबी का मुख्यालय मुंबई में है, जबकि इसके क्षेत्रीय कार्यालय कोलकाता, अहमदाबाद, दिल्ली, चेन्नई में हैं। किसी भी शेयर बाजार को मान्यता प्रदान करना सेबी का काम है। प्रमुख शेयर बाजार है विश्व के, कभी-कभी पूछ लेता है, इसलिए जानना जरूरी है। कोरिया को कोस्पी कहा जाता है, वहां का शेयर सूचकांक। चीन का एसएसई, टोक्यो का निक्कई, ताइवान का टाइक्स, थाईलैंड का सेट, जर्मनी का मिडमेडेक्स, ब्राजील का बोवेस्पा, यूएसए का नास्डाक नैस्डैक है, सिंगापुर का सिमेक्स या स्ट्रेट्स टाइम्स, मैक्सिको का बोल्सा, इंग्लैंड का F T S E hundred, Hong Kong का हैंग सेंग है। भारत में प्रतिभूति बैंक नोट मुद्रणालय, भारत में प्रतिभूति पत्र, मुद्रा, सिक्कों आदि के मुद्रण का दायित्व भारतीय प्रतिभूति मुद्रण और मुद्रा निर्माण limited S P M C I L का है। इसकी स्थापना जनवरी 2006 में वित्त मंत्रालय के अधीन नई दिल्ली में की गई। निगम के तहत भारत के नौ प्रतिष्ठित हैं, प्रतिष्ठित प्रतिष्ठान हैं, चार टकसाल, चार बैंक नोट प्रतिमुद्रणालय, एक प्रतिभूत पेपर मिल शामिल हैं। Security paper mill Hoshangabad Madhya Pradesh में है। इसको उन्नीस सौ अड़सठ में स्थापित किया गया था। इसमें विभिन्न प्रकार के सिक्योरिटीज पेपर का उत्पादन किया जाता है। Security printing printing press printing press, stamp paper, सभी तरह के postal stamp, passport, visa, cheque, परिचय पत्र, बैंक नोट आदि की छपाई यहाँ होती है। ठीक है, भारत के चार bank note security printing press हैं। कहाँ कहाँ हैं? पहला है आपका महाराष्ट्र के नासिक में, इसकी स्थापना 1988 में किया गया था। दूसरा है देवास मध्य प्रदेश में, इसकी स्थापना 1974 में हुई। मुद्रणालय में बैंक नोटों के अलावा उच्च गुणवत्ता की स्याही का भी उत्पादन किया जाता है। भारतीय प्रतिभूति मुद्रणालय नासिक की स्थापना 1925 में, हैदराबाद की स्थापना 1982 में। हैदराबाद की नहीं, प्रतिभूति मुद्रणालय हैदराबाद। उपरोक्त में अतिरिक्त बैंक नोट छपाई है तो रिजर्व बैंक की एक सब्सिडरी कंपनी है। भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण प्राइवेट लिमिटेड बेंगलुरु, स्थापना उन्नीस सौ पचानवे में की गई। इस कंपनी के अधीन दो प्रिंटिंग प्रेस हैं, एक मैसूर कर्नाटक उन्नीस सौ छियानवे में, बैंक नोट प्रेस सालबोनी पश्चिम बंगाल उन्नीस सौ छियानवे। टकसाल, भारत में चार टकसाल हैं जहां सिक्कों की ढलाई होती है। ये हैं मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता और नोएडा में। भारतीय लोक वित्त, भारतीय लोक वित्त के बारे में क्या है यहाँ? बजट। भारत में बजट प्रणाली, देखिए बजट से इसमें current भी कुछ दिया हुआ है तो हमें नहीं जानना, आ, क्योंकि अभी इस बार अगर आप लोग पेपर दे रहे हैं या कोई एग्जाम दे रहे हैं, हमारे इसी चैनल पे edushala पे ही बजट का एक अलग से पेपर तैयार किया गया है, आ, जो अगर बिहार के कोई बिहार देना चाह रहे हैं तो उनके लिए वो इम्पोर्टेंट है ही। उसके अलावा बजट विशेष लाया जाएगा अलग से, तो आप उसको पढ़ के यहाँ अपडेट कर सकते हैं। लेकिन ये पुराना था इसलिए कुछ चीज़ें छोड़ दी जाएंगी, केवल ट्रेडिशनल पार्ट यहाँ हम कवर करेंगे। भारत में बजट प्रणाली के संस्थापक जेम्स विल्सन को माना जाता है। जेम्स विल्सन ने पहली बार 1860 में वायसराय कैनिंग की कार्यकारिणी परिषद में प्रथम बजट प्रस्तुत किया था। संविधान में अनुच्छेद 112 के अंतर्गत राष्ट्रपति को यह कर्तव्य सौंपा गया है कि वह प्रत्येक वित्तीय वर्ष, जो कि 1 अप्रैल से 31 मार्च तक चलता है, केंद्र सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्ययों का एक विवरण संसद के सामने रखवाएगा। इसे वार्षिक वित्तीय विवरण केंद्र सरकार का बजट कहा जाता है।
संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं हुआ है, वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का उल्लेख हुआ है। राज्य सरकारों की बजट के संबंध व्यवस्था अनुच्छेद 202 में की गई है। एकवर्थ कमेटी की सिफारिश के आधार पर वर्ष 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया। 21 सितंबर 2000 को 16 को भारत सरकार ने रेल बजट को आम बजट में ही सम्मिलित कर दिया। इस प्रकार बानवे वर्षों तक चली आ रही रेल बजट की प्रथा समाप्त कर दी गई। एक फरवरी 2017 को भारत संयुक्त बजट पेश किया। भारत में स्वतंत्र भारत का पहला बजट 26 नवंबर 1947 को हमारे पहले वित्त मंत्री आर के षडमुख चेट्टी द्वारा पेश किया गया था। भारत में बजट सामान्यतः निम्नलिखित अनुमानों को व्यक्त करता है। विगत वर्ष की वास्तविक आय और प्राप्तियां प्राप्तियां एवं व्यय, चालू वित्त वर्ष के बजट अनुमान और संशोधित अनुमान, आगामी वर्ष के प्रस्तावित बजट अनुमान। भारत में प्रस्तुतिकरण का संबंध तीन वर्षों के आंकड़े से होता है। बजट सरकार के राजकोषीय नीति से संबंधित होता है। केंद्रीय बजट देखिए यहाँ पे है, यही बताया कि ये पुराना डाटा है, इसलिए हम आगे बढ़ जाएंगे सीधे। कुछ कुछ जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है उनको केवल देखते जाएंगे। राजकोषीय नीति आर्थिक नीति का प्रमुख घटक है, जिसके अंतर्गत सार्वजनिक व्यय, करारोपण, सार्वजनिक ऋण, हीनार्थ प्रबंधन से संबंधित नीतियां होती हैं। राजकोषीय नीति के तहत सरकार द्वारा की गई दर को कम करने, आधार को विस्तृत करने, कर आधार को, सार्वजनिक व्यय पर नियंत्रण रखने, सार्वजनिक ऋण को कम रखने के लिए आवश्यक कदम उठाए जाते हैं। राजकोषीय उत्तरदायित्व की आवश्यकता के मद्देनजर 2003 में संसद ने राजकोषीय उत्तरदायित्व तथा प्रबंधन अधिनियम एफआरबीएम एक्ट पारित किया, जो राजकोषीय घाटे के नियंत्रण के लिए कानूनी बाध्यता का प्रावधान करती है। राजकोषीय उत्तरदायित्व तथा प्रबंधन बजट अधिनियम सरकार के राजकोषीय घाटे को जीडीपी के तीन प्रतिशत के पोषणीय सीमा तक लाने के लिए उत्तर का के लिए उत्तरदायित्व प्रदान करता है। राजकोषीय नीति के उद्देश्य क्या होते हैं? संसाधनों की गतिशीलता के माध्यम से विकास, संसाधनों का कुशल आवंटन, मूल्य स्थिरता, मुद्रास्फीति का पर नियंत्रण, रोजगार सृजन, संतुलित क्षेत्रीय विकास, पूंजी निर्माण आदि। राजकोषीय नीति के उपकरण क्या है? करारोपण, सार्वजनिक व्यय, सार्वजनिक ऋण, नई मुद्रा का निर्गमन। करारोपण कर सरकार को दिया जाने वाला अनिवार्य भुगतान है, जिसके बदले करदाता को कोई क्षतिपूर्ति या लाभ नहीं प्राप्त होता। कर को मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जाता है, प्रत्यक्ष कर, अप्रत्यक्ष कर। प्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आयकर, निगम कर, न्यूनतम वैकल्पिक कर, धन कर, उपहार कर, संपत्ति कर, ये सब आते हैं। वर्तमान में केवल आयकर, निगम कर और न्यूनतम वैकल्पिक कर ही लागू हैं जीएसटी की वजह से। अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत केंद्रीय उत्पाद शुल्क, सीमा शुल्क, सेवा कर, मूल्यवर्धित कर आदि आते हैं, परंतु वर्तमान में वस्तु सेवा कर ने इन सभी करों को प्रतिस्थापित कर दिया है, क्योंकि जीएसटी के वजह से बहुत सारे सुधार किए गए थे।
सार्वजनिक व्यय, सरकार द्वारा किए जाने वाले व्यय को सार्वजनिक व्यय की संज्ञा दी जाती है। सार्वजनिक व्यय को मुख्यतः राजस्व पूंजीगत दो भागों में बांटा जाता है। उल्लेखनीय है कि वित्तीय वर्ष 2017-18 में पूर्व सार्वजनिक व्यय को योजनागत, गैर योजनागत व्ययों में भी विभाजित किया जाता था, परंतु वित्तीय वर्ष 17-18 में सार्वजनिक व्यय का वर्गीकरण केवल राजस्व पूंजीगत व्यय में ही होने लगा है। सार्वजनिक ऋण, सार्वजनिक ऋण से तात्पर्य सरकार द्वारा अपने व्यय पूर्ति हेतु ली जाने वाली उधारी से है। दो प्रकार का है, बाह्य विदेशी ऋण, आंतरिक ऋण। राजकोषीय उत्तरदायित्व प्रबंधन बजट प्रबंधन अधिनियम जो एफ आर बी एम एक्ट 2003 था, राजकोषीय समंकन हेतु केंद्र सरकार द्वारा एफ आर बी एम एक्ट पारित किया गया। उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम 5 जुलाई 2004 से प्रभावी हुआ। इसमें क्या बताया गया, राजकोषीय उत्तरदायित्व इसमें अधिनियम द्वारा मार्च 2009 तक राजकोषीय घाटे की जीडीपी के 3% तक लाने तथा राजस्व घाटे को समाप्त करने का लक्ष्य रखा गया था, परंतु 2008-9 में आई वैश्विक वित्तीय मंदी के परिणाम स्वरूप एक्ट के लक्ष्यों को प्राप्त नहीं किया जा सका। मई 2016 में एन के सिंह की अध्यक्षता में एफ आर बी एम समीक्षा समिति का गठन किया गया। उसकी संस्तुतियां निम्न थी। समिति ने ऋण जीडीपी के अनुपात का 60% तक लाने का प्रस्ताव रखा, जिसमें केंद्र सरकार ने 40, केंद्र सरकार के लिए 40%, राज्य सरकारों के 20% ऋण सीमा सुनिश्चित की गई। यह लक्ष्य वर्ष 2022-23 तक प्राप्त किया जाना है। ऋण जीडीपी अनुपात के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए समिति ने वर्ष 2022-23 तक राजकोषीय राजस्व घाटे को कम करने के लिए निम्न लक्ष्य निर्धारित करने का सुझाव दिया। देखिए, ये सुझाव दिए गए हैं, हालांकि बहुत सारे अब संशोधन हो चुके हैं। ये 22-23 का उस समय दिया गया था, अभी बहुत सारे परिवर्तन आ चुके हैं। समिति ने सरकार के राजस्व घोषणाओं की निगरानी करने के लिए एक स्वतंत्र निकाय के रूप में राजकोषीय परिषद का सुझाव दिया। परिषद 3 सदस्यीय होगी, एक अध्यक्ष, 2 सदस्य होंगे, जो केंद्र सरकार द्वारा 4 वर्ष के कार्यकाल के लिए नियुक्त किए जाएंगे। नियुक्ति के समय परिषद के सदस्य या केंद्र सरकार, राज्य सरकार के अधीन किसी रोजगार में नहीं होने चाहिए। समिति ने परिस्थिति, ये समिति के बारे में बताया गया है जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। अर्थव्यवस्था में ऐसे संरचनात्मक सुधार जिनमें राजकोषीय प्रभाव पड़ता हो, वास्तविक उत्पादन वृद्धि में पिछले 4 तिमाहियों के औसत से कम से कम 3% गिरावट हो, लक्ष्यों में विचलन के एक वर्ष में जीडीपी के 0.5% से अधिक नहीं होना चाहिए। समिति द्वारा नए ऋण प्रबंधन राजकोषीय उत्तरदायित्व विधेयक 2017 का प्रारूप भी प्रस्तुत किया। तो ये उन्होंने सुझाव दिया था। अब वित्त आयोग देखते हैं क्या है। भारत में केंद्र राज्यों के मध्य वित्तीय संसाधनों के विभाजन की रूपरेखा तय करने के लिए वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है। किसमें? अनुच्छेद 280 में। अनुच्छेद 280 में निहित प्रावधानों के अनुरूप वित्त आयोग एक स्वतंत्र अर्धन्यायिक विशेषज्ञ निकाय के रूप में काम करेगा। राष्ट्रपति द्वारा सौंपे गए विषयों पर उनको सुझाव देगा।
भारत में संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार प्रत्येक पाँच वर्ष पर वित्त आयोग के गठन का प्रावधान है, परंतु आवश्यकता महसूस होने पर राष्ट्रपति इससे पहले भी कर सकता है। पहला वित्त आयोग के सी नियोगी की अध्यक्षता में वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में इक्यावन में किया गया था। तब से लेकर अब तक पंद्रह वित्त आयोग का गठन किया जा चुका है। यहाँ पंद्रहवें के बारे में हम देखेंगे। पंद्रहवें वित्त आयोग के गठन की घोषणा भारत के राष्ट्रपति की स्वीकृति मिलने के बाद 27 नवंबर 2017 को किया। अध्यक्ष N K Singh. Report action taken report में 1 फरवरी 2020 को संसद के पटल पे रखा गया। प्रथम रिपोर्ट में आयोग ने विभाजन योग्य राजस्व में वित्त वर्ष 2020-21 हेतु राज्यों के लिए 41 की सिफारिश की, 41 प्रतिशत वित्त की। अब वित्त आयोग ने अपनी संस्तुतियों को 2011 की जनगणना के आंकड़ों का उपयोग किया है। पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट के पश्चात पश्चात अंतर राजस्व घाटे वाले राज्यों के साथ स्थानीय निकायों में आपदा सहायता हेतु राज्यों को अनुदान सहायता का प्रावधान किया गया। चूँकि रिपोर्ट की संस्तुतियाँ केवल एक वित्तीय वर्ष के लिए हैं, इसलिए इससे कोई राजस्व विशिष्ट अनुदान देने से परहेज किया गया। अंतरिम रिपोर्ट में राज्यों के हिस्से में एक प्रतिशत की कटौती की गई और केंद्र के हिस्से में बढ़ोतरी की गई, जिसका मुख्य कारण जम्मू कश्मीर की सुरक्षा अन्य आवश्यकताओं की पूर्ति है। क्षैतिज अंतरण के मानदंडों का निर्धारण करने हेतु मानदंड एवं भारांक को निम्नलिखित तालिका के माध्यम से स्पष्ट किया गया है। ठीक है, इसको भारांक बनाया गया, मतलब इसके आधार पर राज्यों को उनको इस हिसाब से बजट एलोकेट किया गया, वित्त दिया गया कि आबादी को ज़्यादा भारांक दिया गया, मतलब आबादी जिसकी ज़्यादा है उसको ज़्यादा बजट, क्षेत्रफल को भी उतना ही दिया गया लगभग, और सबसे कम जिस दिया गया है वो कर प्रयास को दिया गया है। चौदहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये जान लेना है क्या थे। जैसे उसमें विभाज्य राज्यों के लिए बयालीस प्रतिशत तक करने की सिफारिश थी, तेरहवें ने बत्तीस अंतरण की संस्तुति की थी कि बत्तीस प्रतिशत उन्हें मिलना चाहिए। ठीक, इस आयोग ने वनाच्छादन के लिए साढ़े सात प्रतिशत भारांश रखा था चौदहवें वित्त आयोग ने। चौदहवें वित्त आयोग के राज्यों के मध्य ये भारांश का निर्धारण उन्होंने किया था। इन्होंने भी जनसंख्या को ज़्यादा दिया है, आय की दूरी को सबसे ज़्यादा। चौदहवें वित्त आयोग के फॉर्मूला के अनुसार सकल वितरित राजस्व का सर्वाधिक हिस्सा उत्तर प्रदेश को प्राप्त हुआ, इसके बाद बिहार को प्राप्त हुआ था। आयोग ने विभिन्न सिफारिशें करते समय उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना के आंकड़े को रूप में लिया था। इस बार किसे लिया गया है? इस बार आंकड़े 2011 के लिए गए हैं। वित्त आयोग यहाँ दिया गया है, उसकी स्थापना, तो यहाँ क्या हमें करना है, पहला देख लेना है। पहला उन्नीस सौ इक्यावन में केसी नियोगी की अध्यक्षता में बावन से सत्तावन के बीच किया गया था। उसके बाद जो है हम पंद्रहवां देख लेंगे। पंद्रहवां कौन है? एन के सिंह है, 2021 से 26 के लिए इनका किया गया है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये दोनों, जान लीजिए, बस हो गया।
पंद्रहवें वित्त आयोग की संस्तुतियाँ वर्ष 2020-25 के लिए थी, जिसका प्रथम रिपोर्ट 2021 के आयोग की प्रस्तुत की थी। आयोग की संस्तुति अब 2021 से 26 के लिए होगी। केंद्र और राज्य सरकार के कर, इसमें बताया गया है कौन से कर केंद्र के हैं और कौन से कर राज्य के हैं। प्रत्यक्ष करों के बारे में बताया गया है। तो चलिए इसको देख लेते हैं, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बट हम तो देख ही रहे हैं अलग अलग। व्यक्तिगत आय कर केंद्र सरकार, संपत्ति कर, उपहार कर, पूंजी लाभ कर, व्यय कर, निगम कर, आस्ती कर, ब्याज कर और लाभांश कर, ये सब केंद्र द्वारा वसूले जाते हैं। राज्य के पास रोजगार पर कर, व्यवसाय पर कर, कृषि आय पर कर, भू राजस्व पर, गैर शहरी अचल संपत्ति, होटल कर और पथ कर, ये हैं। केंद्र सरकार के अप्रत्यक्ष कर, राज्य के अप्रत्यक्ष कर, केंद्रीय उत्पाद शुल्क, केंद्रीय बिक्री कर, सीमा शुल्क, सेवा कर और जीएसटी। और राज्य सरकार के लिए बिक्री कर, व्यापार कर, वाहनों पर कर, विज्ञापन कर, स्टाम्प पंजीयन शुल्क, राज्य उत्पाद शुल्क, शिक्षा उपकर, प्रवेश कर, डीजल पेट्रोल पर बिक्री आदि। प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष वर्गीकरण के साथ साथ करों को विशिष्ट कर मूल्यानुसार कर अनुपाती, प्रतिगामी, अधोगामी, प्रगतिशील करों में भी विभाजित किया जाता है। मूल्यानुसार कर वह कर है जो कि वस्तु के मूल्य पर लगाया जाता है। विशिष्ट कर उन करों को कहा जाता है जो वस्तु की इकाई एवं परिमाण पर लगाया जाता है। ऐसे करों को प्रतिगामी कर की संज्ञा दी जाती है, जिसमें कर की दर के आधार में वृद्धि के साथ साथ क्रमशः घटता जाता है। इस प्रकार के कर को का भार निर्धनों पर अधिक पड़ता है। प्रतिगामी करों के संबंध में महत्वपूर्ण तथ्य तो यह है कि उच्च आय पर कुल कर की मात्रा बढ़ती है, परंतु कर की दर कम होती है। आनुपातिक कर उन करों को कहा जाता है जिसमें कर के आधार पर परिवर्तन के बाद भी कर की दर अपरिवर्तित रहती है। आनुपातिक करों के अंतर्गत, आनुपातिक करों के अंतर्गत आय बढ़ने पर कर की दर में कोई परिवर्तन नहीं होता। यद्यपि आय बढ़ने के साथ करदाता द्वारा अदा किए गए कर की कुल राशि बढ़ती है। प्रगतिशील कर वह कर है जिसमें आय में वृद्धि के साथ कर की दरों में वृद्धि हो जाती है। अधोगामी कर वह कर है जिसमें आय बढ़ने के साथ पहले तो कर की दर बढ़ती है, परंतु एक सीमा के बाद कर की दर स्थिर हो जाती है। भारत में प्रमुख कर आयकर। भारत में आयकर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है, एकत्रित किया जाता है। केंद्र सरकार आयकर से प्राप्त राजस्व को केंद्र और राज्यों के मध्य वित्त आयोग की अनुशंसा पर वितरित करती है। कृषि से प्राप्त आय पर आयकर नहीं लगाया जाता। निगम कर, व्यापारिक कंपनियों निगमों की आय पर लगाए जाने वाले कर को निगम कर की संज्ञा दी जाती है। निगम कर को कंपनी लाभ कर भी कहा जाता है, परंतु यह उस कर से भिन्न है जो कंपनियों का अंशधारी अपने आय पर देता है। भारत में निगम कर 1960-61 से लगाया जा रहा है। निगम कर केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है।
व्यय कर। व्यय कर क्या है? एक प्रकार का प्रत्यक्ष कर है, एक प्रकार का प्रत्यक्ष कर है जो कि लोगों द्वारा किए गए उपभोग व्यय की धनराशि पर लगाया जाता है। भारत में व्यय कर लगाने का सुझाव पहली बार उन्नीस सौ छप्पन में केल्डार ने दिया था। एक अप्रैल सत्तावन से व्यय कर अधिनियम पारित किया गया, जिसके फलस्वरूप एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठावन को पहली बार व्यय कर लगाया गया, परंतु उन्नीस सौ चौंसठ में इसे अंतिम रूप से समाप्त कर दिया गया। संपदा शुल्क क्या है? संपदा शुल्क केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाने वाला प्रत्यक्ष कर है। संपदा शुल्क किसी व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात उसके द्वारा छोड़ी गई संपत्ति के हस्तांतरण पर लगाया जाता है। उन्नीस सौ पचासी में इसे समाप्त किया जा चुका है। वेल्थ कर, धन कर भी एक प्रत्यक्ष कर है जिसका आशय किसी भी संपत्ति, पूंजी या धन के कुल मूल्य पर प्रतिवर्ष लगाया जाता है। भारत में धन कर का सुझाव ब्रिटिश अर्थशास्त्री केल्डार ने दिया था, जिसके परिणामस्वरूप उन्नीस सौ सत्तावन में पहली बार धन कर लगाया गया। धन कर व्यक्तियों कहाँ गए भाई? धन कर व्यक्तियों, अविभाजित परिवारों, कंपनियों के निवल धन पर एक वार्षिक कर के रूप में लगाया जाता है। वित्तीय वर्ष 2015-16 में इसे समाप्त कर दिया गया। सेवा कर, सर्विस टैक्स, भारत में सेवा कर की शुरुआत उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में की गई। उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में पहली बार टेलीफोन, साधारण बीमा, स्टॉक दलाली पर पाँच प्रतिशत की दर से सेवा कर लगाया गया। केंद्रीय उत्पाद शुल्क, उत्पाद शुल्क अप्रत्यक्ष कर है, केंद्र सरकार द्वारा लगाया जाता है। वित्त आयोग द्वारा निर्धारित फॉर्मूले के आधार पर राज्यों में वितरित किया जाता है। उत्पाद शुल्क देश में उत्पादित होने वाली वस्तुओं पर लगाया जाता है। उत्पाद शुल्क एक प्रकार का वस्तु कर है। उत्पाद कर वस्तुओं की वास्तविक बिक्री पर नहीं लगाया जाता, अपितु वस्तु के उत्पादन पर लगाया जाता है। कारखाने के स्तर पर ही एकत्र किया कर लिया जाता है। जब वस्तुओं के उपभोक्ताओं तक पहुंचती हैं तो उनमें उत्पाद शुल्क जुड़ा रहता है। सीमा शुल्क, सीमा शुल्क एक अप्रत्यक्ष कर है। यह केंद्र सरकार द्वारा वस्तुओं के आयात निर्यात पर लगाया जाता है। सीमा शुल्क मूल्यानुसार एवं मात्रानुसार दोनों ही तरीकों से लगाया जाता है। सीमा शुल्क जब मूल्यानुसार लगाया जाता है तो इनको यथामूल्य शुल्क और जब मात्रानुसार लगाया जाता है तो विशिष्ट शुल्क कहा जाता है। वैट, वैट क्या है? वैट मूल्य संवर्धित कर है। यह किसी वस्तु के मूल्य में होने वाली वृद्धि पर लगाया जाता है। अन्य शब्दों में कहें, कहा जाता है वैट किसी वस्तु के अंतिम मूल्य और उसमें लगी हुई वस्तुओं अर्थात कच्चा माल के अंतर पर लगाए जाने वाला कर है। वैट एक प्रकार की बिक्री कर है जिसका भार सिद्धांत के रूप में अंतिम उपभोक्ता पर पड़ता है। वैट का जन्मदाता फ्रांस को माना जाता है और उन्नीस सौ चौवन में फ्रांस में बिक्री कर के विकल्प के रूप में वैट को लागू किया गया था। मूल्यवर्धित कर को सबसे पहले 2003 में हरियाणा में और सबसे अंत में 2008 में उत्तर प्रदेश में लागू किया गया था।
वस्तु सेवा कर का शुभारंभ। जीएसटी 1 जुलाई 2017 को 30 जून की अर्धरात्रि को वस्तु सेवा कर औपचारिक शुभारंभ संसद भवन के ऐतिहासिक केंद्रीय कक्ष से तत्कालीन राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी एवं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया था। प्रधानमंत्री मोदी ने वस्तु और सेवा कर को गुड एवं सिंपल सरल टैक्स के नाम से संबोधित किया। जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है, अपने पूर्ववर्ती अधिकांश अप्रत्यक्ष करों को आच्छादित करता है। जीएसटी विनिर्माता से लेकर उपभोक्ता तक वस्तुओं और सेवाओं की आपूर्ति पर एकल कर है। इसके तहत प्रत्येक चरण में केवल मूल्यवर्धन पर ही कर लगाया जाता है। दोहरे कराधान से बचाव के हेतु जीएसटी के अंतर्गत इनपुट क्रेडिट का भी प्रावधान किया गया है। भारत में वस्तु एवं सेवा कर का प्रावधान एक सौ इक्यानवे संविधान संशोधन अधिनियम 8 सितंबर 2016 को अधिनियमित हुआ, 1 जुलाई 2017 से प्रभावी हुआ के तहत किया गया। संविधान संशोधन के अंतर्गत संविधान के भाग 11 अनुच्छेद दो सौ अड़तालीस, उनचास, पचास, भाग बारह, दो सौ अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर, इकहत्तर, छियासी, भाग उन्नीस, दो सौ छाछठ, भाग बीस, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ एवं छठी अनुसूची एवं सातवीं अनुसूची में संशोधन किया गया। इस संशोधन के तहत संविधान में तीन नए अनुच्छेद दो सौ छियालीस ए, दो सौ उनहत्तर ए, दो सौ उन्यासी ए जोड़े गए। अनुच्छेद दो सौ अड़सठ ए को समाप्त कर दिया गया। भारतीय संविधान संघीय ढांचे दृष्टि जीएसटी दो घटक हैं, केंद्रीय जीएसटी, राज्य जीएसटी, और केंद्र और राज्य दोनों के साथ एक मूल्य श्रृंखला पर वस्तु सेवा कर लगाएँगे। केंद्र और संपूर्ण भारतीय क्षेत्र में समस्त कारोबार पर जीएसटी पर जीएसटी पर सीजीएसटी लगाएगा, कर संग्रह करेगा केंद्र, जबकि राज्य अपने राज्य के भीतर सभी कारोबार पर जीएसटी लगाएँगे, उसका संग्रहण करेंगे। इसके अतिरिक्त वस्तुओं एवं सेवाओं के अंतर्राज्यीय व्यापार पर अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर ए के उप क्लास एक के तहत एकीकृत वस्तु एवं सेवा कर जीएसटी लगाएगा, लगाया जाएगा। यह सीजीएसटी और एसजीएसटी की योग के बराबर होगा। आई आईजीएसटी केंद्र सरकार द्वारा लगाया एवं संग्रहित किया जाए जाता है। इसका वितरण केंद्र और राज्यों के मध्य होता है। जीएसटी परिषद द्वारा की गई सिफारिशों के अनुरूप 15 नवंबर 2017 से 28 प्रतिशत कर स्लैब में शामिल 178 वस्तुओं पर प्रभावी जीएसटी दर घटाकर 18 प्रतिशत कर दी गई। इस प्रकार अब केवल ऐसी पचासी वस्तुएँ शेष रह गई जिन पर 28 प्रतिशत जीएसटी लगेगा, जिन पर सब अभी तक 18 प्रतिशत जीएसटी लगता था, उन्हें 12 प्रतिशत के स्लैब में स्थानांतरित कर दिया गया। मौजूदा स्वरूप में जीएसटी के तहत सभी वस्तुएँ एवं सेवाओं के पाँच समूहों में वर्गीकृत किया गया है। अति आवश्यक आवश्यक की वस्तुओं जैसे दूध, अंडा, दही वगैरह आदि कर से छूट प्रदान है।
शेष वस्तुओं समूह को उनकी उपयोगिता के अनुसार पाँच, बारह, अठारह, अट्ठाईस स्लैब में रखा गया है। वस्तुओं सेवाओं के विविधीकरण के साथ साथ जीएसटी के अंतर्गत व्यापारियों को भी वर्गीकृत किया गया है। जीएसटी के अंतर्गत 40 लाख रुपए पूर्व में 20 लाख तक वार्षिक कारोबार वाले व्यापारियों को जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया। 40 लाख रुपए से अधिक 40 लाख रुपए से अधिक डेढ़ करोड़ रुपए से कम वा, का वार्षिक कारोबार वाले व्यापारियों उद्यमी होते कंपोजिशन स्कीम प्रावधान है। देखिए इसमें भी बहुत परिवर्तन आ चुका है, काफ़ी इसमें संशोधन किए गए, तो इसलिए जीएसटी का ये सामान्य आप समझ लीजिए। बाकी डिटेल में आपको जो आपका लेटेस्ट बजट आया, जो समीक्षा सर्वे आया है, उसका अध्ययन करिए, क्योंकि इन सारी चीज़ों में जो परिवर्तन आया वहीं से आप कवर कर सकते हो, वहाँ आपको चीज़ें सही दी गई हैं। जीएसटी के दायरे से बाहर रखे गए कर कौन कौन से? नशीली शराब पर कर को जीएसटी से छूट प्राप्त है, जबकि पाँच मेट्रो उत्पादों, पेट्रोल उत्पादों, अपरिष्कृत पेट्रोलियम, उच्च गति डीजल, मोटर स्पिरिट, प्राकृतिक गैस, विमानन ईंधन को अस्थायी रूप से जीएसटी के दायरे से बाहर रखा गया है, कभी भी लाया जा सकता है। स्थायी खाता संख्या क्या है? पैन कार्ड जो आप लोग बनवाते हैं अक्सर, तो पैन का क्या होता है? पैन कार्ड का full form permanent account number. PAN card आयकर विभाग द्वारा जारी किया गया एक कार्ड है जिस पर व्यक्ति का नाम, जन्मतिथि, पैन नंबर, संबंधित व्यक्ति का हस्ताक्षर अंकित होता है। पैन कार्ड पते को प्रमाणित नहीं करता। अब देख लेते हैं विविध मिसलेनियस। भारत में भूमि सुधार के अंतर्गत तीन प्रकार के कदम उठाए गए: मध्यस्थों का उन्मूलन, काश्तकारी सुधार, कृषि का पुनर्गठन। काश्तकारी सुधार के अंतर्गत तीन प्रकार के उपाय किए गए: लगान का नियमन, काश्तकार के अधिकार की सुरक्षा, काश्तकारों को भूमि का मालिकाना अधिकार। कृषि के पुनर्गठन के अंतर्गत दो प्रकार के उपाय किए गए: जोतों की सीमाबंदी, जोतों की चकबंदी। जोतों की सीमाबंदी जोत का वह महत्तम क्षेत्र है जो राज्यों के कानून का निर्धारण किया जाता है। किसी व्यक्ति द्वारा पांच से अधिक जोत धारित करना अवैध माना जाता है। जोतों की चकबंदी का तात्पर्य विभाजित व खंडित जोतों का इकट्ठा करने से, जिससे जोतों के आकार को बढ़ाया जा सके। भारत में सर्वाधिक जोतों की संख्या सीमांत प्रकार की है। एक हेक्टेयर से कम क्षेत्रफल वाली जोत सीमांत, एक से दो हेक्टेयर वाली जोत लघु जोत, दो से चार हेक्टेयर वाली अर्ध मध्यम जोत, चार से दस हेक्टेयर वाली मध्यम जोत, दस से हेक्टेयर से बड़ी क्षेत्रफल वाली बृहद जोत कहलाती है। कृषि संगणना 2015-16 के अनुसार देश में क्रियाशील जोतों की कुल जन, कुल संख्या वर्ष दस ग्यारह के एक सौ अड़तीस दशमलव तीन मिलियन हेक्टेयर से बढ़कर वर्ष 2015-16 में एक सौ छियालीस दशमलव चार पाँच मिलियन हेक्टेयर हो गई, जो पाँच दशमलव आठ छः वृद्धि प्रदर्शित करती है।
परिचालित क्षेत्र का हिस्सा 2010-11 में एक सौ उनसठ दशमलव पाँच नौ मिलियन हेक्टेयर से घटकर 15-16 में एक सौ सत्तावन दशमलव आठ दो मिलियन हेक्टेयर है, जो एक दशमलव एक एक प्रतिशत की कमी को दर्शाता है। कृषि संगणना 15-16 में कुल जोतों में लघु एवं सीमांत जोत अनुपात छियासी दशमलव जीरो छह प्रतिशत है। अर्ध एवं मध्यम आकार वाली जोतों का हिस्सा 15-16 में तेरह दशमलव तीन पाँच है। साथ ही ऐसी जोतों का परिचालित क्षेत्र में हिस्सा 15 से 16 में तिरालीस दशमलव नौ नौ प्रतिशत था। जनवरी 2004 में पहले राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन किया गया। प्रथम अध्यक्ष सोमपाल थे, एम एस स्वामीनाथन इसके अध्यक्ष बने। भारत में कृषि वर्ष 1 जुलाई से 30 जून के बीच माना जाता है। आर्थिक संगणना 10-11 के अनुसार पूरे भारत में निवल बुआई क्षेत्रफल में निवल सिंचित क्षेत्र पैंतालीस दशमलव सात प्रतिशत था। अब ये विभिन्न क्रांतियाँ हैं और विविध क्रांतियाँ और प्राथमिकता वाले क्षेत्र, मतलब किससे संबंधित हैं वो, जहाँ उनको ज़्यादा प्राथमिकता दी गई इस क्रांति में, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। हरित क्रांति का संबंध खाद्यान्न उत्पादन से, श्वेत क्रांति दुग्ध उत्पादन, पीली क्रांति तिलहन उत्पादन, नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन, रजत क्रांति अंडा मुर्गी पालन, लाल क्रांति मांस टमाटर उत्पादन, रजत रेशा क्रांति कपास उत्पादन, स्वर्ण रेशा क्रांति जूट उत्पादन, गोल्डन क्रांति गोल्डन क्रांति फल एवं सब्जी उत्पादन, भूरी धूसर क्रांति उर्वरक उत्पादन, गोल क्रांति आलू उत्पादन, गुलाबी क्रांति प्याज झींगा उत्पादन से संबंधित है दोनों से। भारत की मुख्य खाद्य फसल चावल है। भारत विश्व में ब्राजील के बाद गन्ना उत्पादन करने वाला दूसरा सबसे बड़ा देश है। ये भी डाटा अपडेट आप पढ़ लीजिएगा, बताते चल रहा हूँ, लेकिन इसमें चेंजेज हो सकते हैं, इसलिए आप लोग नया कोई डाटा आपको अगर मिले कहीं इसी हमारे चैनल पे मिलेगा तो सही है, अदरवाइज अगर आप कहीं ले रहे हैं कहीं से डाटा तो वो उससे ज़्यादा भरोसा करिएगा। भारत में कॉफ़ी के कुल उत्पादन का लगभग सत्तर प्रतिशत कर्नाटक राज्य में उत्पादित होता है। भारत में गेहूँ का सर्वाधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में, दूसरे तीसरे स्थान पर क्रमशः पंजाब और मध्य प्रदेश में। चावल का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य पश्चिम बंगाल, दूसरे तीसरे पे क्रमशः उत्तर प्रदेश और पंजाब। राज्य कृषि बीमा योजना अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे लागू की गई थी। ये विभिन्न कृषि उत्पाद बोर्ड हैं, कहाँ है पूछा जाता है ये भी एग्जाम में। भारतीय कॉफी बोर्ड 1942 में गठन, बंगलुरु कर्नाटक में मुख्यालय। भारतीय रबड़ बोर्ड उन्नीस सौ सैंतालीस में गठन, कोट्टायम केरल में मुख्यालय है। भारतीय चाय बोर्ड उन्नीस सौ चौवन में कोलकाता पश्चिम बंगाल। भारतीय तंबाकू उन्नीस सौ छिहत्तर में गठन, गुंटूर आंध्र प्रदेश में मुख्यालय। भारतीय मसाला बोर्ड उन्नीस सौ सत्तासी में गठित, कोच्चि केरल में मुख्यालय। राष्ट्रीय मांस एवं पोल्ट्री प्रसंस्करण बोर्ड 2009 में गठित, दिल्ली में मुख्यालय। राष्ट्रीय मत्स्य विकास 2006 में हैदराबाद में मुख्यालय। राष्ट्रीय जूट बोर्ड 2009 में गठन, कोलकाता पश्चिम बंगाल में मुख्यालय।
भारत का भारत का सबसे बड़ा वस्त्र उद्योग केंद्र मुंबई में है। इसे कपास का विराट नगर भी कहा जाता है। रासायनिक उर्वरक दृष्टि भारत में आत्मनिर्भर नहीं है। द्विपंचवर्षीय योजना में भिलाई इस्पात संयंत्र को तत्कालीन सोवियत संघ के सहयोग से स्थापित किया गया था। भिलाई इस्पात संयंत्र छत्तीसगढ़ के दुर्ग ज़िले में अवस्थित है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही दुर्गापुर इस्पात कारखाना पश्चिम बंगाल, ब्रिटेन के सहयोग से, राउरकेला स्टील प्लांट उड़ीसा में जर्मनी के सहयोग से स्थापित किए गए थे। भारतीय हीरा संस्थान आईआईटी सूरत में स्थापित है, आईडीआई सूरत में। भारत संचार निगम लिमिटेड की स्थापना वर्ष 2000 में की गई थी। शाहजहांपुर स्थित कृभको उर्वरक संयंत्र प्राकृतिक गैस पर आधारित है। भारत में सबसे महत्वपूर्ण लघु स्तर उद्योग हथकरघा उद्योग है। श्रम गहन उद्योग वे उद्योग हैं जिनमें श्रम मूल्य का महत्व पूंजी मूल्य की तुलना में अधिक है। भारतीय अर्थव्यवस्था में कपड़ा उद्योग कृषि के बाद दूसरा स्थान रखता है। कपड़ा उद्योग में कृषि के बाद रोज़गार प्रदान करने वाला दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र है। भारत में चीनी उत्पादक प्रमुख राज्य उत्तर प्रदेश एक जुलाई दो उन्नीस की स्थिति के अनुसार बताया जा रहा है। दूसरा महाराष्ट्र है। जूट का केंद्र पश्चिम बंगाल है। टीटागढ़ तथा रेशम वस्त्र उत्पादन केंद्र कर्नाटक राज्य का बंगलुरु शहर है। ऊनी वस्त्र उत्पादन में पंजाब का सर्वाधिक योगदान है। यहाँ की अधिकांश ऊनी मिलें अमृतसर, गुरदासपुर, लुधियाना में है। उत्तर प्रदेश में स्थित भदोही जिला कालीन उत्पादन का प्रमुख केंद्र है। भारत में प्रथम उद्योग का विकास हुआ, वह कुटीर उद्योग था। अखबारी कागज़ का प्रथम उत्पादन सबसे अधिक भारत नेशनल न्यूज़ प्रिंट एवं पेपर मिल्स लिमिटेड मध्य प्रदेश में होता है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन, विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे में हुई। विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जिनेवा, स्विट्जरलैंड में है। 29 जुलाई 2019 तक एक देश विश्व व्यापार संगठन के सदस्य बन चुके हैं। भारत विश्व व्यापार संगठन सदस्य का वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में सदस्य बना। दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन सार्क की स्थापना दिसंबर 1985 में हुई। मुख्यालय काठमांडू में है। सार्क सदस्य कौन कौन से हैं तो ये देख लेते हैं। अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, मालदीव मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान व श्रीलंका हैं। आसियान की स्थापना वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में हुई, जिसकी मुख्यालय जिसका जकार्ता में है। विश्व बैंक की स्थापना जुलाई 1944 में हुई। विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। यूरोपीय आर्थिक समुदाय का मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। महत्वपूर्ण आर्थिक शब्दावलियां। एम्बार्गो क्या है? बंदरगाहों पर लगाया जाने वाला प्रतिबंध ताकि आयात निर्यात स्थगित रहे। प्रचलित अर्थों में एम्बार्गो का आशय आर्थिक प्रतिबंध है। भुगतान संतुलन, दी गई समयावधि में किसी देश का शेष विश्व के साथ लेन देन का लेखा। लेन देन के अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं का आयात निर्यात, लघु दीर्घकालिक निवेश, उपहार सब कुछ आता है।
व्यापार शेष किसी देश के आयात और निर्यात के अंतर को व्यापार शेष कहा जाता है। द्विपक्षीय एकाधिकार, यह बाजार की वह स्थिति है जिसमें एकाधिकार क्रेता का सामान एकाधिकार विक्रेता से होता है। संतुलन स्तर बिंदु, वह बिंदु जिस पर कुल आगम कुल लागत बराबर होती है। अर्थशास्त्र में लागत में सामान्य लाभ निहित होता है, अतः संतुलन स्तर बिंदु का अर्थ शून्य लाभ नहीं है। मंदी, व्यापार चक्र की एक अवस्था जिसमें आर्थिक क्रिया शिथिल हो जाती है। मंदी की स्थिति में कीमतें, लाभ, उपभोग, पूंजी निवेश सभी की दर कम स्तर पर होती है। रिसेशन, जब वस्तुओं की पूर्ति की तुलना में मांग कम हो जाती है उस स्थिति को रिसेशन कहते हैं। यह स्थिति धन के अभाव के कारण उत्पन्न होती है जिससे वस्तुएं बिकती नहीं, परिणाम स्वरूप उद्योग बंद होने लगते हैं। व्युत्पन्न मांग, किसी वस्तु की मांग जो वस्तु की मांग से उत्पन्न होती है जिसमें वह वस्तु प्रयुक्त होती है। ईंटों की मांग मकान बनाने की मांग से व्युत्पन्न होती है। अवमूल्यन, अपनी देश की मुद्रा का मूल्य जानबूझकर विदेशी मुद्रा की तुलना में कम करना। अवमूल्यन प्रोत्साहित और आयात को प्रोत्साहित करता है, निर्यात को प्रोत्साहित, आयात को प्रोत्साहित। कटौती दर, केंद्रीय बैंक द्वारा सदस्य बैंकों को दिए गए ऋण पर ली जाने वाली ब्याज दर कटौती की दर कहलाती है। इसे कटौती दर इसलिए कहते हैं, ब्याज पर ऋण पर ब्याज की कटौती लेते समय ही कर ली जाती है, इसे ही बैंक दर कहते हैं। संतुलन कीमत, बाजार में जिस कीमत पर वस्तु की मांग और पूर्ति होती है उसे संतुलन कीमत कहलाती है। साख संकुचन, व्यापार व्यापार बाजार में व्याप्त मूल्य वृद्धि एवं मुद्रास्फीति से निपटने हेतु रिजर्व बैंक द्वारा बाजार में ऋण प्रवाह को सीमित या बंद करने को साख संचुलन संकुचन कहते हैं। पुनः स्फीति, देश में व्याप्त आर्थिक संकट एवं मूल्य वृद्धि के संकट से निपटने हेतु राज्य द्वारा आर्थिक क्षेत्र में अधिक धन लगाकर रोजगार के अधिक अवसर सृजित कराना पुनः स्फीति कहलाती है। स्टैगफ्लेशन, मुद्रास्फीति के साथ जब मंदी की स्थिति भी उत्पन्न होती है तो उसे स्टैगफ्लेशन कहते हैं। विमुद्रीकरण, सरकार द्वारा पुरानी मुद्रा को चलन से बाहर करने की नई मुद्रा को लाने की प्रक्रिया को विमुद्रीकरण कहते हैं। बूम, आर्थिक क्रियाओं की तीव्र गति से आगे बढ़ने की स्थिति को अर्थव्यवस्था में बूम की स्थिति कहा जाता है। बफर स्टॉक, आपात स्थिति में वस्तुओं की कमी को पूरा करने के लिए उनका अधिक मात्रा में भंडारण करना बफर स्टॉक कहलाता है। क्रेता बाजार, जब किसी वस्तु की मांग और कम पूर्ति अधिक हो, जब किसी वस्तु की मांग कम पूर्ति अधिक हो, उस स्थिति को क्रेता बाजार कहा जाता है। क्रेता बाजार में विक्रेता की तुलना में क्रेता अच्छी स्थिति में रहता है। डीमैट अकाउंट, शेयर बाजार में कारोबार करने के लिए डीमैट अकाउंट होना आवश्यक है। डीमैट अकाउंट मान्यता प्राप्त ब्रोकरेज फर्म बैंकों द्वारा खोला जाता है। एक्टिव शेयर, जिन शेयर का क्रय विक्रय प्रतिदिन शेयर बाजार में होता है उन्हें एक्टिव शेयर कहते हैं। इनसाइडर ट्रेडिंग, जब व्यक्ति अथवा व्यक्तियों द्वारा किसी कंपनी की गुप्त सूचनाओं का जानकारी एकत्रित करके अधिक मात्रा में उस कंपनी के शेयरों का क्रय विक्रय किया जाता है तो इसे इनसाइडर ट्रेडिंग कहते हैं। यह एक अवैध कार्य है। टैरिफ, आयातों पर लगाए जाने वाला कर टैरिफ। शेयर सर्टिफिकेट, किसी कंपनी द्वारा जब शेयर धारक को प्रदान किया गया शेयर का प्रमाण पत्र होता है जिस पर शेयर धारक के शेयर से संबंधित सभी विवरणों का उल्लेख होता है। वोलेटाइल शेयर, जिन शेयरों के मूल्यों में बहुत अधिक परिवर्तन होता है वोलेटाइल शेयर कहलाते हैं। शॉर्ट सेलिंग, अपने पास उपस्थित शेयरों से अधिक शेयरों की बिक्री अथवा वे शेयर जो अपने पास हैं ही नहीं की बिक्री की जाती है उसे शॉर्ट सेलिंग कहते हैं। ग्रे मार्केट, ग्रे मार्केट एक समानांतर बाजार है जहां बिना पंजीकरण के लेन देन होता है। यह शब्द बिना पंजीकरण के लेन देन के संदर्भ में किया जाता है। प्राइमरी गोल्ड, 24 कैरेट के शुद्ध सोने को प्राइमरी गोल्ड कहा जाता है। घाटे का बजट हीनार्थ प्रबंधन, जब किसी सरकार का बजट कम आय और अधिक व्यय वाला अर्थात घाटे का बजट होता है तब उस व्यय के लिए सरकार बैंकों से ऋण लेती है अथवा अतिरिक्त पत्र मुद्रा निर्गमित करती है। प्रमुख समितियां हैं, महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण समितियों को हम देख ले रहे हैं, जैसे महालनोबिस समिति आय वितरण का आकलन के लिए 1960 में गठित की गई थी। खुसरो समिति कृषि एवं ग्रामीण साख के लिए उन्नीस सौ नवासी में गठित की गई थी। दांतेवाला बेरोजगारी अनुमान के लिए गठित की गई थी। सरकारिया आयोग जानते ही हैं आप केंद्र राज्य संबंधों के लिए। गायपोरिया बैंकिंग सेवा सुधार के लिए। गोस्वामी समिति औद्योगिक रुग्णता के लिए और नरसिम्हन समिति वित्तीय सुधार के लिए और जानकी रमन समिति प्रतिभूति घोटाला के लिए उन्नीस सौ बानवे में, मल्होत्रा समिति बीमा सुधार के लिए तिरानवे में, भंडारी समिति क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की पुनर्संरचना के लिए चौरानवे में, आबिद हुसैन समिति लघु उद्योग के लिए और तारापोर रुपए की पूंजी खाते में परिवर्तनीयता के लिए। देखिए इंपॉर्टेंट सभी हैं फिलहाल, लेकिन कुछ ज़्यादा जो महत्वपूर्ण मुझे लग रहा है मैं इंडिकेट कर रहा हूँ, बाकी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सुरे, सु, सुरेश तेंदुलकर गरीबी के लिए और सच्चर मुस्लिमों की सामाजिक आर्थिक शैक्षणिक स्थिति के लिए, रंगराजन समिति भुगतान संतुलन, ये महत्वपूर्ण थे ज़्यादा। सॉफ्ट लोन क्या है? जब कोई ऋण लंबे भुगतान अवधि और कम ब्याज जैसी आसान शर्तों पर दी जाती है तो उसे सॉफ्ट लोन कहते हैं। हॉट मनी, शीघ्र पलायन कर जाने की प्रवृत्ति वाले विदेशी मुद्रा को हॉट मनी कहते हैं। अधिक लाभ वाले स्थानों पर स्थानांतरित हो जाते हैं जब जहां लाभ दिखता है। ड्राफ्ट, एक साख पत्र जिसमें किसी बैंक द्वारा अपनी अन्य किसी शाखा को प्राप्तकर्ता के आदेशानुसार ड्राफ्ट में लिखी लिखी गई धनराशि का भुगतान का आदेश होता है। पेटेंट, मौलिक खोज निर्माण के संबंध में किसी व्यक्ति संस्था को सरकार द्वारा बौद्धिक अधिकार की मान्यता पेटेंट कहलाता है।
श्रम विभाजन, किसी कार्य को एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा विभिन्न चरणों में पूरा करने की प्रक्रिया को श्रम विभाजन कहा जाता है। यह विशिष्टीकरण को प्रोत्साहित करता है। एक देश के सामान्य निवासी, किसी एक देश के सामान्य निवासी से अभिप्राय उस व्यक्ति संस्था से है जो उस देश, जो इस देश में एक वर्ष से अधिक समय तक रहता है, जिसकी आर्थिक अभिरुचि उसी देश में केंद्रित है। अर्थात उदाहरण के एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास पासपोर्ट और नागरिकता भारत की है, किंतु अमेरिका में वह वर्षों से काम करते हैं, किंतु अमेरिका सामान्य निवासी माने जाएंगे, न कि अमेरिका नागरिक भारत के सामान्य निवासी, न कि अमेरिकी नागरिक। उत्पादक एवं अनुत्पादक क्रियाएं क्या है? एक अर्थव्यवस्था में वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह में अपना योगदान करने वाली क्रियाओं को उत्पादक क्रियाएं कहते हैं। वह व्यक्ति जो इन क्रियाओं में योगदान देता है, आय अर्जित करता है, जबकि वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह में कोई भी योगदान न करने वाली क्रिया को अनुत्पादक क्रिया कहते हैं। जब व्यक्तियों को अंतिम उत्पाद उत्पादन के प्रवाह में कोई योगदान किए बिना भुगतान प्राप्त, वृद्धावस्था पेंशन, छात्रवृत्ति, पिता द्वारा पुत्र को प्रदत्त जेब खर्च, ऐसे भुगतानों को हस्तांतरण भुगतान कहा जाता है। स्टॉक तथा प्रवाह। स्टॉक वह चर राशि है जो निश्चित समय बिंदु पर उसके कुल मात्रा को व्यक्त करता है, जबकि प्रवाह चर राशि यह समयावधि में परिवर्तित मात्रा को व्यक्त करता है। बंद अर्थव्यवस्था, एक ऐसा देश जिससे अन्य देशों से किसी प्रकार का आर्थिक संबंध नहीं होता, बंद अर्थव्यवस्था कहलाती है। ठीक है, समस्त देश जो एक वर्ग में समूह में रखे जाते हैं शेष विश्व कहलाते हैं। वर्तमान विश्व में कोई भी देश बंद अर्थव्यवस्था वाला देश नहीं है। मतलब ऐसा हो जाए कि हम केवल जो है निर्यात करेंगे, हम ना ना किसी को निर्यात करेंगे ना किसी को आयात करेंगे, हम अपने में ही रहेंगे। खुली अर्थव्यवस्था, खुली अर्थव्यवस्था का शेष विश्व के साथ आर्थिक संबंध होता है, वह खुली अर्थव्यवस्था कहलाती है। ठीक है, तो यहाँ पर हमारा इकोनॉमी का ये चैप्टर समाप्त होता है। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। तो देखते रहिए, शेयर करिए, लाइक करिए, दोस्तों तक पहुंचाइए, जिससे हमें भी हौसला मिले और हम भी आपके लिए कुछ बेहतर लाएं। धन्यवाद।